आज मैं आपको एक ऐसी ट्रीक देने जा रहा हूँ जिससे आप मोल कंसेप्ट के किसी भी प्रॉब्लम को बहुत ही इजी सॉल कर सकते हैं तो वो ट्रीक में जाने से पहले हम समझ लें कि मोल है क्या तो देखो बहुत सिंपल है आप मोल के बारे में सब कुछ जानता हो अगर मैं ऐसे रिलेट करता हूँ उसको डजन के बारे में सब लोग जानते हैं वाट इजन हेर कि अगर कोई भी आपको बोलता है वन डजन तो सीरह आपके माइंड में क्या पिक्चर आता है कि उसमें 12 पीस होंगे तो भाई जो डजन है वही तो मोल है और वो कैसे बहुत सिंपल वन मोल में क्या हो गया है सिरिफ नंबर ऑफ पार्टिकल बहुत जाद हो गया है तो बच्चों का फिर वहाँ पे क्या होता है माइंड कम करना बंद कर देता है बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है बहुत ही सिंपल है जैसे वन डजन में 12 पीस आपके माइंड में आता है वैसे ही आज से वन मोल बोलते हैं आपके माइंड में कितना आना चाहिए 6 x 10 की पाव 23 है नाव दो कोश्चन इस कि फिर ये चीज़े कहां पर यूज होती है मैक्रो लेवल पर जो हम डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं और ये चीज़े वो माइक्रो लेवल पर बहुत ही स्मॉल लाइक एटम निकारना हो मॉलिकूल्स निकारना हो आयंस निका करते हैं तो ये चीज़े हमारी आँखों से दूर होती है इसलिए हमारा माइंड जल्दी इसको एक्सेप्ट नहीं करता है बत अगर आप ऐसे सोचें कि जो डेजन है वही मॉल है ध्यान दे बहुत हर मिजरिंग कॉंटिटी तो डेजन बोलते ही आपके माइंड में मॉल आन पादरो नंबर भी बोलते हैं और इसको एन एसे भी रिप्रेजेंट करते हैं और यू नो कि इसमें 6.023 होता है बट कैलकुलेशन को इजी रखने के लिए हमने 6 इन्टू 10 की पावर 23 लिया है और एक बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट की जो मॉल है उसी का दूसरा ना नाम ग्राम एटम है ग्राम डैश एटम करके लिखा होगा कहीं पर तो वो मॉल को ही कहना चाहरा है मॉल का ही दूसरा नाम ग्राम मॉलिकूल है ग्राम आयन है अगर यह कहीं पर लिखा हुआ है तो डारेक्टली इसका मतलब है कि आपको मॉल गीवन है तो पहला पॉइंट क किलियर हो जाना चाहिए नाओ अब हम बात करते हैं कि मोल को कैलकुलेट कैसे करेंगे तो देखो मैंने लिखा है मोल डैट इज नथिंग बट आपके माइंड में ओल्वेज मोल बोलते क्या आना चाहिए एक दूसरा वर डजन जो मोल चीज है वही डेटू डिलैप में हमारे यह डजन है तो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे तो यह डिपेंड करेगा कि आपको कोश्चन में गिवेन क्या है अगर कोश्चन में वेट या मास गिवेन है ध्यान दे केमिस्टी में वेट या मास एक ही बात है तो अगर आपको जिसका मोल्स निकानना उसके मास या वेट है तो आपको क्या करना परेगा atomic weight से अगर atom है तो atomic weight से और molecule है तो उसके molecular weight से आप divide कर देंगे given weight में तो you will get moles इसलिए short form में आपके से लखेंगे W given weight in gram ध्यान रहे gram में लेना है divided by molecular weight अगर molecule होगा तो atomic weight अगर atom होगा तो you will get moles similarly अगर हमें volume given है at stp तो stp का मतलब क्या है standard temperature and pressure that is fix है temperature हम 0 degree Celsius that means 223 Kelvin लेते हैं और pressure 180 हम लेते हैं लेकिन जो अभी standard है वो one bar माना जा रहा है इसके जासे volume अब हम केतना लेते हैं 22.7 आप 22.4 भी ले लोगो तो उससे फर्क नहीं पड़ेगा जादा तो volume जो given होगा stp पर ध्यान रहें कि volume should be at stp और वो लीटर में लेना है so that 22.7 से आप divide करेंगे तो you will get moles इसलिए short form हम नहीं से लिखा volume in लीटर divided by 22.7 अगर number of particle given है तो क्या करना है एवोगादरो number that is 6 into 10 की power 23 से आपको क्या कर देना डिवाइट कर देना है तो आपको मिल जाएगा फिर से क्या मोस जिसको मैं एन नंबर ऑफ particle divided by एने एवोगादरो number और कभी-कभी यहां से भी हम निकाल सकते हैं कि अगर आपको molarity that is capital M into volume अगर given हो लीटर में तो दोनों को multiply कर देंगे molarity into volume तो you will get moles तो ध्यान दे कि अगर mass given है तो atomic weight या molecular weight से divide करना है यहां divide है volume given है STP पे तो भी divide करना है 22.7 से x fix number है particles given है तो x fix number 6 into 10 की power 23 से divide करना है तब moles मिलेगा लेकिन molarity given है तो उसमें multiplication आ रहा है और that means volume से multiply करना है volume should be liter तो you will get moles तो पहले हम एक idea आ गया कि चार तरीके से हम moles निका सकते हैं सबसे ज़्यादा आपको यह use होगा उसके बाद यहां भी use हो सकता है उसके बाद यह use होते हैं या फिर यह use होंगे तो चार तरीके हैं moles निकालने के एक बार हमें mole आ गया तो अब उससे related problem जो exam में पूछे जाते हैं उसको कैसे calculate करेंगे उसके लिए मैं देने जा रहा हूं trick now अब मैं बात करता हूं tricks की तो दियां से देखो कि tricks का point क्या है कि यहां पर जो मैंने capital letter में ले रखा है AB वो आपका reactant होगा मैंने in general एक reaction को assume किया हुआ है तो AB हमारा reactant है DE मेरा product है जो small letter है ABDE जो blue color से मैंने दिखाया है वो हमारे stachymetric coffee scent है that means जो reaction को balance करने के लिए आगे जो number आएंगे वो है और यह जो मेरा x, y है यह given mole है जो question में moles दे देगा या फिर mass दे दिया, volume दे दिया, number of particle दे दिया, molarity दे दिया तो कैसे moles निकालेंगे, finally आपको पहले moles में लेके आ जाना है now उसके बाद अगर हमें एक से ज़्यादा reactant के बारे में information है that means a का भी moles given है, b का भी तो यहाँ पर हमें ध्यान देना पड़ेगा कि कोई ना कोई एक पहले reaction में consume हो जाएगा जिसको हम limiting reason बोलेंगे, तो उसका भी calculation कैसे करेंगे और mole का भी calculation कैसे करेंगे, उसके लिए एक very simple trick है कि आपको जो mole given है, ध्यान दो, आपको जो mole given है x, y उसको आपको divide कर देना है, जिसका moles given है उसके stoichiometry से उसके आगे के number से, इसलिए मैंने ध्यान से देखो दिखाया है, a का mole अगर x है तो x को मैंने divide किया उसके stoichiometry से, वैसे ही b का mole से अगर y है तो y को divide किया उसी के stoichiometry से, ध्यान दे जिसका moles given है, जिस reactant का moles given है उसके moles को, उसके ही stoichiometry मतलब, उसके आगे के जो balancing वाली number है, उससे divide कर देना है divide करने के बाद, आपको compare करना है कि इन दोनों में छोटा कौन है, small कौन है तो मैंने suppose कि यह वाला smallest list पे start दिया है, वो आपको question में समझ में जाएगा कि इन दोनों में small कौन है अगर suppose करते हैं कि y by b is small, तो जो small होगा, जो less होगा, वही आपका limiting result होगा that means, जो आपका reactant b है, वो एक limiting result है, तो limiting result निकलना गया now, अब हमें इन सब के moles का calculation कैसे करेंगे, या इनके कितने moles बचेंगे, उसको कैसे करेंगे तो जो आपको y by b, जो limiting result हुआ, जिसको आपने divide करने के बाद, compare कि यही less है तो आप क्या करना आपको, इस y by b को sum में multiply करना, ध्यान से देखो, e के सामने भी हमने y by b लिखा d के सामने भी y by b लिखा, y by b लिखा, b चुकि limiting result था, यह तो consume हो गया, खतम हो गया, इसलिए 0 और इसके सामने भी मुझे क्या लिखना पड़ेगा, y by b now the question is, कि करना क्या है, जो आपको moles given होगा, उसको उसके structure community से divide करके, उनमें compare कर लेंगे, कौन कम है जो कम है, उसको sum में नीचे में लिख देना है, that means multiply कर देना है, और क्या करना है, जो इसका stoichiometry है, उसको इसमें multiply कर देना है तो यह आपको moles of e formed आगिया, वैसे ही अगर मुझे d का निकारना होगा, तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर multiply करना पड़ेगा तो इन दोनों में जो less आया है, वो number sum में multiply होगे, into जिसका moles निकार रहो, उसका stoichiometry, उसके आगे का number, यहाँ से देखो, तो यह आगे है, यह तो 0 ही हो गया, अब इसका अगर निकारना होगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर multiply करना पड़ेगा, तो यह तो वो moles है, जो react हो गए, तो बचे कितने, तो लिये थे आपने कितने, x, तो बचा कितना, x minus into y by b, तो यह trick को अच्छे समझो, अभी मैं इसका application की बात करूँगा, again I am telling, very simple, जो moles given होंगे, उसको divide करना है, उसके corresponding stoichiometric coefficient से, फिर उन दोनों में जो less होगा, वही limiting result होगा, उसी less वाल को सम में multiply कर देना है, और जिसका moles निकानने जारो, उसको उसके stoichiometry से multiply कर देना है, अब देख सकतो, y by b, अगर मेरा less है, तो मैंने सम में y by b लिखा, और इसका stoichiometry e था, तो इसे multiply कर देना, तो e के कितने moles formed होए, यह आ गया, वैसे ही है, d के कितने moles formed होए, यह आ गया, और यहाँ पर चुकी यह reactant है, इसके moles consume होँगे, तो कितना बचा, left कितना हुआ, तो एतना तो react हो गया, a into y by b लिया था, हमने कितना x, तो x minus this, यह जो भी number आएगा, यह left है, और यह तो limiting result है, खतम होगया, तो यह 0 हो जाएगे, अब सब के moles आ गये, तो फिर इससे आपको इससर हो जाएगा, number of particle पूछ लिया तो एवगादर number से multiply कर देंगे, mass पूछ लिया तो molecular weight से multiply कर देंगे, volume पूछ लिया तो 22.4 liter से multiply कर देंगे, तो बाकी आप जो पूछेगा, एक बार mole आ गया, तो फिर सब कुछ आ चुका है, अब हम बात करते हैं application की, तो धियान से दे तो आपको पूछा जा रहा है कि C के most केतने होंगे, और D के most केतने होंगे, देखो मेरे simple tricks आप कैसे करोगे, हमने आपको क्या बताया था, कि जो mole given होंगे, उसको आप divide कर देंगे उसके stoichiometry से, तो यह 6 by 3 हो जाएगा, यह 8 by 2 हो जाएगा, जहां से देखो, तो 6 by 3 आपका क इसका moles निकारना है C का, तो direct यह number 2 और इसका stoichiometry 5, तो कितना हो गया, 10 moles answer आचुका है, वैसे अगर मुझे इसका निकारना होगा, तो यह 2 sum में multiply होंगे, और इसका stoichiometry 6, तो कितना हो जाएगा इसके, 12 moles इसके बनेंगे, very simple, इसका पूछेगा तो क्या हो जाएगा, 0, क्यों क्योंकि वो तो limiting reason सा खतम हो गया, अब इसका B का क्या पूछा जागा, कि कितना moles बचा और कितना moles react हुआ, तो अगर react हुआ कि बात करेंगे, तो same way point 2 into, इसका stoichiometry 2, तो 4 moles तो क्या हो गया, यह react हो गया, अगर मुझे से पूछा जा कि बचा कितना, तो मैंने लिया था कितना 8 moles, तो क्या करूँगा, 8 minus this, तो फिर यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, left moles, तो I hope समझ माया होगा, now, एक और question मैंने लिया है, कि H2 के 8 gram, O2 के 64 gram के साथ हरिया करेंगे, तो water के कितने mass produce होंगे, तो कुछ बच्चा ऐसे ही solve कर देते हैं, तो यह तो बिलकुल गलत, mass में कभी भी solve नहीं करना, always आपको moles में solve करना है, second thing कि यह trick तभी apply करना, जब आपकी reaction balance हो, यहाँ पे आपकी reaction balance नहीं है, क्योंकि इधर 2 oxygen, इधर 1 oxygen है, तो पहले आप balance करो, तो इधर 2 है, तो इधर 2 लगा, और यहाँ पे भी आपको 2 करना परेगा, अब यह reaction हो गए balance, यह mass given ह तो कोई बरी बात नहीं है, बस आपका एक step और बढ़ा दिया, तो पहले आप moles निकालने इसके, तो इसके moles कितने हो जाएंगे, 8 by इसका molecular weight 2, तो इसके moles हो जाएंगे 4, और इसका 64 divided by इसका molecular weight 32, तो इसके moles हो जाएंगे आपको 2, ध्यान दे कुछ बच्चे क्या कर देते है 8 divided by 2 to the 4 कर देते हैं, वो नहीं करना है, यह जो number आ रहे हैं, यह आप ले के आ रहे हैं, balancing के लिए, molecular weight is fixed, तो हमने molecular weight से divide कहा है, तो कहने का मतलब एक step कैसे बढ़ गया, कि अगर यह आपको 4 moles दे देता, और यह 2 moles दे देता, तो फिर आप easily कर लेते हैं, अब आपको क्या करन मालूम है, एक step आपको करना है, कि 4 divided by 2 करना है, और 2 divided by इसके आगे कुछ नहीं है, तो क्या है, 1, तो यह करना है, तो यह 4 by 2 केतना हो गया, 2, और यह भी केतना हो गया, 2, तो दोनों सेम आगे, तो फिर इसका उतलब दोनों ही limiting result है, that means reaction 100% आपका यहाँ पे complete हो जा रहा है, in the sense, दोनों ही completely react हो जा रहे है, तो दोनों ही जब सेम आजा है, तो दोनों ही limiting result है, किसी से भी calculate कर सकते हैं, तो हमें इसका निकानना है, तो इसका कैसे निकालेंगे बताओ, इन दोनों में दोनों सेम ही है, तो 2 into इसका stachometry 2, तो कितना आगया, 4 moles आगया, लेकिन आपको moles न 1 mole का mass कितना हो जागा water के, 18, तो 4 into 18 मतलब 72 gram produce होगा, तो it's very simple, कि आप देख सकतो, मैं कैसे कर रहा हूँ, now next question पर जाते हैं, कि अगर N2 और H2 react करके NS3 दे रहा है, और आपको question में given है, कि N2 के 8 moles लिया और H2 के 6 moles, तो NS3 के कितने moles मिलेंगे, तो again अभी आप direct solve नहीं कर सकतो स्टिक से क्योंकि reaction balance नहीं है, reaction should be balance, तो reaction को हम balance कर सकते हैं, यहाँ पे 2 nitrogen है, तो यहाँ पे 2 करना पड़ेगा, hydrogen 6 हो गए, तो यहाँ पे 3 करना पड़ेगा, और यहाँ पे कुछ नहीं है, तो 1, उसके बाद आपको simple है, moles given है, तो 8 को मैं divide कर दूँगा 1 से, और 6 को divide कर दू से, अब देख सकतो, तो यह 8 हो गया और यह 2 हो गया, यह 8 ही रह गया और यह 2 हो गया, तो that means less या small यह हो गया, तो इसका moles से मुझे निकानना है, तो क्या करना पड़ेगा, this one 2 into इसका stoichiometry 2, that is foremost इसके answer हो गया, देखो कितना easy way में हो रहा है, next question पहाते है, question number 4, कि hydrocarbon हो गया है, carbon hydrogen से बना हुआ, hydro carbon को oxygen में बन किये, तो always carbon dioxide और water मिलेगा, तो अगर मैं 4 moles C3H8 का ले रहा हूँ, और 15 moles, 15 moles, 15 moles अगर मैं आप oxygen ले रहा हूँ, तो carbon dioxide और water कितने मिलेंगे, यह आप से पूछा जा रहा है, तो again यह reaction balance नहीं है, तो इस reaction को balance करने के लिए एक simple सा trick है, आप चोर वर्ट याद रखेंगे, चोर वर्ट का अंतलब क्या है, पहले carbon को balance करेंगे, फिर hydrogen को, तब जा करके oxygen को आपकी reaction हो जाएगी balance, तो carbon को पहले balance करना है, 3 है, तो यहाँ पे क्या कर दोगे, 3 लगा दोगे, उसकाद hydrogen को करना है, इधर कितना 8, तो यहाँ पे क्या करोगे 4 लगा दोगे, उसकाद oxygen को, तो oxygen केतना होगे, 6 और 4, 10, तो इधर केतना करोगे, 5, अपना प्रियक्शन होगे, balance, तो यह भी एक तरीका दिया है, कि चोर वर्ट से याद रखना है, पहले carbon को, फिर hydrogen को, फिर oxygen को balance करना है, in case of hydrocarbon वाली reaction में, इसका कुछ coefficient कुछ नहीं है, त 3 हो जाएगा, तो less कोन हो गया, यह वाला, that means यह क्या होगे, आपका limiting result, तो अगर मुझे इसका modes निकानना था, तो क्या हो जाएगा, 3, जो यह limiting वाला था, into, इसका stoichiometry भी 3 है, तो इसके कितने modes होगे, 9 modes, answer, इसका निकानना होगा, तो limiting result वाला, 3, into, इसके 4 है, तो कितना ह होगे, 12 modes, तो आप देख सकते हो, कि मैं कितना easy way में calculation कर रहा हूँ, कुछ नहीं करना है, जो modes given है, उसको divide कर देना, उसके stoichiometry से, और जिसका निकानना है, तो उसके stoichiometry को multiply कर देना, less वाले में, बस यह धियान रखना है, now, जाते जाते, एक ग्यान की बात, कि अगर आपको इस type से problem आ जाए, N2, H2 gives you NH3, और N2 के मैंने 6 liter लिये, और H2 के 12 liter, तो ammonia के कितने liter मिलेंगे, तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, direct solve कर देते हैं, वो तो गलत हो गया, क्योंकि reaction balance नहीं है, second thing, कि हम volume में direct solve कर सकते हैं, क्योंकि sum में, आपको same number 22.4 से divide करना परेगा, more से लाने क सकते हैं, तो पहले तो इस reaction को balance कर लेना है, that's very easy, यहाँ पर एक ही ना टोजन, यहाँ पर 2 है, तो 2 करेंगे, 6 अटोजन होगे, तो 3 करेंगे, और इधर 1, तो यह reaction balance हो गई, अब हम direct volume में solve कर सकते हैं, वैसे ही जैसे moles में करते हैं, तो वही, इसलिए मैंने यह पहला होंगा, 3, तो यह 6 हो जाएगा, और यह 4 हो जाएगा, तो less कोन हो गया, यह 4, तो इसके volume अगर मुझे निकानना है, तो क्या हो जागा, इसका less number, इन दोनों में जो, into इसका stoichiometry 2, तो इसका केतना liter बनेगा, 8 liter, direct आप volume में solve कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि सभी में same number से divide होता, तो वो cancel हो जाता, now second point, कि कभी भी mole concept में यह भी ध्यान रखना है, कि always mass conserve होते हैं, reaction में, not mole, कुछ बच्चे ऐसा समझते हैं, कि इधर केतना mole बना होता होता, mole उधर ही बनेगा, mole कभी भी conserve नहीं होता है, always mass conserve होते हैं, जिसके लिए मैं एक example लेकर के भी समझा रहा हूं, कि H H2O2 gives you H2O, अब अगर suppose को यह reaction तो balance नहीं है, तो balance हम easily कर सकते हैं, इधर 2 लगा करके इधर 2, यह reaction हो गए balance, अब 4 gram मतलब क्या हो गया, इसका कितना moles हो जाएंगे, 2 moles हो जाएंगे, और 32 gram मतलब कितना हो जाएंगे, 1 moles, कभी भी mass में solve मत कर देना, कि 4 by 2 कर दिया, 32 by 1, mass में कभी भी solve नहीं करना, always moles में, या फिर आप volume में कर सकते हो, तो अभी हमें क्या करना पर देगा, 2 by 2, और इधर 1 by 1, तो यह भी 1 हो गया by the way, और यह भी 1 हो गया, तो कोई भी limited reason ले सकते हैं, तो इसका जो आप moles निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा, 1 into इसका stoichiometry 2, तो यह हो जाएगा, 2 moles, तो अगर आप भ्यान से देखो, तो starting में हमने केतना लिया था, 32 plus 4, total मैंने केतना लिया था, 36 gram, तो at the end of reaction भी हमें mass उतना ही मिनना चाहिए, इसका तो 0 हुआ, इसका भी 0, कुछ बचाय ने, यह मिला 2 moles मतलब 2 into 18, that means 36 gram, तो at the end of reaction, 36 plus 0 plus 0, that means 36, और starting में भी 36 था, तो आप देख सकतो, mass हमारा क्या हो चुका है, conserve, तो always reaction में mass conserve होते हैं, mole concept में hydrocarbon की reaction को balance कैसे करेंगे, और उससे related problem को कैसे करेंगे, trick से मेरे, उसके बारे में idea देने जा रहा हूँ, तो देखो, अगर hydrocarbon की हम बात करें, तो hydrocarbon यहाँ पे जो हम consider कर रहे हैं, वैसे compound, जि अगर इसको combust करोगे आप, that means burn करोगे, in presence of oxygen, तो product is fixed, आपको carbon dioxide मिलेगा और water मिलेगा, complete combustion पे, अगर incomplete करेंगे, तो carbon monoxide हो जाएगा, carbon dioxide की जगा, बस difference यही होगा, question में अगर कुछ mention नहीं है, तो complete combustion लेते हैं, now hydrocarbon की reaction को burn करेंगे, oxygen के presence में, तो we know कि मुझे carbon dioxide और water मिलेगा, तो इस reaction को balance कैसे करेंगे, तो उसके लिए मेरा simple सा tricks देखिए, 4 वर्ट याद रखना है, that means सबसे पहले आपको carbon को balance करना है, सबसे पहले carbon को balance करना है, फिर hydrogen को, और फिर उसके बाद oxygen को, इसलिए मैंने 4 वर्ट बनाया है, carbon को, फिर hydrogen को, फिर oxygen को, और reaction आपकी balance हो जाएगी जैसे for example, यहाँ पर मैंने लिया hydrocarbon, इसमें carbon और hydrogen है, oxygen में बन किया carbon dioxide और water मिला, अब इस reaction को balance करना है, बहुत ही simple, तीन carbon यहाँ दिख रहे हैं, तो तीन आप यहाँ लगा दे, पहले carbon को balance कर लिया, अब hydrogen को करना है, hydrogen 6 है, यहाँ already 2 है, तो आपको क्या करना परेगा, oxygen को, oxygen कितना हो गए दर, 6 और 3, 9, तो यहाँ पर क्या करना परेगा, 9 by 2 क्यों, क्योंकि यहाँ already 2 है, 9 by 2 into 2, कितना हो गया, 9, तो देखो कितना easy way में solve हो गया, यह, easily balance कर सकतो, एक और example लिया हो, इस reaction को balance करना है, आप भी मेरे साथ साथ करें, देखो, 4 carbon है, तो आप क्या कर करेंगे, यहाँ पर 4 कर देंगे, 8 hydrogen है, तो यहाँ पर आपको 4 करना परेगा, क्यों, क्योंकि 4 to the 8 होगा, और oxygen balance करना है, तो इधर कितना होगे, 8 और plus 4, 12, तो यहाँ कितना करना परेगा, 6, ध्यान देख, यह मैंने example लिया, इसका यह मतलब नहीं है, कि यहाँ भी 3 आगा, यहाँ 4 आगा, तो यहाँ 4 आगा, ऐसा कोई relation नहीं है, यह तो ऐसा example आगया, कि यह हो रहा है, man thing is, कि आपको पहले carbon को balance करना है, फिर hydrogen को, फिर oxygen को, हाँ यहाँ पे एक जो बहुत important point है, वो ध्यान से देखना है, कि अगर यहाँ पे water के आगे का coefficient, अगर even number आ रहा है, ध्य integer मिलेगा, अगर water के आगे का coefficient, even number है, तो oxygen के आगे का coefficient, आपको integer होगा, but अगर water के आगे का coefficient, odd number है, ध्यान से देखो, odd number है, तो आपको oxygen के आगे का coefficient, fraction मिलेगा, इस point को मैं आगे use भी करने वाला हूँ, और यह मेरे trick का point है, इसको ध्यान देना, अगर water के आगे का coefficient even number है तो oxygen के आगे का जो coefficient है वो integer मिलेगा और अगर odd है तो आपको fraction में मिलेंगे Now, in general reaction को कैसे balance करेंगे वो भी बता दिजे तो उसके लिए भी simple सा point है वही लगाना 4 word कि अगर in general हमें balance करना हो कि carbon के कुछ x है hydrogen के कुछ y है तो कैसे इस reaction को balance करेंगे बिल्कुल वैसे ही करना है इसको burn करेंगे तो carbon dioxide और water मिलेगा यहाँ पे x carbon है तो यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा x लगा दूँगा यहाँ पे y hydrogen है यहाँ पे already 2 आपका हो चुका है तो इसलिए मुझे क्या करना परेगा y by 2 करना परेगा समझे रहे मेरी बात को y by 2 into 2 क्या हो जागा y हो जागा carbon hydrogen balance हो गया oxygen को balance करना है तो oxygen यहाँ से केतना मिल गया आपको 2x और oxygen यहाँ से केतना मिल गया y by 2 तो यहाँ जो oxygen है वो already 2 से multiply है तो 2 से already multiply है मतलब मुझे इसका half लेना परेगा तो इसका half केतना हो जाएगा x और इसका half केतना हो जाएगा y by 2 का half y by 4 तो यह oxygen आपको यहाँ पे रखना है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसके आगए का coefficient x plus y by 4 क्योंकि उसको फिर 2 से multiply कर देंगे तो क्या जाएगा 2 x plus y by 2 जो कि यहाँ से आगिया तो बहुत easy है balance करना यह मेरा trick हो गया अब इस पे base हम application की बात करते हैं अब हम बात करते हैं application की तो यहाँ पे ध्यान से देखिए question number 1 कि 6 liter आपने किसी इलकीन का लिया है और 27 liter oxygen required है उसमें for complete combustion तो वो इलकीन कौन सा होगा तो एक तो इस question को करने का तरीका यह है कि आप सारे इलकीन को combust करा के देखें और देखें कि किसके 6 liter से 27 liter oxygen required हो रहा है बट exam में इतना time भी नहीं रहता और J.E. या neat वालों को ऐसे लोगों की ज़रूत भी नहीं है क्योंकि उसको तो smart people चाहिए calculations उसको मतलब नहीं होता है तो कैसे हम इसको simple trick से करेंगे तो देखें रफी सर कैसे सोच रहे है वैसे ही आपको अपनी thinking power बढ़ानी पड़ेगी वैसे ही आपको सोचना पड़ेगा देखो मैं कैसे सोच रहा हूँ simple सा logic कि we know कि mole always उसके stoichiometric ratio में react होते है वैसे ही volume भी उसके stoichiometric ratio में react होंगे तो किसी भी hydrocarbon को अगर मैं लूँ suppose करो मैंने लिया कोई भी hydrocarbon मैं assume कर लेता हूँ मालो C3H8 है मेरे पस just suppose कर रहा हूँ plus O2 gives you CO2 plus water now the question is kick balance कैसे करते थे तो यहाँ पे 3 लेते थे यहाँ पे 8 है तो यहाँ पे 4 करते थे 6 और 4 10 हो गया तो यहाँ पे 5 करते थे मेरा जो कहने का concept यहाँ पे आप always 1 रखतो और यहाँ पे 5 है that means यह क्या बताना चाहरा है कि इसका 1 mole तो इसका 5 mole इसका 1 liter तो इसका 5 liter रियक्ट होगा तो वही concept को मैं यूज कर रहा हूँ कि अगर 6 liter आपका इलकीन है और 27 liter oxygen चाहिए तो इनका ratio कितना हो गया 27 by 6 that is 4.5 या फिर 9 by 2 यह ratio है एक point और मैंने trick में दिया था कि यहाँ अगर even number होगा तो यहाँ पे integer आएगा यहाँ पे अगर odd number होगा तो यहाँ पे fraction आएगा और यहाँ पे जो मुझे मिल रहा है ratio वो fraction मिल रहा है मतलब यहाँ पे क्या होना चाहिए odd number आना चाहिए तो आप ध्यान से देखो अगर यह 4 वाला लोग आप hydrogen 4 वाला तो वहाँ पे 2 हैस 2 हो even आएगा तो यह नहीं हो सकता वैसे ही 6 लिया तो वहाँ पे 3 आएगा yes यह possibility है 8 लिया वहाँ पे 4 आएगा 4 हैस 2 हो तो यह नहीं हो सकता 10 लिया तो yes वहाँ पे 5 यह possibility है तो हमारा option B यह D होगा तो यतना फटाक से सोच लेंगे now the question is कि इन दोनों में कौन होगा तो एक चीज और देखो जितना आप carbon लोगे उससे ज़्यादा आपको oxygen लेना पड़ेगा हमारे पास oxygen है कितना 4.55 से कम तो यह तो हो नहीं सकता क्योंकि औरेड़ी 5 कारवन है तो इसलिए option आपका कौन सा होगा अभी now अगर verify करना चाहतो अगर मुझे पे भरोसा नहीं है तो आप करके देख लो C3 is 6 plus O2 gives you CO2 plus water चुकि एलकीन बोर रहा था यहाँ पे सारे option में एलकीन था अगर कोई एलकेन होता एलकाइन होता तो हम पहली reject कर देते now balance कैसे करेंगे दियान से देखो 3 है तो यहाँ पे आप कर देंगे 3 6 है तो इसी की बात मैं कर रहा था यह क्या आया odd number यह क्या आगया odd number इसलिए यहाँ पे भी आपको fraction आने वाला है कैसे 6 और 3 9 तो यहाँ पे क्या जाएगा 9 by 2 तो आप देख सकते हो कि यह 1 is to 9 by 2 में तो इसलिए 6 is to अगर इसको 6 से multiply करेंगे तो कितना जागा 27 तो यही तो पूछा था कि 6 से 27 required है तो कौन सा होगा तो स्टाकोमेट्रिक रेशो में रिया करते हैं देख सकतो 1 is to 9 by 2 है यह भी 6 27 भी क्या है 1 is to 9 by 2 है Now question number 2 दियान से देखो क्या क्या रहा है कि when a hydrocarbon undergoes complete combustion आपको क्या मिल रहा है 11 equivalent of oxygen requires 11 equivalent of oxygen and produce 4 equivalent of water that means एक hydrocarbon को जब बन कर रहे है तो 11 moles oxygen के चाहिए जिससे 4 moles water के produce कर रहे है यहाँ पे equivalent का मतलब moles है क्योंकि किसी भी reaction में same equivalent react होते है यहाँ पे equivalent same नहीं मतलब वो moles है Now anyhow तो वो यह कहना चाहरा है कि hydrocarbon को बन क्या तो 11 mole oxygen का required हो रहा है 4 mole water तो molecular formula क्या होगा Again इस question को आप कैसे करेंगे सब को combust करा के देखेंगे और वो करेंगे उतना time तो होता नहीं है फिर से रफी सर का mind लगाईए देखें कैसे करता हूँ मैं आप ध्यान से देखो मुझे कितना mole चाहिए water 4 तो that means उधर कैसा आ रहा है हमारा तीन option possible है क्योंकि 4 और 11 molecule oxygen के चाहिए oxygen का जितना भी molecule चाहिए उससे कम carbon होगा तो आप 11 carbon वाले को तो आप हटा दें आप क्यों क्योंकि जितना भी oxygen चाहिए 11 oxygen चाहिए तो carbon उससे कम होना चाहिए तो यहां पर एगार एगार वाले गए तो option कौन वाच चाहिए now again सर पर भरोसर नहीं है तो देखिए करवा देते हैं अभी फिर से C9 H8 को बंड किया oxygen में क्या मिल जाएगा carbon dioxide and water now the question is balance कैसे करेंगे रफी सर का trick 9 है तो 9 CO2 8 है तो 4 H2O कितने हो गए 18 और प्लस 4 22 तो कितना जागा 11 तो इसी को तो पूझा था उसने यही तो खेले देखो 4 molecule water का और एगार आख oxygen का तो मैंने क्या concept लगाया था कि भाई अगर 4 चाहिए तुमें तो इसका मतलब even number वाला है यहां पर तो 8 होगा तब ही 4 होगा तो 8 वाला यह था यह था और यह था इसलिए यह गया नाउ हमने यह फिर एक और लगाया कि जतना कारवन आप लोगे इधार उससे ज़्यादा oxygen चाहिए चुकि oxygen आपको 11 है तो कारवन उससे कम चाहिए तो 11 वाला तो possible यह नहीं था करने का यह मतलब नहीं है कि बच्चे को वो reaction कमबस करने आ रहा है कि नहीं बैरेंस करने आ रहा है उसको इस question को frame करने का उसका मतलब है कि बच्चे इस problem को within one minute में कैसे थिंक कर रहे हैं वो thinking power को आपका check करना चाहता है नाउ एक question और देखें कि आपको पूछा ज़रा है कि एक hydrocarbon का formula CXHY है जो कि 6 times volume required होता है उसको O2 का खुद के volume का और 4 times उसका carbon dioxide produce करता है खुद के volume का तो again same point हुआ कि CXHY plus O2 gives you CO2 plus water again देखें रफीसर कैसे think कर रहे हैं तो वो यह कह रहा है कि यहाँ पे तो coefficient 1 रखता हो तो उसने आपको क्या दिया है कि 6 times its own volume of O2 O2 कहाँ यह coefficient कितना आ रहा है 6 क्योंकि यह अपने का 6 times required होता है इसको और 4 times इसका कितना दे रहा है 4 तो आप खुद इस तो यहाँ 4 आने का मतलब क्या है कि यहाँ 4 होगा यहाँ 4 होगा तो X कितना हो जाएगा 4, X should be 4 क्योंकि यहाँ 4 होना है अगर X 4 हो गया है तो यहाँ पे oxygen को balance करने मा और रेड़ी X plus Y by 4 आता था तो 4 to the 8 oxygen हो चुका है और यहाँ भी 4 to the तो जो भी extra oxygen आएगा वो यहाँ के बज़र से आएगा हमें कितना चाहिए तो सिर्फ 6 टाम चाहिए तो अगर मैं यहाँ पे 2 has 2 करूँगा तो 2 oxygen आएगा दियान दो 2 has 2 करूँगा तो 2 oxygen आएगा लेकिन वहाँ पे Y by 4 है तो हमें कितना करना पड़ेगा तो वो simple आप दियान से देखो तो यहाँ पे X plus Y by 4 है X plus Y by 4 should be equal to कितना 6 X plus Y by 4 should be equal to 6 तो यहाँ से solve कर लेंगे तो Y आजाएगा 8 यहाँ आप ऐसे भी think कर सकते थे क्योंकि यहाँ पे अगर मैं 4 लोंगा तो फिर 4 oxygen होंगे और 8 hydrogen हो जाएगे तो इसलिए Y मतलब hydrogen का number पूछाता हो तो answer will be 8 क्योंकि जब 4 होंगे तो यहाँ पे 4 by 4 केतना हो जाएगा आपका 1 तो भी यह 4 plus और 2 6 आजाएगे Now next question is कि आपको एक hydrocarbon का formula CXHY दे दिया है और जिसके combustion से यह जो hydrocarbon है वो 6 time oxygen की requirement होती है इसको और 4 times इसको carbon dioxide produce करता है तो Y की value क्या होगी तो अभी आपको बताया था जब भी CXHY होगा plus O2 होंगे you will get CO2 plus water तो यहाँ जतना X होगा होतना ही यहाँ X CO2 होगा तो इसके बारे में given है कि CO2 का कितना चाहिए उसको 4 times इसका मतलब X की value direct में क्या लिख दूँगा 4 और यहाँ पर क्या था X plus Y by 4 तो X plus Y by 4 कितना होना चाहिए 6 क्यों क्योंकि 6 time बोल रहा है तो यहाँ से Y कितना जाएगा 8 तो answer क्या हो जाएगा आपको 8 तो आप देख सकतू कैसे easy way में हम solve कर सकते now sir ऐसे question को भी कैसे think करते तो बहुत simple है 4 molecule CO2 का चाहिए तो यहाँ पर already 4 करते तो 8 oxygen हो जाता और 6 time oxygen required हो रहा है यहाँ पर तो यहाँ पर 4 है तो यहाँ पर extra कितना हो रहा है अब दियान से देखो 4 इसका X आता ही तो extra 4 आपका oxygen हो रहा है क्यों क्यों क्योंकि 4 to the 8 plus 212 तो 4 extra oxygen हो रहा है 4 extra oxygen कब होगा जब यहाँ पर 4 होंगे तो और यहाँ पर 4 होने का तरब कितना hydrogen 8 तो Y के value क्या हो जाएगी 8 तो always आपको इस टाइब से think करना है now एक और question हम देखते हैं question number 4 कि amount of butane required to produce 72 gram water on complete combustion तो butane लेना आपको C4 H10 इसका reaction oxygen से कराएंगे CO2 plus water balance score करना है तो यहाँ 4 10 है तो यहाँ 5 8 और 5 13 तो यहाँ 13 by 2 quickly balance हो गया आप क्या कहा रहा है कि 72 gram water produce करना है तो water यहाँ ले लो 72 gram मतलब moles केतना हो गया इसका यहाँ से 4 moles तो अब ध्यान से देखो हमने क्या trick आपको दिया था कि जो भी moles given होंको उसके स्टाकोमेटरी से divide करो 4 by 5 और इसको multiply कर दो तो हमें इसका निकानना है इसका स्टाकोमेटरी 1 into 4 by 5 तो यह आगे इसके moles लेकिन moles से ने निकाल करके हमें मास निकानना है तो मास इसका कितना हो जाएगा 58 molecular weight से multiply कर देंगे now ऐसे question को भी solve करने हैं बच्चे time ले लेते हैं 58 है तो इसको 60 ले लोगे तो कोई फर्क नहीं परेगा इससे क्या होगा हमारा easily cut हो जाएगा तो मैं 58 को 60 ले रहा हूँ उससे थोड़ा सा गम होगा 48 से कम वाला कौन है एक ही option है तो इसलिए वो आपके concept को check करना चाहता है calculation को नहीं now अब जाते जाते एक ज्यान की बात और बहुत ही important है ये कि आप gas phase reaction को अगर आपकी reaction gas phase मोरी है that means सारे reactant gas है product gas है तो आप ऐसी reaction को volume में भी solve कर सकते है और pressure में भी moles में तो करी रहे थे और volume में भी directly solve कर सकते है और pressure में भी जैसे for example मैंने एक लिया C2H4 तो balance कैसे करेंगे इसको 2 है तो यहां 2 यहां 4 हाट हो जाने तो यहां भी 2 और यहां पर 4 और 2 6 होगे तो यहां 3 तो कहने का क्या मतलब हो गया कि अगर मैं इसका 10 liter ले रहा हूँ तो इसका मुझे केतना लेना परेगा 30 1 is to 3 ratio है तो यहां भी 1 is to 3 ratio maintain करना है तो 10 liter लूँगा तो इसका 30 liter लेना परेगा इसका 20 liter आएगा और इसका भी 20 liter आएगा similarly अगर मैं pressure में बात करूँ तो अगर मैं लोग कि मैंने इसका 2 ATM लिया तो इसका 1 is to 3 से इसका 6 ATM pressure लेना परेगा इसका केतना बनेगा आपको 2 ATM और इसका केतना बन जाएगा sorry 4 ATM क्योंकि 1 is to 2 ratio में 4 ATM और इसका केतना बन जाएगा 4 ATM तो मैं यही कहना चाहरा हूँ और वैसे ही मोल्स की बात करें तो अगर मैं इसका 2 मोल्स लेता तो इसका मुझे 6 मोल लेना परता 1 is to 3 ratio इसका 4 मोल और इसका भी 4 मोल तो कहने का यह मतलब है कि अगर सारे reactant और product gas phase मो तो in that case आप volume में directly solve कर सकते हैं pressure में directly solve कर सकते हैं और mole में तो खेर कर ही रहे थे calculation of number of molecules कुछ बच्चे इसमें confuse रहते हैं molecules कैसे निकाले atom कैसे निकाले electron, proton और neutron यह सब निकालने में कुछ बच्चों को बहुत problem होती है तो उसके लिए मैंने बहुत ही simple सा tricks लाया है कि आपको molecule पूछ ले atom पूछ ले, electron पूछ ले proton पूछ ले या फिर neutron पूछ ले, इस टाप के कुछ भी पूछ ले तो आपको सबसे पहले क्या करना है moles निकाल लेना है first thing moles निकाल लेना है जिसको मैंने previous lecture में बता दिया कैसे निकालना आपको, यह बहुत easy है moles निकाल लेंगे, और moles को एकदम चुपके चुपके multiply कर देना है एवोगादरो number से अगर आपने mole को एवोगादरो number that is 6 into 10 की power 23, जो की calculation को easy रखने के लिए हमने 6 ही उसको माना है, तो mole को अगर multiply कर देंगे एवोगादरो number से तो यह आपको मिल गया molecules यह यहां तक आ गया, अब इसके आगे बात बनेंगी, अगर molecule पूछा तो यहीं पर answer को करके छोड़ देना है, mole into na करके अब अगर atom पूछ रहा है तो आपको क्या करना परेगा, इस number को multiply करना है परेगा number of atom in one molecule एक molecule में फिर कितना atom है, तो उससे multiply करना परेगा, जैसे ह2O लेंगे तो ह2O में एक molecule में तीन atom है दो अटजन एक oxygen तो फिर into यहां पर 3 हो जाएगा similarly electron पूछा, तो आपको यह multiply रहेगा, mole into Na तो यह एतने molecules हो गए into number of electron in one molecule फिर एक molecule में कितने electron है जैसे यहां पर अगर count करें तो hydrogen के 2 electron और oxygen के 8 10 electron है, तो into 10 करना परेगा similarly अगर number of proton पूछे आप से, तो आपको again क्या करना है, mole को multiply कर देना Na से, यह चीज़े fix होंगी mole into Na, now एक molecule में कितने proton है जैसे इस case में लो, तो hydrogen के 2 proton और oxygen के 8 तो यहां पर भी 10 से multiply करना परेगा similarly अगर आप से पुछा जाए, number of neutron नहीं करना तो mole into Na तो रहे गई into number of neutron in one molecule, अब यहां पर hydrogen में, you know, neutron होता नहीं है, तो इसलिए वो count नहीं होगा तो only oxygen की neutron count होंगे और 8 है, तो यहां पर 8 से multiply करना परेगा similarly अगर number of ions पूछ था तो भी वैसे ही, आप mole को multiply कर देते Na से, और into number of ions in one molecule तो always यह ध्यान दे कि चाहे वो atom पूछ ले electron, proton, neutron, निट्रोन, आयन sum में एक ही fund आया है कि mole को multiply करतेंगे एवोगादरो नमबर से into number of that part जो आप से पूछा है in one molecule, your answer will be आपके सामने होगा चलिए, अब हम बात करते हैं application की तो यहां पर आप देख सकतो आप से पूछा जा रहा है number of oxygen atom in 4.4 gram CO2 question को carefully read करना सबसे बहुत important point है वो कि आपको सिर्फ oxygen atom निकारना है 4.4 gram of CO2 में तो सबसे पहले हमने आपको क्या बोला moles निकार लो, तो वो तो निकारना easy है, क्या करेंगे, given weight को divide कर देंगे, उसके molecular weight से 44 से, तो you will get 0.1 mole, आपको 0.1 mole आगया number of atom पूछा है, तो हमने क्या बोला था, कि आप 0.1 को multiply कर देंगे, पहले किस से, एवोगादर number, 6 into 10 की power 23 से, तो यह तो आगया इतना molecule, और atom पूछा है, तो 1 molecule में oxygen का सिर्फ पूछा है, तो oxygen के कितने है, 2, तो into 2 now, calculation भी बहुत easy है, ध्यान से देखो, 2, 6 दर 12 हो जाएंगे, इस 6 को और 2 को multiply करोगे, तो 12 हो जाएंगे, 12 into 0.1, तो यह 1.2 into 10 की power 23 scientific notation में, तो आप देख सकतो, आपका answer हो जाएगा A, very simple, now अब हम बात करते हैं, second question की, कि number of sulfur atom आपको बताना है, number of sulfur atom in 0.2 mole of acid, यहाँ पर आपको mole देही दिया है, तो 0.2 mole of acid molecule, तो mole को multiply कर देंगे, यह वो गादरो number से, 6 into 10 की power 23, एतने molecule होगे, और एक molecule में कितने atom आप देख सकतो, 8, तो into क्या करना परेगा, 8, तो आप देख सकतो, इन दोनों को multiply करोगे, तो 8, 6, the 48, 48 to the 96, तो यह कितना हो जागा, 9.6 into 10 की power 23, तो that means, your answer will be C, तो देख सकतो, बहुत easy way में हम कर सकते हैं, शिरिफ mole को multiply कर देना है, यह वादर number से, उसके बाद, जो पूचा है, एक molecule में देख लो कि वो कितने, उसको multiply कर देना है, now question number 3, कि number of neutron in 3.6 gram water, 3.6 gram water में number of neutron कितना होंगे, तो पहले आगे आप moles निकाल लेंगे, तो moles आपको कितना जाएगा, 3.6 को divide कर देंगे, 18 से, तो you will get 0.2 moles, अब आपको क्या बोला था, क्या करना है आपको 0.2 को multiply करना है, 6 into 10 की पाउर, 23 से, तो यह आपको क्या मिल जाएगा, एतने molecules, और into number of neutron in one molecule, ध्यान देखे, hydrogen में कोई neutron नहीं होता, तो इसलिए 2 hydrogen का तो count ही नहीं होगा, oxygen में 8 neutron हो जाएगे, तो into 8, तो again इसका भी answer कितना जाएगा, 8 to 16, 16, 96, तो 9.6 into 10 की पाउर, 23, so your option will be B, now next question that is, mass of a molecule of water, एक molecule water का mass कितना होगा, तो ऐसे question को देख करके, बच्चे बिलकुल खतम ही हो जाते हैं, उनको पता नहीं चलता कि करना क्या है, एक molecule water का mass कितना होगा, अगर ये चीड़ नहीं सोज़ा रहा है, तो आप dozen से सोचो, कि अगर एक dozen में 12 piece है, 12 piece का mass आपको, suppose करते हैं, कि 50 gram है, तो एक, उसमें से एक piece का कितना mass होगा, तो आप क्या करतो, 50 को 12 से ड्यार करतो, तो वैसे ही, you know कि 6 into 10 की power 23 molecule, अगर मैंने water के लिए, that means one mole, that means one dozen, तो one dozen में एतना piece, एतना piece का mass केतना है, 18 gram, राइट, ये तो सबको clear है, जैसे one dozen आप ले तो उसमें 12 piece, 12 piece का कुछ mass होगा, तो एक piece का केतना होगा, तो 12 से divide, तो वैसे ही, वीनों कि एने, एतने pieces का mass केतना है, 18 gram, क्योंगी 1 mole हो गया यह, तो एक का पूछा है, तो क्या करेंगे, 18 को divide कर देंगे, 6 into 10 की power किस से, 23 से, तो 6 1 the 6, 6 3 the 18, तो यह हो गया, 3 into 10 की power minus 23, ध्यान रहे कि ये तो आपको क्या गया, gram में, लेकिन आपके answer किस में है, सब kg में है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, 10 की power 3 से, और divide करना पड़ेगा, तो kg में कितना जागा, 3 into 10 की power minus 26 kg, so your option will be A, now अब जाते जाते एक ज्यान की बात और बहुत ही important है इसको ध्यान से सुनना, कि एक question है, कि the mass of one molecule of N2, तो मैं एक normal approach बता रहा हूँ, जो maximum student करते हैं, कि one molecule का mass पूछा है, question देख करके exam में खुस हो जाते हैं, और कैसे करते हैं, एकदम proper approach है, कि one molecule का mass पूछा है, तो we know कि 6 into 10 की power 23, molecule का mass 28 gram होगा, इसलिए एक molecule का 28 divided by 6 into 10 की power 23, 23, फिर उसके बाद इसको cut भी करते हैं, वो बड़ावर, sock से इधर ले करके, कि 28 को divide करना है, 6 से, तो 6, 4 the 24, तो ये बच गया, 4.066 the 36, फिर 4, फिर ये 0, इस type से, तो उसको लिखते हैं, 4.66 into उपर चला गया, 10 की power minus 23, तो उसके बाद वो answer को, ये वाले को tick करते हैं, ये almost कितना भी वो fast करें, तो फिर भी एक से दो मिनट लेगा, now the smart approach, that means जो mains वाले हैं, या neat वाले हैं, या city वाले हैं, उसको calculation से मतलब नहीं होता है, उसको, already उसके पास बहुत सारे calculator, उसको smart mind की ज़रूद है, कि आपके पास कोई problem आया, ताप उसको कैसे approach कर रहो, वो आपके approach को देखना चाहरा है, तो उसके लिए ही मैं बता रहा हूँ कि आपको ऐसे problem को कैसे handle करना है, कि very simple, कि हमको एक molecule का mass पूछा है, we know कि 6 into 10 power 23 molecule का mass 28 gram होता है, एक molecule का mass से मतलब बहुत कम होगा, तो पहली चीज तो यह option होई नहीं सकता है, क्यों? क्योंकि 10 की power 22 है, now इन तीनों में अगर बात करें, तो इन तीनों में कौन हो सकता है, तो we know 10 की power 23 से divide है, उपर जाएगा तो 10 की power minus 23 होगा, तो 10 की power minus 25 भी होना, possibly नहीं है, minus 22 और minus 23 में एक बन सकते है, but we know की 6 जो है वो नीचे है और 28, क्योंकि जो value है, इसका mass का जो है वो 6 से greater है, 6 से greater है, तो 10 की power कम नहीं होगी, 10 की power कम नहीं होगी, तो यह भी possible नहीं है, दूसरा है, ऐसे भी कर सकते हैं, यहीं पर एक अपरोच, कि we know की 28 को divide करना 6 इंटू 10 की power 23 से, अब यह नहीं कि आप इसके पीछे आप इस तरीके से पर गए, उसको calculations नहीं है, इसको approximately calculation कैसे करते हैं, 28 को मैं लोगा 30, और 6 इंटू 10 की power 23, इससे क्या फाइदा हुआ कि हमारा answer आया, 5 इंटू 10 की power 23 माइनस में, तो 5 के आसपास वाला यही है, ऐसा एक ही option रहेगा, क्योंकि उसको calculation से मतलब नहीं है, उसको manually आपके approach से मतलब हैं, तो इसलिए इस ग्यान की बात को ध्यान दे आज की इस वीडियो लेक्चर में, हम लोग बात करेंगे, redox के बारे में, जो tricks and concept दूंगा, उससे आप इस पे based आने वाले किसी भी problem को 30 second के अंदर में कर सकते हो, तो ध्यान से देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करो, what is oxidation, तो आपको ध्यान रखना है, loss of electron मिट्टी डाल देना है, attachment of more electron negative atom, इसको भी right oxidation बोलते हैं, जो आपने 19th में पर रहा है, उसको भूल जाना है, अब एक ही चीज़ ध्यान रखना है, loss of electron हो रहा है, तो oxidation, इसलिए reduction क्या हो जाएगा, gain of electron just उसका reverse, बस आपको यही ध्यान रखना है इस चेप्टर में और कुछ नहीं, now the question is कि हम सर याद कैसे रखेंगे, confusion हो जाए, तो उसके लिए tricks है, क्या oil word जो hair में आप लगाते हो, that means क्या हो गया, O से oxidation, I से is, L से loss, loss of electron is oxidation, तो अब वीसे बात है, gain of electron is reduction, तो oil word से याद रख सकतो, now the question is again कि and what is oxidation state, यह है क्या, तो देखो, actual में यह hypothetical चीज़ है, oxidation state इज़ है, hypothetical charge develop on the atom, और यह किस वज़ा से होता है, तो उसका जो main reason है, due to electronegativity difference, electronegativity difference होनी की वज़ा से, यह charge develop होंगे, जैसे for example, HCl, तो you know, Cl more electronegative है, एक bond बनाया है, तो इस पे एक minus 1 देना है, तो इस पे एक plus 1 देना है, यह जो charge हमने लिखा, minus 1, plus 1, यह oxidation state, जैसे यहाँ पर अगर मैं देखो, तो you know, oxygen more electronegative है, दो bond बनाया है, तो इस पे 2 minus 2, जतना bond, उतना minus है 2, तो इस पे plus 2 आ जाएगा, फिर इधर से भी बनाया है, इस पे फिर से मानस दो, more electronegative है, तो इस पे फिर से plus 2, तो carbon पे total कितना हो गया, plus 4, तो इस tax है, हर एक individual atom पे कितना charge develop हो रहा है, due to electronegative difference, वही आपका oxidation state है, इसलिए यह hypothetical है, यह actual charge नहीं है, ओके, दूसरा और due to difference in hybridization, different hybridization होनी की वज़े से भी charge develop हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे बच्चे क्या सोच लेते हैं, carbon, carbon, electronegativity same, तो charge develop नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसकी hybridization क्या बेटा, SP, और इसका क्या SP3, तो you know, SP का सबसाद है electronegativity होता है, फिर उससे कम SP2, फिर उससे कम SP3, percentage x character increase होते हैं, तो electronegativity increase होता है, इसलिए यह electron को अपनी तरफ खीचेगा, तो अगर हम बात करें, अपनी तरफ खीचेगा, तो इस bond की जासे इस पर minus 1, तो इस पर plus 1, शरिफ इस bond का, बाकि इनका अगर धियान से देखें, तो तीन hydrogen है, hydrogen less electronegative है, तो इन सब पर क्या जाएगा, plus 1, plus 1, तो यह plus 1 की जाएगा, इस पर और कितना जाएगे, और minus 3, तो इस पर total कितना जाएगा, minus 3, plus 1, that is overall कितना, minus 2, तो ऐसे करके हम निकालते हैं, तो यह चीद धियान रखना है, तो अभी जो हम chapter परने जाएगे, that is redox, इसके नाम में already clear है, कि एक ऐसी reaction, जिसमें reduction भी हो रहा हूँ, और oxidation भी हो रहा हूँ, तो ऐसी reaction को हम redox reaction बोलते हैं, अगर कोई एक complete reaction है, और अगर आपको पता लग गया, कि oxidation या reduction हो रहा है, तो definitely वो redox होगा, क्योंकि complete reaction में always oxidation and reduction एक साथ होते हैं, तो अब हम आपको next point पर ले जाते हैं, now total में 6 point आपको देने जा रहा हूँ, जिसको अच्छे से समझना है, और इसको ध्यान में रखना ही है, तो सबसे पहले, अगर कहीं पर single atom आपको दिख रहा हूँ, जैसे sodium, carbon, magnesium, that means इसके साथ और कुछ compound या element नहीं लगा हुआ है, तो फिर oxidation state आपको 0 लेना है, क्योंकि कोई है नहीं, तो कोई charge इस पर develop नहीं होगा, अगर same atom से बने हुए molecule हैं, like O2, N2, P4, S6, H2, etc, चुकि इसमें electronegativity difference आएगा नहीं, दोनों से atom है, तो यह point number 1 आपको clear होना चाहिए, दूसरा point है कि first group का element अगर कहीं पर भी compound में दिख रहा है, ध्यान दे compound, यहाँ पर यह single form है, compound जैसे Na2SO4, right, तो first group का है, तो fix है, उसका plus 1 oxidation state, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, first group का है, तो उसका fix plus 1, similarly second group का कोई दिख गया, magnesium, calcium, beryllium, compound में ध्यान दे, तो फिर उसका plus 2 fix, aluminium कहीं पर दिख गया, compound में, जैसे Al, Cl3, Al2SO4, whole thrice, कहीं पर भी compound form में दिख गया, तो plus 3 उसका fix है, तो इसलिए यह point भी हपको से minus, simple, और non-metal के साथ दिख जाए, तो non-metal मतलब, non-minus मतलब, plus, तो plus 1 में होगा, जैसे HCl में यह plus 1 में, तो यह point number 3 भी के लिए होना चाहिए, point number 4, fluorine, कहीं भी compound में अगान दिख जाए, ध्यान रहे, अगर F2 होगा, तो 0, क्योंकि यह electronic difference नहीं होगा, यह किसी और element के साथ अगर bond बना रखा है, compound form में, तो always minus 1 fluorine का होगा, right, point number 5, that is again very important, oxygen जो है, unless आप से पूछा जाए question में, जब तक ना पूछा जाए, तब तक आपको minus 2 oxygen का लेना oxidation state, right, यह सब fix चीज़ें आपको लेना है, जब तक कि oxygen के बारें पूछा नहीं जा रहा है, अगर पूछा जाएगा, तो चुकि oxygen का oxidation state minus 2 से plus 2 तक vary कर सकता है, इसलिए कुछ भी हो सकता है, बट जब तक ना पूछा जाए, अगर यह compound मारा है, तो आपको minus 2 मान के चननना है, अगर पूछा जा रहा है, तो careful हो जाना है, किलिए रहे point, point number 6, again very important, कि range of oxidation state, हर group के element का range fix है, जैसे first group का plus 1 ही हो सकता है, second group का compound में plus 2, तो यह भी हम compound में बात कर रहे हैं, 14 group का होगा, तो minus 4 से लेकर के plus 4 तक, कैसे, क्योंकि 14 group का है, तो last cell में 4 electron हो गया, तो 3 ले सकता है, लेगा तो minus, या 5 दे सकता है, तो minus 3, 2, plus 5, यह range हो गया, इसके बीच कुछ भी आ सकता है, 16 group का है, तो minus 2 से 6 तक में आ सकता है, 17 का है, तो minus 1 से 7 तक आ सकता है, और 18 का है, तो 0, minus कभी नहीं हो सकता, से लेकर के plus 8 तक इसका रहेगा, right, एक्जामपल के तोर पर जैसे CH4, तो you know hydrogen less electron negative है, तो यहाँ पर carbon का minus 4 है, CCL4 में chlorine ज्याद़ electron negative है, तो यहाँ पर carbon का plus 4 है, तो carbon का जो oxidation state है, वो minus 4 से plus 4 के बीच कुछ भी हो सकता है, that is minus 3 भी आ सकता है, minus 2 भी, minus 1, 0, etc. आ सकते है, right, वैसे ही 15 ग्रूब में जैसे nitrogen, तो यह NH3 में minus 3 है, H3 में यह plus 5 है, तो यह एक range हो गिया, right, 16 ग्रूब में H2S में sulfur minus 2 है, H2SO4 में plus 6 में, वैसे ही 17 में HCL में, chlorine minus 1 में, यहाँ पर chlorine plus 7 में, यहाँ पर genome 0 है, यहाँ पर genome plus 8 है, तो यह range बताने से क्या फायदा हो गया, कि आपको पता लग गया है, कि carbon कहीं पर अगर plus 4 में है, तो उससे आगे नहीं जा सकता, right, उसका oxidation state highest limit हो गया, वैसे ही minus 4 में है, तो आप पीछे नहीं जा सकता, तो एक limit fix हो गयी है, इससे हम oxidizing agent, reducing agent, या कौन disproportionation सो करेगा, उसको पैचानने में बहुत easy होगा, तो actually यह 6 point आपको clear होने चाहिए, क्योंकि यह बहुत important है, आगे मैं use करूंगा, now tricks, for calculation of oxidation state, तो दो tricks हैं, दोनों में से कोई भी use कर सकता, पहला तो यह है, कि sum of all oxidation state, of all atom in compound, या molecule, किसी भी compound या molecule में जेतने भी atom है, सबके oxidation state को अगर आप add कर दोगे, तो वो किसके बरावर होगा, charge on the molecule या compound, for example, आप कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो, जो underline atom है, उसका निकालना है क्यों, क्योंकि hydrogen का आपको बता दिया है, basic information में, oxygen का बता दिया है, तो कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो, hydrogen non-metal के साथ है यहाँ पे, क्यों, क्योंकि chlorine भी non-metal, oxygen भी non-metal, तो hydrogen का plus 1 ले लेंगे, chlorine का नहीं मालुम है, तो X, क्योंकि sum करना है, add करना है right, और 3 oxygen है, 1 oxygen का minus 2, 3 oxygen का तो minus 6, is equal to, यहाँ पे ध्यान से देखो, first group का हो गया, compound में है, तो plus 1 fix, 2 sodium है, तो 2 plus charge हो जाएंगे, total, sulfur का नहीं मालुम, तो X, 4 oxygen है, 1 oxygen का minus 2, तो minus 8, is equal to 0, कोई charge नहीं है, तो यहाँ से X आजाएगा, आपका 6, इस टाप से आपको निकानना है, वैसे यहाँ पे ध्यान से देखो, phosphorous का नहीं मालुम है, एक ही atom है, तो 1 into X, तो X ही हो जाएगा, 4 oxygen है, और 1 oxygen का minus 2, तो minus 8, is equal to, charge अब आपको दिख रहा, minus 3, जो charge जिस साइन किल साथ होगा, Y लिखना है, minus होगा तो minus, plus होगा तो plus, और कुछ नहीं होगा तो 0, तो यहाँ से X केतना जाएगा, आपको 5, राइट, जैसे यहाँ पे निकानना है, manganese का potassium, first group का हो गया, तो plus 1, manganese एक ही atom है, तो नहीं मालुम है, तो X, oxygen का 4 atom है, तो minus 8 हो जाएगा, हर एक oxygen का minus 2, is equal to, कोई charge नहीं दिख रहा है, तो 0, तो यहाँ से X केतना जाएगा, 7, वैसे यहाँ पे ध्यान से देखो, 2 potassium है, तो 2 plus हो जाएगे, क्योंकि first group का है, 2 chromium है, ध्यान रहे, तो 2 chromium का 1 का अगर X, ध्यान रहे, oxidation state हम, एक single atom का बताते हैं, तो 2 का 2X, और 7 oxygen है, तो minus 14 is equal to 0, तो यहाँ से X आजाएगा, आपको 6, यह जो X6 आया, वो 1 chromium का है, 2 chromium का बोलता है, तो total plus 12 होते हैं, तो यह एक तरीका है, निकानने का, राइट, दूसरा तरीका है, वाया structure, चुकि आप chemical bonding पढ़ चुके हो, तो आपको structure बनाना easy है, exact shape नहीं बनाना है, बस एक structure बनाना है, और उसमें क्या करना है, चार्ज केतना देना है, वो इस बात पर depend करेगा, तो number of different electronegative bond, केतना बनाया है उस atom ने, for example, जैसे H3PO3, तो आपको P block में बता रखाओ, फास्फोरस के कोई भी oxoacid हो, उसमें एक P double bond हो, और एक POH हो गाई, अब ध्यान से देखो, तो दो oxygen अपने यूज कर लिया, एक hydrogen, दो hydrogen बचा है, एक oxygen, तो एक oxygen बचा है, तो एक OH, और एक hydrogen तो यह, अब ध्यान से देखो, मैं कैसे oxidation इस्टेनी कर रहा हूँ, यहाँ पर फास्फोरस करने करना है, फास्फोरस oxygen में, oxygen more electron negative, यहाँ पर यह दो bond, तो यहाँ पर यह दो minus, तो इस पर दो plus, फिर इस bond को जासे, एक single bond है, तो इस पर minus 1, तो इस पर फिर से एक plus 1, फिर इस bond को जासे है, oxygen minus 1, तो यहाँ पर फिर से plus 1, और फास्फोरस hydrogen का, दियान से देखो, तो फास्फोरस ज़्यादा electron negative माना जाएगा, in comparison of hydrogen, तो यहाँ पर plus 1, तो इस पर कितना जाएगा minus 1, तो अब इस पर फास्फोरस पर टोटल कितना होगा, दियान से देखो, plus 4 minus 1, that is plus 3, तो इसलिए इसमें किस oxidation state में है, plus 3 में, तो ऐसे हम कर सकते हैं, तो वही point हमने लिखा है, कि charge आपको कितना लेना, कितना bond वो बनाए, जैसे एक और एक्जापर, H2SO5, तो sulfuric acid का ही part है यह, जश्ट आपको मैं ऐसे करके आपको दिखा लहूँ, अब sulfur करने करना दियान से देखो, यह 2 bond, तो यह minus 2, तो यहाँ पर plus 2, फिर यह 2 bond, तो minus 2, तो यह plus 2, फिर यहाँ पर शिरिफ, एक ही bond है oxygen का sulfur के साथ, तो इस पर minus 1, तो इस पर एक plus 1 आ जाएगा, वैसे इसमें बात करें, तो फिर से oxygen पर minus 1, इस hydrogen पर plus 1, राइट, more electron negative पर minus देना, यहाँ पर ध्यान से देखो, तो sulfur oxygen में, यह minus 1, तो यह plus 1, यह oxygen, यह oxygen में ध्यान दे, दोनों same है, तो इस oxygen पर भी, कुछ नहीं आएगा, इस oxygen के विज़ा से, और इस hydrogen के विज़ा से, plus 1 तो minus 1, तो यहाँ पर oxygen पर minus 1 आ रहा है, इसलिए peroxy linkage की बात होती है, तो इसलिए structure से भी जाना जीजिए, तो अब यहाँ पर sulfur का total कितना आगा, इसलिए हमने वो point number 6 आपको बोला था, क्योंकि we know sulfur का maximum limit है, minus 2 से ले करके, plus 6 तक है, तो कभी अगर आप इस formula से निकाल रहो, और उसके वो highest से ज़्यादा आ जा रहा है, तो आपको highest बता करके छोड़ देना है, वैसे यहाँ पर हैसी एलो 3, जैसे यहाँ पर हमने निकाल रखा पलस 5, तो आप निकाल सकतो, कैसे तो इसका जो आपको structure है, वो आपको मालूम है यह से, तो देखो यह दो bond को जासे पलस 2, यह दो bond के से पलस 2, और यह एक bond के से पलस 1, तो टोटल केतना हो गया, पलस 5, now oxidizing agent और oxidant एक ही बात है, वैसे ही reducing agent और reductant एक ही बात है, तो oxidizing agent को OS से represent कर सकते हैं, और किसको बोलते हैं यह, तो ध्यान से देखो agent बोले तो वो उसका काम करता है, तो oxidizing agent मतलब other को oxidize करेगा, तो itself reduce होंगे, आप कैसे पैचानेंगे, तो उस particular element का oxidation state क्या होगा, decrease हो जाएगा, that means वो electron gain करेंगे, तो आप यहां से पैचान सकते हैं, और कैसे पैचान सकते हैं, अगर को element highest oxidation state में है, तो वो always oxidizing का ही सिर्फ काम कर सकता, क्योंकि वो उससे आगे जाने सकता, बैक आएगा, बैक आने को तलब oxidation state काम होगा, तो इसलिए always oxidizing agent का काम करेगा वो, for example, H2SO4 में, sulfur plus 6 में, तो always oxidizing agent, क्योंकि इससे जादा नहीं हो सकता, HNO3 में, nitrogen plus 5 में, K24 में, magnesium plus 7 में, तो यह always oxidizing agent का काम करेंगे, क्योंकि यह highest oxidation state में, इसका reverse हो जाएगा, reductant या reducing agent में, इसलिए हमने reverse word लिख दिया, तो lowest oxidation state में होगा, तो always reducing का काम करेगा, जैसे H2S में, sulfur minus 2 में, NACL में, minus 1 में, तो यह इससे back नहीं आ सकता, इसके आगे ही जागा, एक number line आप बना ले, जैसे CLK case में, minus 1 से plus 7 है, तो अगर वो minus 1 में, तब आगे ही जा सकता है, तो always reducing agent, अगर plus 7 में है, तो वो पीछे जा सकता है, क्योंकि यह boundary limit हो गई, तो always oxidizing, और अगर in between कहीं पे हुआ, तो वो दोनों side जा सकता है, तो that is called disproportionation, जो भी हम बात करेंगे, now आप कैसे पहचानेंगे, किसी भी reaction में, तो हर एक element का आप oxidation state निकाल ले, जैसे यहाँ पे lead किस में है, plus 2 में, oxygen, minus 2 में, hydrogen यहाँ पे, same element से है, तो 0, यहाँ पे lead single element है, तो 0, hydrogen non-metals है, तो plus 1, oxygen, minus 2, तो देखो oxygen में कोई change नहीं हुआ, तो इसलिए हम इससे नहीं परचान पारे है, lead में change भा, plus 2 से 0, तो क्या हो गया, plus 2 से 0 कम हो गया है, decrease हो रहा है, इसका oxidation state क्योंकि, plus 2 से 0 हो रहा है, और वैसे ही, hydrogen 0 से 1, इसका क्या हो रहा है, increase हो रहा है, तो यहाँ से आप परचान सकता, तो अगर oxidation state decrease हो रहा है, तो खुद वो क्या हो गया, oxidizing isn't, तो इसकी बारे में बात करेंगे, तो यह oxidizing isn't है, तो definitely यह फिर क्या हो जाएगा, reducing isn't, बट अगर process की बात करें, तो यहाँ से यहाँ तक में क्या हो रहा है, gain of electron, क्यों, क्योंकि plus 2 से 0 में चला गया है, तो gain क्या है, तो gain of electron is called reduction, यह process से reduction, यहाँ पर क्या होगा, 0 से 1 में, loss होगा electron का, तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का process क्या कर लाएगा, oxidation, तो आप ऐसे भी कह सकतो, process अगर reduction है, तो isn't oxidizing होगा, अगर process oxidation है, तो isn't reducing होगा, तो very simple है, इस तरीके से पहचानना, कोई भी confusion का scene नहीं होना चाहिए, oxidizing जो other का oxidize करें, itself reduce हो, उसका खुद का oxidation state, plus 2 से 0 में, कम हो गया है, इसलिए यह oxidizing isn't है, ग्यान की बात, और that is very important, कि disproportionation reaction कि इसको बोलेंगे, तो यह एक ऐसी reaction होती है, जहाँ पे same element, ध्यान दे, same element का oxidation भी होता और reduction भी होता है, और इसके लिए जरूरी क्या है, कि जो उस element का oxidation state है, वो in between maximum और minimum होना चाहिए, minimum और maximum के बीच में अगर आता है, तो वो definitely आपका disproportionation show कर सकता है, जैसे for example, पर यहाँ पर chlorine देखो, zero oxidation state में, यहाँ पर minus one में आया, यहाँ पर zero है और यहाँ पर plus one में आया, तो ध्यान से देखो, same element क्या हुआ, zero से minus one reduce हो गया, और zero से plus one oxidize हो गया, तो यह always left side में होंगे, और उदर right side में, तो same element का देखना है, अगर oxidize reduce हो रहा है, तो यह फिर कॉंसी reaction हो जाएगी, disproportionation, जतने भी non-metal है, उसकी reaction basic medium में कराते हैं, तो definitely वो disproportionation सो करता है, तो पैचानना easy है, जैसे यह question देखो, which can show disproportionation, तो आपको क्या करना है, एक number line draw कर लेना, minimum और maximum, minimum आपको हर element का बता रखा हूँ, अगर oxidation state इनके बीच मारा है, तो वो show करेगा, जैसे यहाँ पर manganese plus six में, जो कि उसके minimum और maximum के बीच मारा है, क्योंकि maximum plus seven है, तो यह show करेंगे, वैसे ही है, है CLO2 में chlorine का plus three आ रहा है, जो minimum you know minus one है उसका, maximum plus seven है, उनके बीच मारा है, तो यह भी show करेंगे, है CLO2 में plus three में, minimum इसका minus three होता है, maximum plus five होता है, उनके बीच मारा है, तो यह भी show करेंगे, इसलिए क्या हो जाएगा option D, तो इस टाप के बहुत सारे question पूछे गए, point number two, non-redox reaction आप कैसे पहचानेंगे, तो हर एक element का oxidation state निकाल लें, अगर किसी का भी chain हो रहा है, तो वो non-redox है, दूसरा quickly कैसे पहचानेंगे, तो अगर acid base reaction होगी, तो definitely वो non-redox होती है, जैसे यह base है, यह acid तो non-redox होगा, क्यों, क्योंकि इसमें आप किसी भी element का निकालो, सबका दोनों तरफ oxidation state से मीर आएगा, वैसे ही double displacement, that means cation 9 exchange वाली reaction, जैसे यहाँ पे Na, sulfate के साथ चला गया, और magnesium Cl के साथ, ध्यान दे हमने reaction को भी balance नहीं किया, जस्ट आपको समझाने के लिए, तो double displacement, acid base reaction, non-redox होती है, पैचानने का तरीक आपको clear है, now application, question number 1 में, which can't show disproportionation, तभी आपको बताया, कि वही नहीं show कर सकता, जो highest या lowest oxidation state में हो, in between होगा तो show कर सकता है, तो ध्यान से देखो, यहाँ पे bromine plus 7 में, जो कि highest हो गया, तो यह show नहीं कर सकता, question number 2 में, आपको बताना है, हेस्टू ओटू के बारे में, कि यह किसका काम कर रहा है, तो यहाँ पे ध्यान से देखना है, CL यहाँ पे किस में था, plus 1 में, और यहाँ पे क्याँ पे आ रहा है, minus 1 में, तो reducing agent वहते हैं, जो दूसरे को reduce करें, और itself oxidize हो, क्योंकि यह minus 1 से 0 में आ गया, तो इसलिए यहाँ पे तो यह reducing agent है, second way, यहाँ पे iodine 0 में है, और यहाँ पे minus 1 में आ रहा है, again यह reduce हो गया, तो reducing agent वहते हैं, जो other को reduce करें, itself oxidize हो, ध्यान से देखो, minus 1 से यह 0 में आ गया, बेटा हमें दूसरे को देखना है, कि वो दूसरे वाले पे क्या effect डार रहा है, इसको क्या क्या है, उसने 0 से minus 1 मिलिया है, that means इसको reduce करें, reducing agent किसको बोलता है, जो other को reduce करें, इसलिए reducing agent होंगी, similarly इस type से integer type में भी पूछ सकता है, कि सम में oxidation state का सम बताना है, यहाँ पे chromium का आपको बता रखा हो निकारना, 6, manganese का यहाँ पे 7 आ जाएगा, और यहाँ पे यह 2 potential है, 2 plus, तो यह minus 8, तो plus 6, तो यह 6 है, तो कितनों के total, 19, तो ऐसे integer type में भी पूछ सकता है, question number 4 में, which can't act as oxidizing and reducing, तो वही सेम पॉइंट, कि वही नहीं शो कर सकता, जो highest या lowest में, you know, H3PO4 में, phosphorus plus 5 में, जो कि highest है, तो यह दोनों का काम नहीं कर सकता, right, बाकिसम में, यहाँ पे यह अपने, in between oxidation state में, तो दोनों का काम कर सकता है, question number 5 में, oxidation state of potassium in, K2O, K2O2, K2, यहाँ पे बच्चे confused रहते हैं, आपको बता रखाऊं, first group का है, तो सोचना ही नहीं है, compound में always plus 1, तो इन तीनों में, potassium का plus 1 ही रहेगा, right, यहाँ पे बच्चे confused होते हैं, six में, इस type से reaction दे करके, कौन इसमे reducing isn't है, again reducing किसको होते हैं, जो other को reduce करें, यहाँ पे ध्याँ से देखो, जो टीन था, plus 4 से plus 2 में, तो यह reduce हो, other को reduce करें, और itself oxidize हो, तो यहाँ पे यह plus 4 में था, और यहाँ पे यह plus 6 में sulfur आ रहा है, तो reducing isn't कौन हो जाएंगे, H2SO3, तो इस टैप से पूचा है सकता है, तो यह यहाँ पे हमने 6 question लिया, ऐसा नहीं बेटा कि बस इतने question है, just different type के जो ideas हैं, वो आपको दे दी हो, अब आप सारे PYQ को कर सकते हो, Hello everyone, कसका है, आज की इस video lecture में, हम लोग बात करेंगे, application of redox के बारे में, तो इसके दो major application है, एक mole concept के question आते हैं, इस पर best, तो उसको हम कैसे करेंगे, without balancing the reaction, ध्यान देना, without reaction को balance के हुए, mole concept के question को कैसे करेंगे, उसके लिए रफी सर आपको tricks देंगे, दूसरा अगर reaction को हमें balancing करना हो, और quickly balance करना हो, तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए भी रफी सर आपको tricks देंगे, तो ध्यान से समझना, very simple है ये, तो tricks का जो पहला point है, कि वैसे question जो mole concept से related है, तो उसको कैसे आप करेंगे, तो very simple, आपको क्या निकानना पहले, equivalent, और ये कैसे निकानना, very simple, mole सभी को निकानना आता, इसमें किसी कोई दिक्कत नहीं है, तो mole को multiply करना है, N factor से, किस से, N factor से, तो यही आपके लिए नया है, N factor आप कैसे निकानना पहलेंगे, तो उसके लिए simple सा point है, कि number of electron transferred, कितना electron का transfer हुआ है, for one mole, ध्यान दे, one mole के लिए, या one molecule you can say, of species, species क्यों लिखा, क्योंकि ये cation भी हो सकते हैं, anion हो सकते हैं, atom हो सकता है, molecule हो सकता है, compound हो सकता है, बढ़ ध्यान रहे, one mole लेना उसका, right, कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए simple, यहाँ पे एक trick है आपके लिए, n factor आपको किसी का भी निकालना, बहुत easy है, कैसे निकालेंगे, change in oxidation state, ये कैसे निकालेंगे, arrow के दोनों side में, same element का oxidation state निकाल लो, ये बता रखाऊं, और उसको change देख लो, कितने का change हुआ, तो delta os मतलब change in oxidation state, into number of atom in one molecule, और ये summation का सायन है, मतलब हर एक एक आपको, जैसे यहाँ पे manganese है, oxygen है, तो manganese का भी change देखना है, oxygen का भी change देखना है, और सब को add कर देना है, उसके change in oxidation state, into number of atom से, तो n factor आजाएगा, और इसको यहाँ multiply कर दोगे, mole से, तो equivalent आजाएगा, ये क्यों नहीं कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि किसी भी reaction में, चाहे वो balance हो, या ना हो, equivalent same होते हैं, हर reactant का, जो equivalent होगा, वही product का भी equivalent होगा, in any reaction, equivalent of reactant and product will be same, that means, जेतना reactant का equivalent होगा, लिए सबसे ज़्यादा important हो, इसको apply करेंगे, तो अब आपको रफी सर, अपने trick को apply करके बताते हैं, क्यासे करना है, जैसे यहाँ पर ध्यान से देखो, ये आपका 2 reactant दे दिया आपको, और ये product आपको बता दिया, ये reaction भी balance नहीं है, ये h plus मतलब acidic medium में बाते हो रही है, अगर इसके 2 moles लिए, तो इसका कितना moles, इसका कितना इसका कितना, ऐसे question को आप कैसे करेंगे, तो very simple हमने क्या बोला, आप हर एक individual element का oxidation state लिख ले, तो यहाँ पर chromium का you know, oxidation state plus 6 है, यहाँ औरेटी दिख गया, जो charge होगा iron पर वह oxidation state, तो यहाँ पर 3 है, oxygen का इधर भी, इधर भी आपका minus 2 है, सारे oxygen का 7 oxygen है यहाँ पर, इधर भी oxygen का minus 2 है, तो उसमें कोई चेंड नहीं हुआ, इस जम generally oxygen को चेक नहीं करते हैं, carbon का यहाँ पर आप निकालोगे, तो plus 3 है, oxygen का again minus 2 है, यहाँ पर carbon का आपका plus 4 है, सारे एकेक element का आप, arrow के इस side वाले और arrow के उस side वाले का, आप क्या निकाल लेंगे, oxidation state, अब हमें मालूम है कि, इसका जतना equivalent होगा, उतना ही equivalent इसके भी होगे, उतना ही equivalent इसका होगा, तो इसका equivalent मैं निकाल सकता हूँ, क्योंकि moles given है, question को बरहने के लिए क्या हो सकता है, particle दे दे, तो एवगादर नमबर से divide कर देंगे, mass दे देता, तो atomic या molecular weight से divide कर देते, volume दे देता, HTTP पे तो 22.4 से, तो anyhow किसी तरह मोल तो हम निकाल लेंगे, क्योंकि mole निकालने आपको आता है, तो देखो mole है 2, into N factor देखो कैसे निकाल ला हूँ, चुकि हमें इसका निकालना है, तो यहाँ पे chrome में कितना है, plus 6, और arrow के उस side जाना है, same element, chromium chromium 3 है, तो change कितने का हुआ, 6 और 3 का change, 3 का हुआ, into, into, ध्यान से देखो, change in oxidation, into number of atom, आप इसका ले रहो, तो इसमें chrome के कितने atom है, ध्यान से देखो, 2 atom है, तो into 2, और होता है, plus oxygen का भी लेना पड़ता, बड़ ध्यान दो, oxygen का change ही 0, इधर भी minus 2 है, इधर भी minus 2 है, तो change ही अगर 0 होगया, तो 0 into something 0 हो जागा, यह से लिए उसका नहीं लेंगे, तो यह आपका आगया, mole into n factor से इसका क्या आगया, equivalent, कितना होगया यह, 12, तो इसका मतलब, इसका भी equivalent कितना होगा, 12, इसका भी 12, इसका भी 12, यह फाइदा होता है, अब अगर इसका equivalent हमें मालूम है, 12, तो वो क्या होगा, mole जो नहीं मालूम है, into n factor, अब धियान दे, n factor अब इसका लेना, राइट, चुकि जिसका निकार रहा हो, उसका n factor, तो n factor कैसे लेंगे, change, 3 से carbon 4 में जा रहा है, change हुआ 1 का, into number of atom कितने है, 2, तो यहां से x कितना जाएगा, 6, that means, इसके कितने mole required थे, 6 mole, तो यह निकल गया, वैसे suppose करो, मुझे इसका निकारना है, तो यह क्या रहागा, 12 is equal to, mole नहीं मालूम है, y into n factor, तो चेंज तो से मिर रहागा, चाहिए इधर से या इधर से निकालो, change always positive हैना है, तो 3 से 6 का change, 3 का हुआ into number of atom, इसके atom कितने एक ही दिखाने हैं, तो एक, बस यह ध्यान रगना, जिसका निकाल रहा है, उसी का लेना है, तो यहां से आपका y कितना जाएगा, 4 mole, तो इसके कितने हो जाते है, 4 mole, अगर मालू मुझे CO2 का निकालना है, तो कैसे निकालते हैं, 12 is equal to, उसके mole नहीं मालू मैं, Z into, N factor ध्यान से दिखाने कैसे, change, 4 से 3 का, carbon से carbon का, तो 1 होगे change, into number of atom, यहां पर atom carbon के, एक ही हैं, तो 1 होगे, और plus oxygen का भी होता, बट यहां पर oxygen का, इधर भी minus 2, इधर भी minus 2, तो change ही 0, इसलिए वो 0 हो गया, इसलिए यहां पर हमने क्या लगाया, summation, तो आप कैसे निकालते, अगर 1 से जादा atom का change होता है, तो change into number of atom, plus change into number of atom, and so on, तो यह आपका यहां से jet कितना आ जाएगा, यहां से देखो तो 12, तो इसका उतलब इसके कितने moles required होंगे, 6 moles, इसके कितने required होते हैं, 4, और इसके कितने required होते हैं, 12, तो देखो without balancing the reaction हम ऐसे करते हैं, तो यह एक example, concept को clear करने के लिए important है, अब इस पे बेश दाने वाले किसी भी problem को आप easily कर लोगे, now, कुछ known information, जो already deep log में बता भी रखा हो में, कि Kmno4 एक अच्छा oxidizing agent है, क्योंकि यह highest oxidation state में, तो यह always oxidizing का काम करेगा, और यह तीनो medium में work करता है, acidic medium कहीं पे भी mention कर दिया, तो manganese plus 7 से plus 2 में आ जाता है, यह धियान रखना आपको, यह question में mention नहीं करेगा, अगर neutral या faintly alkaline medium है, तो plus 7 से plus 4 में आ जाता है, या amonotolik सकतो, और अगर strongly basic medium है, तो plus 7 से plus 6 में आता है, तो यहाँ पे धियान देना है, कि acidic medium में, यह 2 में आ गया, neutral या alkaline medium में 3 और basic medium में 1, तो यह धियान रखना है, इसके लिए, और जो CR2 O7-2 है, dichromate वाले, वो स्रीफ और स्रीफ एक ही medium में बगर करते हैं, acidic medium में, और यह खुद किसमें आ जाएंगे, plus 3 में, तो यह आपको याद रखना धियान में रखना है, बाकी का क्या होगा सर्, तो बाकी का very simple है, generally, ध्यान दो 99% question में आपको क्या करना है, 2 electron का transfer करना है, और जहाँ पे possible नहीं है, तो एक का होगा, जैसे for example, यहाँ पे ध्यान से देखो, carbon plus 3 है, तो इसका plus 4 में लिए आना है, तो change तो एक electron का, लेकिन atom 2 है, तो 2 electron का transfer हो गया, यहाँ पे जहाँ पे भी iron plus 2 में है, तो अस लग जाएगा, ferrous, तो feric मिले जाना, चुकि यहाँ पे possibility नहीं है, इसलिए एक electron का change होगा है, sulfur minus 2 से 0 में, 2 electron का हो गया, SO32 minus में sulfur plus 4 में, तो plus 6 में sulfate मिल आना है, 2 electron का change है, दियान से देखो, जहाँ पे halogen minus 1 में है, तो 0 में, तो change तो एक का हो, लेकिन again atom देखो 2 हो गया, क्योंकि कभी भी X, halogen X for me नहीं रहागा, X2 में, like Cl2, Br2, right, तो इस तरीके से, तो यहाँ भी 2 electron का change हो रहा है, NO2 minus nitrogen plus 3 में, तो plus 5 में आ जागा, यहाँ भी 2 electron का, तो यही मैं कहाना चारहो, generally 2 electron का change होता है, जहाँ पे possible नहीं है, वहाँ पे एक electron का, ध्यान रहे हैं, कोई अगर oxidizing isn't है, तो वो other को oxidize करेगा, तो उसके लिए, उसका oxidation state उससे low से कम होना चाहिए, जैसे कहीं पे, यह reaction possible नहीं है, अगर केमेनो 4 की reaction, SO4 minus 2 से कराओगे, तो यह reaction नहीं होगी, क्योंकि manganese भी highest में है, और sulfur भी यहाँ पे highest में, तो किसको oxidize करेगा यह, तो ऐसे case में reaction नहीं होगी, नाउ, एक और example हमने लिया है, केमेनो 4 की reaction और यह, FEC2O4 से acidic medium में, इसके 2 moles हैं, तो इसके कितने moles होंगे, अब यहाँ पे तो product भी नहीं दिया, तो ऐसे question को भी आप कर सकते हो, कैसे ध्यान से देखो, केमेनो 4 acidic medium है, तो आपको क्या करना है, मैंगनेज को कहा ले जाना है, पलस 2 में, बस ऐसे कर देना, उसके साथ क्या लगा होगा, उसका tension नहीं लेना आपको, और रेड़ी दुनिया में बहुत tension है, तो यह मैंगनेज के बारे में होगा, oxygen का कभी भी कुछ नहीं होता है, इसलिए उसको ऐसी छोड़ दिया, यहाँ पे ध्यान दो, iron पलस 2 में, और iron पलस 2 में होगा, तो कहां ले जाना है, पलस 3 में, तो iron पलस 3 में चला जाएगा, बस आपको information मालूने चाहे, यहाँ पे carbon भी आपका पलस 3 में है, तो वो कहां चला जाएगा, पलस 4 मतलब CO2, यह आपको कर लेना है, अगर मैं इसका equivalent निकालू, तो कैसे निकालूँगा, mole into N factor, यह 7 से 2 में गया, change हो गया 5 का, और atom इसका 1 ही है, potassium का कुछ नहीं होगा, दोनों साइट सेम रहेंगे, oxygen का भी कुछ नहीं होगा, सेम रहेंगा, इसलिए नहीं लिया, तो कितना होगे 10, तो इसका मतलब इसका भी कितना equivalent होगा, 10, तो equivalent is equal to mole, जो निकालना है, into N factor, अब यहाँ पर ध्यान देना बेटा, N factor में, अगर iron की बात करूँ, तो 2 से यह 3 में जा रहा है, तो right, change 1 का, और atom भी इसका 1 ही है, तो 1 किया, प्लस, क्योंकि यहाँ पर carbon का भी change हो रहा है, carbon का केतना है, 3 से जा रहा, 4 में, right, तो change इसका भी 1, into number of atom, देन दे, 2, oxygen का दोनों तरफ change नहीं होता है, इसलिए ऐसी रहने दिया, तो यह आपको करना पड़ेगा, तो 10 is equal to x into 3 हो गया, तो x केतना हो जागा, 10 by 3 moles, तो देखो इस step से, mole आगे, तो molecules, volume, right, जो पूछना हो, atom, कुछ भी पूछले तो आप बता सकतो, तो यह दो problem, मैं समझता हूँ कि sufficient है, आपको इस concept को clear करने के लिए, now, किसी redox reaction को आप balance कैसे करेंगे, उसके लिए very simple trick है, तो trick का point ध्यान से समझ ले, पहले आपको क्या करना है, separate कर देना, oxidation half reaction को, and reduction half reaction को, उसके बाद second case में, यही procedure follow करना है, balance कर देना, सारे atom को, except hydrogen and oxygen, तीसरे case में, oxygen balance करने के लिए, water add कर सकतो, चौथे में, balance hydrogen by adding H+, पांच में, charge को balance करना है, via adding electron, and छठे case में, आपको दोनो oxidation half and reduction, हापको इस तरह से add करना कि, electron cancel out हो जाए, जैसे एक एक jumper से समझाता हूँ मैं, यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखो, तो magneze plus 7 से इधर plus 2 में, तो यह reduction हो रहा है, carbon plus 3 से plus 4 में, तो यह oxidation हो रहा है, तो आप क्या करें, दोनो reaction को separate कर लें, पहला point, तो एक हो गया मेरा ध्यान से देखो, MnO4- से Mn2, यह separate करने का मतलब हुआ, दूसरा मेरा क्या हो गया, C2O4-2 से CO2, पहला case हो गया, ही जी यह राइट, पहचान लोगे, balance all atom except hydrogen and oxygen, तो यहाँ पर oxygen है, hydrogen है यह नहीं, manganese 1, manganese 1, और रेडी balance है, तो second point के लिए रहे, इधर में carbon 2 है, एक ही है, तो यहाँ पर 2 carbon कर देना है, तो यह second point का हो तलब है, hydrogen oxygen को अभी नहीं करना है, तीसरे case में oxygen को करना है, कैसे water add करके, यहाँ पर कितना है, 4 oxygen, तो इधर कम है, तो यहाँ पर 4 water add कर देंगे, यहाँ पर कितना oxygen है, 4 है, already 2 to the 4 हो चुका है, तो यह already balance है, तो हो गया खतम, उसका बैलेंस hydrogen by H+, अब यहाँ पर hydrogen एक भी नहीं है, इधर कितना हो गया, 8, तो आपको क्या करना परेगा, इधर 8 H+, करना परेगा, इधर में ध्यान से देखो, hydrogen है नहीं, already balance है, तो यह balance हो गया, उसका balance charge by electron, अब ध्यान से देखो, तो इधर कितना हो गया, 8, पलस का हो गया, और एक मानस, पलस 7 है इधर, टोटल, और इधर कितना है, पलस 2 है, तो इधर हमें क्या करना परेगा, 5 electron add करना परेगा, कैसे, 7 में से 5 जाएगा, इधर हमें क्या करना परेगा, 2 electron, तो देखो, minus 2, minus 2, वेरी सिंपल है, यह हो गया, उसके बाद छटा पंड क्या करा रहा है, add सज़ा electron cancel out, इधर 2 है, इधर 5 है, तो इस पूरी reaction को आप क्या करेंगे, इधर 2 से multiply कर देंगे, और इस reaction को किस से, 5 से, इस से क्या होगा, electron दोनों तरफ सेम होंगे, तभी cancel होंगे, तो यह क्या हो जाएगा, दियान से देखो, 16H+, right, arrow के इस साइट वाले को इधर ही रहे देना, plus 2mno4-, plus यह 10 electron, arrow के इस साइट में, 2 से सम में multiply होगा, 2mno plus 2, और 8H2O, यह एक हो गया, इधर आप 5 से करोगे, तो 5C2O4-2, gives you, 5 to the 10 CO2, plus 10 electron, अब अगर मैं इन दोनों को add कर दूँँगा, तो क्या हो जाएंगे, cancel out, क्योंकि यह arrow के इस साइट में, और यह arrow के इस साइट में, तो बस, एक साइट वाले को एक साइट में लिख दो, arrow के उस साइट वाले को साइट में, तो कितना हो गया, ध्यान से देखो, 16H plus 2mno4-, arrow के इस साइट वाले, इधर 5C2O4-2, gives you, इधर वाले में, 2mn2, यह 10CO2, प्लस, इधर बच गया, 8H2O, तो आप question को कैसे पूछा जाता बेटा, समझना, यह तो अपने balance कर लिया, आप क्या कर सकता है, कि unknown कर सकता है, कि H plus कितना चाहिए, XYZ करके, sum बता हो, right, इस टाप से कुछ ही पूछा सकता है, यहाँ पे जो trick का एक और पंटे, वो ध्यान देना है, कि आपको, यह सब coefficient पहले से भी पता लग सकता, इतना करने क्या होता है, क्यासे ध्यान से देखो, manganese plus 7 से, plus 2 में आया, that means 5 का change है, तो इसका जो भी changes होगा, यहाँ 7 था, यहाँ 2, 5 का changes है, तो यह वाला इसमें multiple होता है, तो हमें, और चुकी यहाँ पर ध्यान देना, तो 1 का तो हुआ, लेकिन atom कितने कारवन के 2, तो total 2 11 का हुआ, तो इसलिए मुझे इधर कितना करना पढ़ेगा, ध्यान से देखो 2, तो cross multiple होता है, इसका जो change होगा, वो से multiple होज़ागा, और उसका change इसमें, तो इससे भी हम quickly option तक पहुँच सकते हैं, एक question इस पे based, आप बिना ये सब कियो होगे कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखो, रफी सर कैसे think कर रहे हैं, ऐसे आपको दे दिया, यह है, यह x से unknown, यह 6 दे दिया औरेड़ी, यह y unknown, यह 6 दे दिया, यह z unknown, तो x, y, z का sum बताओ, quickly कैसे करेंगे, ध्यान से देखो, without doing this, कैसे ध्यान से देखो, chromium यहाँ पे कितना में है, plus 6 में, यहाँ पे कितना गया, 3 में, तो change कितने का हो गया, 3 का, लेकिन 1 chromium का change 3 का हो, यहाँ पे 2 chromium है, तो change कितना हो गया, 6 का, तो ध्यान रहे, 6 electron हमारा change हुआ है, इसलिए यहाँ पे ध्यान से देखो, यह 6 हाए, तो इसका हो गया, iron का ध्यान से देखो, तो क्या हो गया, plus 2 से, plus 3 में, तो यहाँ पे chromium कितना है, 2, तो यहाँ पे Y की जगा, मेरे को क्या करना परेगा, 2, तभी chromium balance होंगे, और इसका 2 से 3 में change 1 का हुआ, इसलिए इधर, 1 से ही multiply होगा, right, now H plus की बारे है, तो ध्यान से देखो, इधर हमारे पास कितना oxygen है, 7, right, और इधर में कोई भी oxygen नहीं है, तो इसका मतलब Z को कितना होना परेगा, 7, तभी oxygen balance होंगे, right, तो 7 हो गया, H2O तो hydrogen कितना हो गया, इधर ध्यान से देखो, 14, और इधर था ही नहीं, तो X कितना हो जागा हमारा, 14, तो समझते वे चलो, तो तुम्हारा X आ चुका कि नहीं, X कितना था, 14, Y आ गया कि नहीं, कितना, 2, और Z आ गया कि नहीं, कितना, 7, तो कितना होगा answer, 23, without balancing, question number 2 में, 2IO3-xi-12H plus give you 6I2 plus 6H2, X बताना है, तो ध्यान से देखो, without separate up कैसे कर सकते, तो separate करके करी सकतो, उसमें time जाएगा, कैसे करेंगा, यहाँ पर iodine का देखो, ध्यान से, plus 5 में, और इस side यह किसमें, 0 में, तो change कितना होगा, 5 का, बट ध्यान रहे, iodine का atom कितना है, इधर देखो, तो 2, या इधर भी 2, तो एक atom का change 5 है, 2 atom का कितना होगा, 10, तो इधर 10 का जो change होगा, वो आमने बोला, cross multiply करना इधर, तो X की value direct कितना आ जाएगा, आपको 10, अगर मालों इधर का check करना, तो I minus 1 से 0 में गिया, तो change कितने का होगा, 1 का, बट atom कितना है, 2, इसलिए ध्यान से देखो, यह 2 आया, यह ध्यान रखना है, क्योंकि यह, minus 1 से 0, एक atom का, 2 atom बना है, तो 2 का, तो इसलिए यह 2 करना है, वैसे भी आप देख सकतो, 2 यह होगे, और 10 होगे, तो 12 होगा, तो इसलिए 6 to the 12, यह balance है, यहाँ पर अगर द्यान से देखो, 6 oxygen, तो 2, 3, दा 6 oxygen, वो भी हो गया, 6 to the 12 hydrogen, यह भी 12 होगे, तो देखो, डारेक्ट हमने X को कर दिया, तो I hope, मेरा यह पर्यास आपको किलियर होगा, मैंने ज़्यादा प्रोलम नहीं लिए बेटा, जस्ट आपको concept समझाने की कोशिश किया है, कि किस step से question पुछा आ सकता है, कैसे आप कर सकतो, यह कैसी trick है बेटा, जिससे आप easily इस step के किसी problem को कर सकतो, तो अब आप सारे PY को कर लेना, I hope आप से सब हो जाएंगे, Thank you. Hello everyone, कसका है, आज की इस video lecture में मैं आपको जो tricks दूँगा, वो chemical equilibrium से related है, और इस tricks और इस concept से आप इस step based आने वाले, किसी भी problem को बहुत easily कर लोगे, and correctly भी, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, What is chemical equilibrium? तो दियान से देखो, equilibrium पे concentration हो, या pressure हो, या mass हो, या moles हो, जो भी variable है, वो reactant and product, जितने भी हैं, ध्यान दे, each reactant and product का time के साथ vary नहीं करना चाहिए, अगर time के साथ variation stop हो गया है, तो हम बोलेंगे, वो reaction equilibrium पे है, इसलिए graph से भी समझते हैं, point number two में, यह जो इस step से है, यह concentration को represent कर रहा है, concentration मतलब moles by volume, जरूरी नहीं है कि आप concentration नहीं लो, pressure ले सकते हैं, mass ले सकते हैं, mors ले सकते हैं, but हम concentration and pressure में deal करेंगे, इस chapter में, तो concentration versus time graph अगर मैं draw करूँ, चुकि reactant धिरे-धिरे consume होंगे, तो उसका concentration धिरे-धिरे कम होगा, और product formed होंगे, तो उसका concentration धिरे-धिरे बढ़ेगा, धियान से देखो, ये एक time है, इस time के बाद, दोनों का variation क्या हो गया, constant हो गया, chain नहीं हो रहा है, that means, अगर इस time के बाद, मैं कहीं पे भी जाओ, तो दोनों का concentration, same आ रहा है, जो पहले था, right, तो time के साथ, अगर concentration का variation नहीं हो रहा है, तो reaction equilibrium पे है, दूसरा ऐसा भी हो सकता है, कि reactant and product, एक time के बाद, दोनों का concentration, same हो जाए, again time के साथ, variation नहीं हो रहा है, या फिर ऐसा भी हो सकता है, कि concentration of reactant, कम हो जाए, product जादा हो जाए, बट time के साथ variation, एक time के बाद, variation रूख जाना चाहिए, तो हम बोलेंगे, reaction equilibrium पे, तो बच्चे जो गलस देंस ले लेते हैं, equilibrium का, कि equilibrium पे concentration, reactant and product का, equal हो जाता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, बेटा, हो भी सकता है, नहीं हो सकता है, वो डिपेंड करेगा, स्टाक्योमेट्री पे, इसलिए, concentration या pressure of reactant and product, may और may not be equal, वो तो डिपेंड करेगा, स्टाक्योमेट्री पे, but the condition is, कि time के साथ, यह सब आप vary होना, बंद हो जाएगा, तो हम बोलेंगे, equilibrium आ चुका है, और उस time को, equilibrium time बोलेंगे, उस concentration को, equilibrium concentration, या pressure को, equilibrium pressure बोलेंगे, clear है, इसलिए equilibrium पे, हम यह कहा सकते हैं, कि जो rate होगा, forward reaction की, वही rate होगा, backward reaction की, क्योंकि equilibrium पे, reaction हो रही होती है, जिसको बोलते है, dynamic equilibrium, कभी भी equilibrium पे, reaction stop नहीं होती है, reaction हो रही होती है, बट जिस rate से, वह आगे जा रही होती है, उसी rate से, पीछे आ रही होती है, इसलिए हमें change नहीं दिखता है, तो यह point ध्यान रखना, equilibrium is a dynamic equilibrium, right, और इसलिए, अगर मैं एक example लो, मालो यह एक reaction है, हमारे पास, 2A पलस 3B gives you 4C पलस 5D, यह in generic reaction लिया, तो अगर मैं इस reaction का forward rate लिखूँ, तो rate of forward क्या हो जाएगा, some constant, forward rate constant, जो भी reactant होंगे, उसका concentration और power में, उसका stoichiometry चला जाएगा, power में, उसका stoichiometry, तो यह forward reaction के rate होगे, वैसे ही backward का लिखना होगा, तो क्या लिखेंगे, backward rate constant, और जो product होंगे, वो concentration का product रहेगा, और power में stoichiometry चला जाएगा, यह ध्यान रखना है, इसलिए in general weekend से, जो forward rate होगी, वो rate constant, और जो भी reactant होंगे, उसके concentration की power stoichiometry, और backward rate में, rate constant, backward का और product की power stoichiometry, राइट, अगर सारे homogeneous हैं, तो सब आएगे, heterogeneous में स्रिफ gas वाला आएगा, आगर gas नहीं है, तब liquid आएगे, तो वो point भी हम आगे clear करेंगे, अब यहाँ पे जो ध्यान देना है, एक point, कि equilibrium की बात अब तब ही कर सकते हो, तो जब आपका container क्या होना चाहिए, close होना चाहिए, अगर मेरा container close है, तब ही equilibrium achieve हो सकता है, otherwise possible नहीं equilibrium, right, now, पोभी reaction अगर हमें given हो, तो उसका equilibrium expression कैसे लिखेंगे, very simple है, ध्यान से देखो, आप इसको 3 term में बता सकतो, concentration के term में, pressure के term में, और mole fraction के term में, concentration का क्या मतलब होता है, अगर मैं A का concentration निकालूं, तो उसके moles divided by total volume, जिसको ऐसे represent कर सकते हैं, concentration of A, वैसे ही, partial pressure का यहाँ पर क्या मतलब है, कि partial pressure of A is equal to mole fraction of A, into total pressure, right, that means partial pressure मतलब, उस gas का खुद का pressure, right, वैसे ही mole fraction of A का मतलब क्या हो गया, उसके moles केतने हैं, divided by total moles, तो यह सभी को मालूम रहता है, तो अगर आपको concentration के term में, लिखना है, तो उसको हम क्या represent करेंगे, के equilibrium constant और C बता रहा है कि, concentration के term में, तो concentration of product, जितने भी product होंगे, सब के concentration, को power stoichiometry कर देना है, और यह सब product में रहेंगे, that means into में रहेंगे, एक से ज़्यादा अगर product है तो, वैसे ही नीचे में reactant सारे रहेंगे, और हर reactant पे power, उसका stoichiometry रहेगा, और एक से ज़्यादा reactant होंगे, तो again into में चलेगा, multiplication में चलेगा, सेम वैसे ही अगर मुझे kp लिखना हो, तो उपर में again, जो pressure होगा, वो product का होगा, और power में उसका stoichiometry रहेगा, नीचे में reactant होंगे, power stoichiometry, सेम वैसे ही रहेगा, सिर्फ यहाँ पे pressure आ जाएंगे, और इसलिए इसको kp बोलेंगे, के जो है वो equilibrium constant है, P बता रहा है कि pressure के term में लिख रहे है, C बता रहा है concentration के term में लिख रहे है, X बता रहा है mole fraction के term में लिख रहे है, तो again mole fraction of product to the power is stoichiometry, mole fraction of reactant to the power is stoichiometry, इसको मैं एक simple example समझाता हूँ, यहाँ पे मैंने दो reaction लिया है, द्यान से देखो, यह है, अगर reaction में कुछ भी mention नहीं है, जैसे यहाँ पे कुछ mention नहीं है, तो सब को क्या मनना है, gas phase में, और equilibrium की पहचान क्या है, वो always double arrow से दिखाया जाएगा, second thing, इसमें always एक balance reaction की बिन होगी, आपको balance करने की ज़रुरत नहीं है, तो एक यह reaction लिया, और यहाँ पे यह जो ऐसे लिख करके दिखाया, इसका मतलब है, यह solid है, G for gas, यहाँ पे S for solid, L for liquid, या AQ लिखाओ तो उसका मतलब aqueous, तो आपको अगर कुछ नहीं, reactant product के बारें बताया, तो by default आप क्या मानेंगे, gas, और अगर बोल जाया, तो उसके according चलेंगे, तो अगर reaction 1 का equilibrium constant, in terms of concentration लिखेंगे, तो product कोन है यहाँ पे, NH3 एक product है, तो NH3 का concentration, और यह stoichiometry power में आ गया, आप चुकि और product नहीं है, अगर और product होता, तो यहाँ पे आता N2, फिर उसका concentration, to the power stoichiometry, इसलिए हमने नहीं दिखाया, और कोन है, H2 भी एक right reactant में तो, इसलिए concentration H2, और power क्या गया, 3, दियां से देखो, दोनों में, बीच में क्या multiplication का sign है, और अगर reactant होता होता हो, तो और into, उसका concentration to the power stoichiometry, तो product उपर होगा, reactant नीच होगा, वाई चीज हमने यहाँ पर समझाया, clear point, वैसे ही अगर मैं, इस reaction का KP लिखना चाहूं, तो कोई changes नहीं होगा, सिर्फ concentration की जागा, pressure आजाएंगे, pressure of NH3 हो जाएगा, power stoichiometry, वैसे ही, pressure of N2, power 1 stoichiometry, pressure of H2, power 3 stoichiometry, वैसे ही अगर, mole fraction लिखना हो, तो उसमें भी changes नहीं होंगे, mole fraction NH3, power 2, mole fraction N2, mole fraction H2, power 3, product always उपर रहेगा, reactant नीचे रहेगे, power में stoichiometry चला जाएगा, एक से ज़्यादा product होंगे, तो into करते जाना है, multiply, और reactant में भी अगर, एक से ज़्यादा reactant है, तो into करते जाना है, right, तो यह हो गया, दूसरी reaction का अगर मैं लिखूँ, तो चुकि यह एक तरह से क्या है, heterogeneous है, इसलिए हमने यहाँ पर एक point लिखा, और इस point पर ध्यान देना, अगर homogeneous होगा, that means इस case में सारे, same phase में था, सब gas में है, सब liquid में है, तो in that case, सारे के सारे, equilibrium expression में आपको दिखेंगे, सब को आपको लेना पर एगा, लेकिन अगर heterogeneous है, that means कोई solid में है, कोई liquid में है, कोई gas में है, अगर different phase में है, तो सब से पहले आपको gas को लेना है, अगर उसमें कोई भी एक gas present है, तो सिर्फ y expression में हैगा, बाकी को छोड़ देना है, क्यों हो, क्योंकि liquid या solid पे pressure का कोई effect नहीं होता, जैसे मेरे आत में यह है, इस पे मैं कितना ही pressure लगा लूँ, इसके volume में, या इसमें कुछ भी change नहीं हैगा, तो इसलिए heterogeneous में gas को priority देंगे, अगर हमारी reaction में gas है नहीं, तब हम liquid को priority देंगे, तो जैसे एक example, यह problem number two, एक तरी case है, यह solid है, यह gas है, यह solid है, तो अगर मुझे इस reaction का case ही लिखना होगा, तो product में solid है, नहीं लेंगे, तो नहीं लेंगे, तो उसका concentration कितना हो जागा, fix है one, solid का one ले लेता है, यह liquid का one ले लेता है, तो one, अब product में कोई नहीं है, divided by reactant में, यह solid है, तो इसका भी one, तो नहीं आएगा, यह gas ही आएगा, तो इसलिए concentration of CO2, तो यही मैं कहना चाहरा हूँ, अगर heterogeneous होगा, different phase होंगे, अगर reactant and product के, तो आपके equilibrium expression में, सबसे पहले gas वाला, अगर कोई है, तो वही रहेगा, और कोई नहीं लगा, ध्यान से देखो, solid सब खतम होगा, शिरिफ gas वाला ही, equilibrium expression में देखेगा, अगर by the way, इसमें gas भी नहीं होता, liquid होता, तो फिर liquid वाला सिरिफ आता, राइट, similarly, KP लिखेंगे, तो 1 by pressure of CO2, power 1 क्यों, क्योंकि है, तो इसमें भी वैसा ही लाएगा, और mole fraction के term में लिखना है, तो 1 by mole fraction of CO2, तो यह point एकदम आपको clear होना चाहिए, कोई भी reaction दे दे बेटा, इससे easy कुछ नहीं है, कोई भी reaction दे दे, आपको इकलिए उसका equilibrium expression लिख सकतो, तीनो ही terms में, now equilibrium relation, that means KC, KP, और KX में relation क्या होगा, तो very simple है, मैंने सबसे पहले आपको यह समझाने की कोशिश किया है, कि you know PV is equal to NRT होता है, अगर मैं pressure of A लिखूँ, is equal to क्या हो गया, concentration into RT, तो यह काम आएगा, वैसे ही partial pressure of A is equal to mole fraction of A into total pressure होता है, तो यह सभी जानते हैं, तो मैंने एक reaction लिखा है, write N2 3H2 gives you 2NH3, और यह equilibrium का shine है, तो इसका अगर मैं केसी लिखूँ, तो अभी बताया, concentration of NH3 का square by concentration of N2, concentration of H2 की power 3, यह केसी हो जाएगा, Kp लिखूँँगा, तो pressure of NH3 का square by pressure of N2, pressure of H2 की power 3 हो जाएगा, right, और similarly mole fraction लिखूँँगा, तो क्या हो जाएगा, mole fraction of NH3 का square by mole fraction of N2, into mole fraction of H2 की power 3, now, अगर मैं ध्यान से देखूँ, तो अगर मैं Kp को ऐसे लिख रहा हूँ, तो अगर concentration में, तो यहाँ से convert कर सकता हूँ, pressure is equal to concentration into RT, तो मैंने वही put कर दिया, pressure of NH3 is equal to concentration of NH3 का square, और RT का square, right, और नीचे में भी put कर दिया, तो यहाँ से ध्यान से देखो, तो यह concentration of NH3 का square, concentration of N2, और concentration of H2 की power 3, क्या होगा, actually में, Kc होगया, तो मैंने वह put कर दिया, Kc, और यहाँ से ध्यान से देखो, RT की power उपर में 2 है, नीचे में 3 और 1, 4 हो जाएगा, तो उपर जाएगा, तो minus 2, Kp is equal to, Kc into RT की power minus 2 आ गया, right, तो similarly, Kx का भी ध्यान से देखो, Kx को कैसे लिख सकते हैं, mole fraction of NH3 को क्या लिख सकते हैं, pressure of NH3 by PT, तो उसको मैंने पूट कर दिया, तो यह क्या गया, ध्यान से देखो, Kp into PT की power 2 आ चुका है, Kx is equal to, Kp into PT की power 2, तो यहाँ से आपको क्या समझ मारा है, ध्यान से देखो, important relation क्या है, यह 99% केस में यही उज़ होता है, Kp is equal to, ध्यान से देखो, Kc into RT की power delta NG, क्योंकि यह तो एक fixed reaction के लिए हमने लिया, in general कोई भी reaction हो, तो Kp is equal to Kc into RT की power delta NG, तो ध्यान से देखो, Kp का मतलब क्या है यहाँ पे, कि equilibrium constant in terms of pressure, यह K into P नहीं है, और वैसे ही Kc का मतलब है, equilibrium constant in terms of concentration, यह K into C नहीं है, तो Kp is equal to Kc into RT की power delta NG, यान कैसे रखेंगे, ध्यान से देखो, pressure is equal to concentration into RT, just ऐसे हम relate कर सकते हैं, यहाँ पे देखो, pressure is equal to concentration into RT, कभी confusion हो तो, इसलिए Kp, right, K into P नहीं है, just वो relate क्या है, Kc, right, RT की power delta NG, delta NG कैसे निकालेंगे भी बात करता हूँ, वैसे ही Kp is equal to Kx, that means equilibrium constant in terms of pressure is equal to equilibrium constant in terms of mole fraction into total pressure की power delta NG, now delta NG कैसे निकालेंगे, तो very simple है, जेतने भी product में होंगे, gas वाले stoichiometric coefficient, उसको add कर लेना, minus reactant में, जेतने भी gas वाले stoichiometric coefficient है, उसको add करके minus कर देना है, इसलिए हमने यहाँ पर लिखा है gas, यहाँ पर यह G लगाने का मतलब है, कि gas का लेना, delta N मतलब change in stoichiometry, एक example से समझते हैं, जैसे इस case में ध्यान से देखो, delta NG कैसे निकालेंगा, अगर मुझे delta NG निकानना हो तो, तो यह देखो, कुछ नहीं मेंसन है, तो सब gas है, तो product का लेना है stoichiometry, 2 minus, reactant में यह 3, और यह 1, 4, 2 minus 4 केतना हो गया, minus 2, जिस sign के साथ है, वाई, तो दियान से देखो, इसलिए यह minus 2 हुआ था, जैसे इस reaction में अगर मुझे निकानना हो, तो दियान से देखो, यह solid है, तो इसका कुछ नहीं लेना है, gas है, इसका लेना परेगा, यह gas है, लेना परेगा, यह liquid है, इसका कुछ नहीं लेना है, तो इसका delta NG, अगर आपसे कोई पूछ लिया, तो very simple, पहले product में, तो इसका कुछ नहीं लेना है, तो इसका सिरिफ 2 होगा, product का सब हो गया, add करके, तो उसका minus, उसका reactant का है, तो यह gas है, तो यह 3, यह solid है, नहीं लेना है, तो 2 minus 3 कितना हो गया, minus 1, तो इस type से करना, जो sign के साथ है, वही put कर देना है, power में, similarly मालो, इस case में, अगर मुझे delta NG नहीं करना हो, तो ध्यान से देखो, solid product में, कुछ नहीं लेंगे, तो कुछ नहीं है, इधर product में, तो मतलब 0, right, minus, reactant में जाओ, तो यह solid है नहीं लेंगे, gas का है, और इधर stachometric कितना है, 1, ध्यान रहे stachometric लेना है, तो यह 1, तो यह भी by the way कितना है, minus 1, तो I hope, delta NG लिखने में, आपको कोई problem नहीं होगी, जो भी stachometric product के होंगे, gas वाले उन सब को add कर लेना है, और वैसे ही, जो भी stachometric reactant के होंगे, gas वाले उन सब को add कर लेना है, और product में से reactant को minus कर देना, वो delta NG हो जागा, वो power में चरा देना है, तो KP-KC में relation हो जाएगा, या KP-KX में, इस पे base problem कैसे आते हैं, वो मैं discuss करूँगा, now next, that is very very important, कि अगर A gives you B plus C है, तो इसका equilibrium constant KC कैसे लिखेंगे, concentration of B, concentration of C by concentration of A, कुछ बच्चे गलती क्या करते हैं, यहाँ plus दिखते हैं, तो यहाँ पे भी plus कर देते हैं, बेटा यहाँ पे plus नहीं है, यहाँ पे into का sign है, multiplication का sign है, यह ध्यान लगना, वैसे ही अगर मैं इस reaction को reverse कर दूँँ, तो reverse कर दूँगा, तो यह लिखूँगा, और इस reaction का equilibrium constant को K dash C मानो तो क्या हो जागा, concentration of A by concentration of B into C, तो इन दोनों में क्या relation दिख रहा है, कि जो reaction को आपने reverse किया, तो उसका equilibrium constant, पहले वाले equilibrium constant का क्या हो गया है, inverse हो गया है, तो इसलिए मैंने यह point लिखा है, कभी भी अगर आप reaction को reverse करेंगे, तो उस reaction का equilibrium constant आपको और रेड़ी मालूम है, फिर से निकाननी की ज़रूत नहीं है, क्या करना है, पहले वाली reaction का equilibrium constant उसको inverse कर देना, one by में कर देना, right, point number two यह है, कि अगर a gives you b plus c, तो इसका case है आपको मालूम है, अगर इस reaction में मैंने किसी भी number से multiply कर दिया, two, three, four and so on, या one by two, one by three, किसी भी number से अगर multiply कर दिया, तो फिर क्या होगा, तो ध्यान से देखो मैंने two से multiply किया, तो यह equilibrium expression होगा, और इसमें इसमें क्या relation हो रहा है, कि जो new reaction का equilibrium constant है, वो पुरानी reaction का equilibrium constant का power में हो गया, तो वही मैंने point लिखा है, कि जिस भी number से multiply करेंगे, जिस number से आप multiply करेंगे, वो number power में चला जाएगा, पुराने वाले के power कर देना है, और तीसरा again very very important, कि मानलो मेरे पास यह दो reaction है, जिसका equilibrium constant के 1, k2 आपको given होगा, तो एक तीसरी reaction का equilibrium constant बताना है, तो ध्यान से देखा, अगर मैं इन दोनों reaction को add कर दूँ, तो B से B, C से C cancel हो जाएगे, तो A gives you P हो जाएगा, right, always equal sign इसको मानना है, अपोजी side में cancel होते हैं, यह ध्यान रखना, तो अगर आपने reaction को add क्या है, तो equilibrium constant जो जाएगा, वो multiply हो जाएगा, यह ध्यान रखना, और आप यह चेक कर सकतो, तो इसलिए हमने यहाँ पर यह लिखा है, कि add करेंगे, तो यहाँ पर multiply करना है, तो इस तीनों पर बेस बहुत सारे question आते हैं, आपको कुछ भी नहीं करना है, ध्यान से देख लीजिए, question number one में, यह reaction given आपको, kp आपको given है, at 27 degree Celsius, और 180M pressure, तो kc बताना है, तो सबसे पहले आपको मालूम है, kp kc का relation, kp is equal to kc into, rt की power, delta NG हो जाएगा, और delta NG अगर इसका ध्यान से देखो, तो हम निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा, यह one है, minus यह one, तो वो तो खता हो जाएगा, सिरिफ बचेगा, minus half, यहाँ पर जो problem होती है, कि temperature को always calumne put करना है, और calumne put करना है, तो यह 300 Kelvin होगा, और r की value, चुकि pressure आपका ATM में है, volume, liter में होगा, क्योंकि concentration की बात करें, तो moles per unit volume, liter में लेते हैं, तो इसलिए r की value, 0.08 लेना, that is approximately 1 by 12, तो यहाँ पर put कर दिजए, kp आपको given है, 2 into 10 की power 12, kc निकालना है, r की value, 1 by 12, temperature आपका 300 है, और इसकी power minus half है, तो यहाँ से हमें kc आजाएगा, यह नीचे में रहागा, तो इधर चला जाएगा, तो क्या आजाएगा, 2 into, इसको cancel करोगे, तो 25, 25 का रूठ हो गया, 5, तो 2 into 5, into 10 की power 12, तो यह कितना हो जाएगा, 10 की power 13, तो यह answer हो जाएगे, यहाँ पर ध्यान से देखो, delta NG 2 की negative है, इसलिए हमारा kc क्या होगा, बड़ा होगा kp से, और वो ध्यान से देखो, तो आया भी है, क्योंकि kc 10 की power 13 है, जब कि यह 2 into 10 की power 12 है, तो इस type के question पूछे जाते हैं, question number 2 में, यह सब reaction दे दिया है, k1, k2, k3 दे दिया है, और आपसे इस reaction का equilibrium constant 2 चा जा रहा है, तो ध्यान से देखो, हमें क्या चाहिए, और किस side चाहिए, N O right side में चाहिए, वो इधर ही है, H2 O right side में चाहिए, बट इसका coefficient 3 है, यहाँ पर 1 ही है, तो इसको 3 से multiply करना परेगा आपको, तो यह 3 से multiply होगा, तो यह power में हो जाएंगे, तो यह कितना हो जाएगा, 1 into 10 की power minus 39, यह दियान रखना है, NH 3 मुझे left side में चाहिए, जबकि इधर right side में, तो इस reaction को reverse करना परेगा, तो यह कितना हो जाएगा, आपका reverse करेंगे, तो 1 by 4 into 10 की power 5, यह हो जाएगा, चुक्कि इन सबको add कर रहे हैं, तो क्य क्या हो जाएगा, सबका multiplication, तो 1 by 4 into 10 की power 5, राइट, इन 2, यह k2 आपका 1.6 into 10 की power 12, और इन 2, यह 10 की power minus 39, राइट, तो यह 5 और उपर चला जाएगा, 32 और यह 10 इसका नीचे, और यह 4 से 4 for the 16, तो यह answer केतना आजाएगा, आपका ध्यान से देखो, तो इसरी 4 बचेगा, into 10 की power में, माइनस में, आपका हो जाएगा 33, तो यह answer विल भी, 4 into 10 की power minus 33, question number 3 में, इस टाइप से reaction दे दिया आपको, kp 4 है, तो pressure of O2 बताना है, तो ध्यान से देखो, यह solid है, यह solid है, यह gas है, तो kp क्या लिखेंगे हम, ध्यान से देखो, तो pressure of O2 की power half only, तो अगर मैं दोनों साइट square कर दूं, तो क्या हो जाएगा, kp का square is equal to pressure of O2, और यही हमें निकारना था, kp given थाप को 4, तो pressure of O2 कीतना हो जाएगा, 4 का square that is 16, तो इस step से भी question पूछे जा सकते हैं, right, similarly question number 4 में, अगर इस reaction का kc given है, तो इस reaction का, तो ध्यान से देखो, इस reaction को reverse किया गया है, और half से multiply किया गया है, तो reverse किया गया है, तो 1 by 64 और half से multiply किया तो, power half, तो यह कितना जाएगा, 1 by 8, इस step से आपको quickly करना है, इस question में ध्यान से देखो, यह solid है, यह gas है, यह solid है, यह gas है, तो पूछा जा रहा है relation, तो ध्यान से देखो, तो मैं अगर डेल्टा NG निकालूं, तो डेल्टा NG कितना हो जाएगा, सिरिफ इदर एक ही gas है, right, stagmetry 1, minus, इदर में यह gas है, और stagmetry 3 by 2, तो यह कितना गया, minus में half, चुकि डेल्टा NG negative है, इसलिए के सी बढ़ा होगा, के पी से, क्योंकि KP इगर टू KC इसलिए के बढ़ा होगा, इस टाप के बहुत सारे प्रावलम पूछे जाएगे, simple सा point है, अगर डेल्टा NG 0 है, तो KP के सी के बरावर है, डेल्टा NG अगर positive है, और डेल्टा NG अगर negative है, तो kp छोटा होगा kc से, इस पर बेस बहुत सारे problem बहुत easy होते हैं, पूछे गए हैं जाते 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 ग्यान की बात, और that is very important, ध्यान से समझना चाहे वो equilibrium constant, concentration के term o kc, या pressure के term o kp, या more fraction के term o kx ये तीनों चीज तभी change हो सकती है, जब आप temperature change करेंगे या फिर reaction को ही change कर दिये, that means stoichiometry change कर दिये, तभी ये change होंगे भगवान ने इसको वर्दान दे रखा है, तभी change होना जब temperature change किया जाए या फिर stoichiometry को change किया जाए, otherwise नहीं change होगा, जैसे for example, माल लिजे ये एक reaction है इस reaction का एकिरम constant माल लिजे 10 है, तो अगर मैं इस reaction को माल लेता हूँ कि मैं 300 Kelvin पर करा रहा था, तो 10 है, अब माल लो मैंने temperature को change कर दिया 300 के लावा कोई और temperature है, तो फिर temperature change करेंगे, तो अब केसी आपका 10 नहीं रहेगा केसी change हो जाएगा, या KP या KX वो change हो जाएगा, वैसे stoichiometry change किया तो जैसे इस reaction को इस form में लिख दिया तो, अब stoichiometry change होगे, क्योंकि यहाँ 1 था, यहाँ 1 था, यहाँ 3 बाइट हो गया, यहाँ 1 हो गया stoichiometry change किया, तो again आप केसी आपका 10 नहीं रहेगा, change हो गया होगा, और वो क्या होगा, मैं आपको बता रखाऊँ, but the thing is कि अगर मैंने pressure change कर दिया, किसी भी reactant या product का, right, या volume change कर दिया, container का, या फिर concentration change कर दे रहा हो, या mass change कर दिया, किसी भी reactant product का, यह सब कुछ भी change कर लो right, catalyst आपने add कर दिया, कुछ भी कर लो, कोई फर्क नहीं परने वाला है, इन सब case में case 10 ही रहेगा, तो इस point को clearly समझना, कि आपका यह वाला part तभी change होगा, जब temperature change करोगे, या stoichiometry change करोगे, otherwise कुछ भी कर लो, वही रहने वाला है, तो यह point बहुत important Hello everyone, कसका आए, आज की इस video lecture में मैं आपको जो tricks and concept देऊंगा, उस tricks या concept से आप direction of equilibrium पर आने वाले किसी भी question को बहुत easily कर लोगे and correctly भी, तो ध्यान से देखो, मैंने एक in general reaction लिया, 2a plus b gives you c plus d, right, तो क्या-क्या condition हो सकती है, उसको मैंने बहुत अच्छे से list out किया, ध्यान से देखो, कि अगर सिरिफ आपको question पढ़ने के बाद पता लगा कि सिरिफ reactant के बारे में information है, that means a और b के बारे में इस case में अगर आपको information given है, उसका mass या moles या pressure, कुछ भी या concentration given है, तो in that case reaction always forward में जाएगी, क्योंकि product है नहीं, तो reaction आगे की तिरफ जाएगी, similarly, सिरिफ product के बारे में information given है, question को पढ़ने के बाद आपको पता लगा, तो definitely उस case में reaction back में जाएगी, that means c और d के बारे में information given है, a और b के बारे में given ही नहीं, तो इसका अंतलब reaction back में जाएगी, right, और एक case क्या हो सकता है, कि सभी के बारे में information given है, a, b, c, d, सब के बारे में information given है, तो in that case आपको equilibrium constant जरूर गिवन होगा क्योंकि उसी से हमें compare करना है उसको ideal person मानना है राइट जैसे यहां पर A का 5 है B का 1 by 5 है concentration C का 4 है D का 4 है ऐसा कुछ दिया आपको तो आप क्या करेंगे पहले reaction quotient Q निकालेंगे that is very similar to equilibrium expression वो equilibrium expression जैसा ही है only thing is कि यह किसी भी concentration पर पूट कर सकते हैं और के equilibrium वाला सिर्फ equilibrium concentration को पूट करना होता है तो concentration of D power 1 C power 1 A power 2 B power 1 equilibrium expression वैसा ही रहेगा शिरिफ आप यह value जो given होंगी सबका वो पूट कर देंगे तो यह आला 3.2 क्या असपास इस value को compare करना आपको equilibrium constant की value से चुकि यह value less है कम है तो अभी यहां तक पहुचने के लिए reaction को आगे जाना परेगा तो इसलिए वैसे ही ध्यान में रखना है अगर Q आपका equilibrium से कम हो गया है तो अभी आगे जाना है तो reaction forward में जागी अगर मानलो by the way ज़्यादा आ जाता तो reaction को back माना परेगा और अगर equally आ जाता तो equilibrium पर होता तो यह very simple है आपको इस तरीके सम्मालना है कि यह point है that is equilibrium तो अगर Q आपका इधर इसके पीछे ही रह गया तो अभी और आगे जाएगा तो forward अगर Q आगे निकल गया है तो back में आएगा तो backward और अगर Q यहीं पर है तो equilibrium पर राइट very simple है यह तो यह 3 cases हो सकते हैं राइट दूसरा cases क्यासा हो सकता है कि reaction आपके और रेड़ी equilibrium पर थी उसके बाद आपने कुछ एड़ किया या कुछ subtract किया है तो वह कंडिशन में हम बात कर रहे हैं पहला कि अगर reaction हमारा equilibrium पर था अब हम concentration में change कर रहे हैं मोल्म को चिंज नहीं कर करके वालॉम constant रख रहे हैं मोल्म को chance कर रहे है या मास को change कर रहे हैं तो अगर आप concentration को चेंज करोगे इस तरीके से तो उस case में रफी सर का एक ही point धान रखना है जिस side concentration कम हो रहा होगा उसी side reaction shift होगी for example अगर आपने concentration D का बरहा दिया तो इस side में product side में ज़्यादा हो रहा है तो reaction कहा जाएगी backward में क्योंकि set कम हो रहा है मालों इधर हमने B का ज़्यादा कर दिया तो reactant में ज़्यादा हो रहा है तो reaction कि इधर आ जाएगी forward में जिस side ज़्यादा हो रहा है उसके opposite side में इसलिए हमने ऐसा लिखा जिस side कम होगा उसी side reaction को करना है एक और example पर समझाओ अगर मैंने D का concentration कम कर दिया तो इध आद में दोनों सेम रहेगा क्योंकि आपको मालूम है इक्रियम कॉंस्टेंट तभी चेंज होगा जब हम temperature चेंज करेंगे किलियर पॉइंट पॉइंट नमबर टू कि अगर प्रेशर या वालूम चेंज करें तो क्या होगा तो दोनों को मैंने एक साथ इसलिए लिए है कि अगर बढ़ाओगे तो वालूम कम होगा राइट और वाइस वर्सा तो मैं pressure का condition समझा दे रहा हूं उसके according हम सब कर लेंगे तो अगर pressure बढ़ाएंगे तो उस side reaction को ले जाना है जिस side stoichiometric coefficient कम हो रहा है और कौन सा गैस वाला सिरिफ लेना है सिरिफ गैस वाला consider करना है तो आ अगें equilibrium constant पर कोई फर्क नहीं परेगा क्योंकि अभी हमने temperature चेंड नहीं किया तो वह पहले जो था बाद में भी वही रहेगा यहां पर अगें एक example से समझते हैं तो यहां पर pressure increase करने से क्या मतलब है कि पहले अगर reaction 180 हो रहे थी तो आपने two atom कर दिया three atom and so on right तो pressure अगर अगर कोई solid होता liquid होता तो उसको नहीं लेते तो अगर सब गयसा है तो इसका stoichiometry one और इसका भी one तो total इस side केतना हो गया two और इस side count करो two है और इधर one तो total केतना है three यह point का मतलब है right लिख लेंगे pressure बढ़ाने पर उस side जाएगा जिधर stoichiometry कम इधर three है इधर two है तो किस side कम है इस side तो reaction को इस side ले जाना है इस side मतलब forward हो गया right ऐसे आपको करना है तो एक ही point जाना को pressure increase कराने पर उधर ले जाना जिधर stoichiometry कम that means volume decrease करने पर भी उधर ले जाना जिधर stoichiometry कम and अगर pressure कम करते तो उधर ले जाते जिधर stoichiometry ज्यादा इसका just ultra कर देना है तो इस point को ध् product से react ना करें वो सब inert gas की category माएंगी तो inert gas को add करने के दो तरीके constant volume पर आड़ करोगे तो कुछ भी चेंड नहीं होगा no change no effect और equilibrium constant तो वैसे भी चेंड नहीं होना लगा कोई कमने temperature चेंज नहीं किया है बट अगर constant pressure पर अगर आप add कर तो inert gas तो in that case reaction की direction change होगी और किस side जाएंगी जिस side stoichiometry जादा हो again stoichiometry कौन से लेना gas का तो ध्यान दे यहाँ पर pressure को बरहाने पर उधर जारा जिदर stoichiometry कम लेकिन inert gas के case में अगर आप constant pressure पर inert gas add करो तो फिर उधर जाएगा जिदर stoichiometry जादा हो जैसे इस case मा अगर मैं inert gas side करों तो stoichiometry इस direction में जादा हो रहा है इधर 2 है इधर 3 तो reaction कहाँ चली जाएंगी backward में तो यह पांधिया रखना है इकलियों constant पर कोई चीन नहीं होगा वैसे ही अगर मैं catalyst stat करों तो catalyst stat करने से कोई भी effect नहीं होता है equilibrium पर राइट क्यों क्योंकि जिस rate से reaction forward में बरती है उस से backward में इसलिए no effect इकलियों constant पर भी कोई effect नहीं तो change क्या होता है just जो reaction के completion का time है पहले अगर 10 मिनट में reaction complete होती हो रही थी तब वो हो सकता कि 5 मिनट में हो अगर positive catalyst है तो यार negative है तो हो सकता है वो 15 मिनट में हो that means time बढ़ जाएगा बट कोई effect नहीं आएगा तो इस पांट को अच्छे समझ जाना catalyst में no effect है inert gas में constant pressure pat करेंगे तो उधर ले जाना जिदर स्टाकोमेटरी ज्यादा हो रहा हो स्टाकोमेटरी कौन सा count करना है only gas का constant volume पे को effect नहीं pressure direct या volume change करेंगे तो pressure increase करा हो या volume decrease करा हो उधर ले जाना जिदर स्टाकोमेटरी कम और concentration के case में जिस reaction जाएगी इन सारे case में अगर आप ध्यान से देखो तो equilibrium constant को change नहीं करना है क्योंकि अभी तक हमने temperature change नहीं किया है अब हम बात करते हैं जब temperature change करेंगे तो direction क्या होगा और equilibrium constant क्यासे change हो गाँगा now effect of temperature में आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा reaction आपकी कैसी है इंडो thermic है या फिर exothermic है इंडो thermic reaction है यह कैसे पैचानेंगे कि A plus B और reactant side में plus heat लिखा होगा तो that means यह इंडो thermic है क्योंकि heat ले रहा है या फिर इसी reaction को ऐसे भी ले सकता है A plus B gives you C plus D minus heat तो इसका उतलब इसको इधर ले जाएंगे तो वही हो जाएगा plus heat तो ऐसे भी दे सकता है या फिर reaction दे करके उसके बोल दे कि delta H positive है इसका positive में कोई value दे दे मालो 40 kJ per mole ऐसा प्लस में value given है तो यह सब बता रहा है कि reaction इंडो thermic है या फिर graph से भी पहचान सकते हैं आप क्योंकि जो delta H होता है वह energy of product minus energy of reactant होता है यह positive का हो सकता है जब energy of product ज्यादा हो that means product यहाँ पर unstable होगा यह वाले case में क्योंकि यहाँ पर product की energy ज्यादा है reactant की कम है तो यह जो difference है यह positive आएगा तो इस type से आपको पहचान वा सकता है now the question is कि चुकि इंडो thermic है heat required है तो अगर आप temperature दो गए heat दो तो अब इसे बात है अगर किसी को किसी चीज़ की requirement है और वो देर हो तो support करो आगे जाएगा तो इसलिए reaction forward में जाएगी और यह वो case है जहाँ पर equilibrium constant भी change होगा और बढ़ जाएगा पहले वाले से ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि temperature हमने change किया है similarly अगर exothermik है तो very simple कैसे पैचानेंगे a plus b gives you c plus d product side में heat plus में होगा या reactant side में heat minus करके लिखा होगा या फिर delta h negative होगे like minus में 40 kJ ऐसा करके लिखा हो right या फिर energy of product जो होगा वो कम होगा energy of reactant से that means energy of reactant जा दे होंगे तो यहां से देख सकतो always product minus reactant तो यह difference negative हो जाएगे तो यह सब से आप पैचान सकतो कि exothermik है चुकि heat इसको चाहिए ने heat release हो रहा है right यहाँ पे heat release हो रहे है यहाँ पे heat gain हो रहे है ऐसा भी अब समाझ सकतो तो temperature बढ़ाएंगे तो equilibrium constant क्या हो जाएगा कम हो जाएगा क्योंकि इसको heat की requirement थी नहीं temperature की थी नहीं आप दे रो तो equilibrium constant k2 क्या होगा तो इस relation से निकाल सकते हैं log of k2 by k1 is equal to delta h वो आपको enthalpy given होगा 2.303 क्यों लिया क्योंकि log with base 10 में यह r gas constant है 1 upon t1 minus 1 upon t2 तो इसे हम निकाल सकते हैं नाव हम अब इस पे based application की बात करते हैं नाव application मानलो इस टाप से एक reaction given थी effect of addition of helium gas तो यहां से क्या समझवाया helium क्या हो गया inert gas हो गया ना तो यह reactants से रेक करेंगे नहीं product से तो helium gas किस condition में at constant volume पे तो आपको बता रखा हूँ no effect add constant pressure पे अगर add करेंगे तो effect होगा और उधर जाएगा जिधर stachometry जादा हो तो पहले द्यान से देखो कुछ नहीं mention है तो मतलग सब gas है इधर stachometry 1 और 1 तो total इधर 2 हो गया और इधर 1 ही है तो constant pressure पे add करेंगे से उधर जाएगा जिधर stachometry बर रहा हो तो देख लो इधर की तरह बर रहा है क्योंकि इधर 1 इधर 2 तो reaction किदर चली जाएगी forward में equilibrium constant पे कोई फर्ग परेगा नहीं equilibrium constant अभी भी वही रहेगा वो तभी change होगा जब temperature change होगा similarly question number 2 में इस type से reaction दे सकता है delta H इसका negative है आपको different condition given है number of factor which increase yield of SO3 SO3 बढ़ाने का उतलब क्या हो गया reaction को forward में लाना है क्योंकि SO3 किदर है product side में reaction को forward direction में लाना है उसी को बोनने का नया थरीका अब यह cases को तो temperature increase कराएंगे तो चुकि यहाँ पे यह delta H negative है exothermic है तो temperature increase करने पे तो नहीं होगा decrease करने पे होता है right similarly pressure increase करने पे उधर जाएगा जिदर स्टाकोमेट्री कम हो रहा हो यहाँ ध्यान से देखो स्टाकोमेट्री 2 और इधर 1 टोटल इधर 3 है इधर 2 राइट सब गैस में क्योंकि कुछ मेंसन नहीं है तो pressure increase करने पे उधर जाएगा जिदर स्टाकोमेट्री कम हो रहा है इधर 3 है इधर 2 तो अभी इसे बात है सब्सक्राइब करने पे उधर जाएगा जिदर इस टाकोमेट्री बढ़ रहा हो तो इसलिए कितने हो सकते हैं टोटल 3 तो इसका एंसर इंटीजर टाइप में कितना हो जाएगा कि in which case increase in volume of container will favor the formation of product formation of product मतलब reaction को forward में जाना है और volume आप क्या कर रहा हो increase तो अभी बताया volume increase करना मतलब क्या हो गया pressure को आपको decrease करना परेगा हमने volume पे कोई केसी ने लिया direct pressure पे लिया था pressure decrease करें प्रेशर decrease करेंगे तो किदर जाएगा जिदर het arguometry increase हो रहा हो क्यों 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 क्योंकि pressure increase करने पर जा रहा था जिदर емон immortal regionesten हो रहा हो तो यह लुँड़ा किये तो यह लुटा हो जागा राई तो आप es你好 tree check करो gas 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 और है unifuid है तो यह नहल Would heaven ह्यआ लैना इदर total 4 हो गया इदर 4 और फाइब नाइन है राइट तो किदर जागा जिदर इस टाकोमेटर इंक्रीज हो रहा हो तो इस साइड आएगा राइट इस केस में बट हमें फॉर्वर्ड मिले जाना क्योंकि फॉर्मेशन प्रोडक्स चाहिए तो यह उप्शन नहीं होगा इस केस में चेक करो यह गैस है यह गैस है यह गैस है यह 2 और इधर 1 टोटल इधर 3 है इधर 2 तो 2 से 3 राइट इस टाकोमेटर इस डिरेक्शन में इंक्रीज हो रही है यह हो जागा हमारा ओप्शन राइट इधर केस में देखो इधर 2 है इधर 3 है राइट तो इधर की तरफ इंक्रीज हो रहा है तो यह नहीं होगा क्योंकि reaction बैक मैंगी और इस case में ध्यान से देखो solid है solid है और गैस है तो इधर कुछ भी नहीं है तो 0 और इधर 1 है तो इधर की तरफ increase हो रहा है तो यह भी हमारा option हो सकता है क्योंकि इस टॉक्मेट की वह रहे इस type के question को आप कैसे करेंगे तो उसके लिए very simple है जो day to day life में आप देखते भी अपनी हाखों से वही concept लगाना है कि वी नो के जब मैं solid को heat करूँगा तो liquid में जाएगा right तो solid से liquid की तरफ जाएगा always जब temperature increase कराएगे तो और liquid को increase करेंगे तो उधर ले जाना जिधर density increase हो रहा हूँ यह है trick का point इसको apply कैसे करेंगे ध्यान से देखो अगर water liquid से water gas यह आपको clear में अगर मैं temperature increase कराऊं तो आपको clear है temperature increase कराऊंगा तो liquid gas में जाएगा तो reaction कहाँ चली जाएगी forward में आपको forward direction बताना है pressure increase कराऊंगे तो तो भी बता है जिधर density increase हो रहा है इधर gas है इधर liquid है liquid की density जाएगी तो reaction किधर चली जाएगी backward में राइट क्योंकि आपको वो उस side में simple एक point का ध्यान रखना है कि water liquid और water solid में exception है liquid का density जाएदा होता solid से again इसको practically fill कर सकतो आप पानी में जब ice को रखता हो तो वो float करने लगता है इसका मतलब वो कम denser है तो यहाँ पे दुनिया का एक पहला exception यह है कि water liquid की density जाएदा है water solid से इसलिए यह पांट को ध्यान में रखना है यहाँ पे आपको गलती होने के chances है otherwise जतनी भी cases है solid ज़्यादा होगा denser than liquid अब इससी बात है right तो इसमें best problem एक और मैंने यहाँ लिया है कैसे पूछा जाएगा water liquid से water solid यह equilibrium में अगर है तो temperature increase कराएगे तो we know temperature increase कराऊगे तो solid किसमें convert होगा liquid में तो solid liquid में मतलब इधर जा रहा है तो reaction क्या हो जाएगा backward कुछ भी आपको नहीं करना बेटर but pressure increase कराएगे तो किदर जिदर density increase हो रहा है चुकि water solid से ज़्यादा density है water liquid की तो यह भी इधर की तरफ आ रहा है तो इस case में भी reaction कहाँ चले जाएगी backward में लेकिन वहीं पर अगर मैं यह condition लूँ same bromine liquid से bromine solid temperature increase कराएगे तो solid liquid में convert होगा तो यहाँ पर भी reaction आपका backward में आएगा बट pressure increase कराएगे तो जिदर density ज़्यादा होगा यहाँ पर solid की density ज़्यादा होगा तो इस side जाणा पर रहा है तो reaction कहाँ चले जाएगी forward में तो यहीं पर आपको बस दिक्कत हो सकता है उसका ध्यान रखना Hello everyone, कसका आए आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे calculation of equilibrium value के बारे में that means question में अगर equilibrium पे किसी reactant या product का concentration क्या होगा moles क्या होगा या pressure क्या होगे या equilibrium constant की value क्या होगी इस type के को भी problem आएंगे तो उस problem को आप हमारे tricks and concepts से बहुत easily कर लेंगे and correctly भी तो सबसे पहले हमने दो category में divide किया है इस type के question कैसे आ सकते हैं एक वो जहां पे already आपको value equilibrium पे given होगी तो in that case हमारा काम बहुत easy हो गया direct आपको equilibrium के expression में put कर देना है जैसे for example मालो यह reaction है right और आपको equilibrium पे N2 का concentration given है H2 का given है NH3 का सब का given है यह कैसे पता लगेगा question को परोगे उसमें clearly mention होगा at equilibrium concentration of N2 H2 NH3 are this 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 तो आपको केसी का expression लिखना सिखा दिया है वो value के इसमें put कर देना है आपको वो आ जाएगा अगर KP पूछा तो आप expression लिखना सिख गया हो तो pressure आपको given होगा equilibrium पे वो put कर देंगे तो इसलिए इसमें तो ज़्यादा effort डाननिक जोतनी है यह directly आप कर लोगे बस question को carefully read करना है problem कहां पर आगी जब आपको value at equilibrium नहीं given हो तो उसमें further हमने दो condition बनाया है तो सबसे पहला point उसमें यह है कि अगर equilibrium पे value नहीं given है तो आपको पहले find out करना पड़ेगा equilibrium पे value को हर एक reactant and product का R and P मतलब every reactant and product का equilibrium पे क्या value है moles का या concentration का या pressure का वो आपको पहले निकानना पड़ेगा कैसे निकालेंगे तो simple treat है उसके लिए यह मैंने एक reaction लिया है अगर हो सकता है कि आपको A के moles given है और B के moles given है आपको reactant का moles given है product का question में नहीं मेंसा है मतलब क्या हो गया 00 इस type के बहुत सारे question आपको मिलेंगे reactant के बारे में information given है initially product के बारे में नहीं given है तो 00 और ध्यान रहे यह moles है आपको एक step करने आना चाहिए यही सबसे ज़्यादा important है और यही trick का point है कि equilibrium पे आप इस type से लिख देंगे और कैसे लिखेंगे very simple जो भी moles given है आपको reactant या product के उसके according पहले पता करे reaction किस direction में जाएगी चुकि यहाँ पे शरीफ reactant है तो reaction forward में जाएगी अगर मालो product के given होते तो reaction backward में आती direction पहले पता करना है चुकि अभी यह forward में जाएगी तो reactant कम होंगे product बनेंगे तो इसलिए हमने reactant के a moles में से x mole minus क्या है लेकिन उसके आगे 2 क्यों लगया है जो stoichiometry होगा उसको multiply कर देना उसके साथ trick का एक point है तो a minus 2x यहाँ पे stoichiometry 1 था तो इसलिए b minus x reactant है तो minus क्या product है तो बनेंगे coefficient क्या 3 तो इसलिए 3 times of x x मनना है कि react हुआ और जो जो stoichiometry होगी वो multiply करते हो चलना है यहाँ पे stoichiometry 1 है तो सिर्फ क्या हो जागा x यह जो आपने लिखा यह कहां पे लिखा है equilibrium पे यह आपको एक बार लिखने आना चाहिए यह आपको लिख लेना है अब इसमें unknown कौन होगया x क्योंकि a b तो आपको given होगा x कैसे निकालेंगे उसके लिए कुछ न कुछ information given होगा कैसे total moles at equilibrium is this तो आपको क्या करना है इन सब को जोड लेना उसको equate कर देना उस value से तो नोना जागा यहाँ फिर दे सकता है कि k equilibrium की value यह है तो आपको expression लिखने आ गया उसको put करका unknown आ जागा यहाँ फिर relation दे देगा कि a का moles और d का moles जो एक्रिम पे same है या two times है इस type का तो वहाँ से निकाल सकते हैं या एतना percent reactant react हुआ है या product found हुआ है तो कहने का simple सा मतलब है कि यह unknown निकालने के लिए question में कुछ न कुछ information given होगा जिससे आप x निकाल देंगे तो main point is कि यह आपको लिखना चाहिए और very simple है जो moles है minus आपको stoichiometric according x कर देना है तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं दूसरा क्या हो सकता है कि आपको हर एक reactant and product का moles given हो जैसे कि इस case में सब का given आपको अब आपको equilibrium पर कैसे लिखना है अगर suppose करो कि यह question given है तो तो सबसे पहले आगे आपको पता करना पड़ेगा कि reaction की direction किदर है direction को और मैं full idea दे रखाऊ चुकि सब के आपको given है concentration या moles तो आप क्या करेंगे Q निकाल लेंगे और Q को के कुर्म से compare करते है उसके according देखते है reaction forward में जाएगी या backward में तो direction के बार मैं आपको clear है मैं अभी इस question में suppose कर रहा हूँ कि reaction back में जा रही है तो back में जा रही है तो यह धिरी-धिरे कम होंगे यह react होंगे और यह formed होंगे तो इसलिए इधर से minus करना परेगा तो D में से मैंने X किया वैसे ही बिल्कुल और X क्यों क्योंकि stoichiometry 1 है फिर C में से 3X करना परेगा 3 क्यों क्यों क्योंकि stoichiometry 3 है very simple कुछ नहीं करना होते है B में आपको B था और X क्यों क्योंकि formed होंगे और 1 है इसका stoichiometry यहां पर और A में 2X क्यों क्योंकि stoichiometry 2 है तो very simple है यह आपको लिखना आना चाहिए यही trick का point है और very simple है एक बार reaction की direction पता लग गई आपको तो उसके according reactant में minus कर दो and product में plus और केतना करना है तो X करते हुए चले जाना और जो stoichiometry हो उसको multiply करते हुए चले जाना तो यहां तक आप लिखनेंगे अगेन यह cream की value आगई अब अगेन इसको निकालने के लिए कुछ ना कुछ information given होगा now इस type की reaction का case आप कैसे लिखेंगे तो very simple है उसके लिए tricks ध्यान से देखो आपको क्या करना always moles के term में लिख लेना उसका तो ध्यान से देखो केसी क्या होता always product by reactant तो moles of product d minus x power 1 moles of product again c का तो c minus 3x power 3 stagometry divided by b का b plus x और a का a plus 2x power 2 power 2 करना नहीं भोलेंगे तो यह moles के term में always आपको लिख लेना है क्योंकि बच्चे यहाँ पर confuse रहते हैं always moles के term में लिख करके अब अगर case है तो concentration होगा तो moles by volume क्या होता है concentration तो इसलिए 1 by volume की power delta ng और delta ng आपको निकारना बता रखाऊ जैसे इस reaction में अगर मैं delta ng की बात करूँ तो अभी कुछ नहीं मिंसन है तो सब gas है तो product में 1 और 3 4 हो गया minus reactant में 1 और 2 3 हो गया तो आपको कितना जागा 1 delta ng कैसे निकालते हैं तो उसके लिए formula को बता रखाऊ stoichiometric coefficient लेना है product का कौन सा वाला सिर्फ gas वाला यह दियान रखना है सबको add कर लेना है वैसे ही reactant में जितने भी gas वाले उन सबको add कर लेना है और product में से reactant को minus कर देना है तो delta ng आ जागा तो always चाहे मुझे kc लिखना हो या फिर kp लिखना हो तो भी वही करना है kp भी लिखना हो तो moles के term में लिख लेना ये पूरी value को मैंने z मान लिया right moles के term में इसलिए यहाँ पर ये चीज़े as it ही जा जाएंगे always moles के term में लिखना है और चुकि pressure क्या होता है mole by total moles से mole fraction into total pressure इसलिए p by nt p total pressure है ध्यान दे और nt भी total moles से key power whole power delta ng तो always kp भी लिखेंगे तो हम direct moles के term में लिख करके p by nt की power delta ng कर देंगे वैसे mole fraction के term में भी लिखना हो तो भी वही सेम काम moles के term में लिख करके आगे का value और चुकि mole fraction क्या होता है given moles by total moles तो इसलिए total moles 1 by nt की power delta ng तो ये बहुत important trick है चाहिए कैसी लिखना हो kp या kx moles के term में लिखेंगे moles के term में कैसे लिखेंगे वो समझा दिया उसको लिखने के बाद आप ये value को adjust कर देंगे delta ng कैसे निकालेंगे वो बता दिया तो यहां से एक point का निकल कर रहा है कि अगर suppose करो किसी reaction का delta ng 0 है तो delta ng 0 तो उसरे case में kp, kc, kx सब equal हो जाएंगे इसलिए हो सकता है confuse करने के लिए वो आपको concentration का information दे और kp पूछे तो बच्चे फिर pressure में convert करने लगते हैं वहां पे कुछ करने की जोतनी बेटा चाहे kp निकालो, kc निकालो, kx निकालो सब एक ही रहागा delta ng 0 है तो इसलिए तो और चुकि delta ng 0 है तो volume का भी effect नहीं परेगा यहाँ पे, तो only moles में आप solve कर सकते हैं that means, इस step से आप moles में निकाल कर गए, direct moles में solve कर दें volume से divide करने की जोतनी है क्योंकि cancel out हो जाएंगे अगर delta ng greater है तो क्या होगा केसी से, तो इससे आपको answer का एक idea होगा, तो I hope यह मेरा पूरा point के लिए रहोगा हम इस से बेस application लेकर के भी आपको समझाएंगे, again I am telling very simple, moles के term में सबको लिख लेना है, चाहे वो KC पूछे, KP पूछे, KX moles के term में लिख करके, C पूछा है तो 1 by V की power delta NG, P पूछा है, pressure के term में तो total pressure by total moles की power delta NG multiply कर देना है, mole fraction में तो 1 by total moles की power delta NG, और यह कैसे लिखना है तो यह आपको clearly बता दियो Question number 1 में 2SO2 plus O2 gives you 2SO3 और equilibrium पे सबका partial pressure आपको given है, तो KP पूछा गया तो ऐसे question दे करके, बच्चे बहुत कुछ हो जाते हैं, लेकिन उनसे गल्ती हुजाती है वो क्या? वो ध्यान नहीं देते हैं, यह kilo Pascal में, यह kilo Pascal में, बट यह Pascal में, तो इसलिए ध्यान से इसको पहले kilo Pascal में convert कर लो तो कितना हो जागा? 0.53 kilo Pascal kilo Pascal में क्यों? क्योंकि value छोटी रहेगी, तो calculation easy रहेगा और KP पूछा है, तो very simple, KP इसकल्ट क्या हो जागा? pressure of SO3 का square, right, नीचे में pressure of SO2 का square pressure of O2, अब यह value put करो तो यह 43 into 43 होगा, नीचे में 45 into 45 होगा, और यह 0.53, अब calculation में time नहीं लेना, आपको मालूम है यह prox में 1 होता, right बट यह value big है, तो यह 0.9 के असपास ले लेंगे, यह 0.9 के असपास, और यह 0.53 को अगर 0.5 लो, तो यह कितना हो जाएगा? उपर में 2 हो जाएगा, right, तो अब दियान से देखो तो 2 into 9 9 into 9, और इसका decimal हटाएंगे, तो 10 की पार माइनस 2, इसलिए sum में 10 की पार माइनस 2 है, तो सिर्फ हमें आगे की value से मतलब था, तो दियान से देखो यह 99 the 81, 81 to the right, 162 और we know कि इसके आसपास एक ही है यह, right यह दोनों तो possible नहीं थे, यह 2 से ज़्यादा हो गया, और यह 1.5 से भी कम हो चुका है, इसलिए यह नहीं हो सकता, तो option A होंगी तो इस टाप के problem, दूसरा इस टाप से भी पुछा सकता है, यह reaction है again, केसी इसका दे दिया है equilibrium पे इन दोनों का concentration same है, तो mores of O2 बताना है, तो again, equilibrium पे value दे दिया है, तो केसी का expression लिख दो, concentration of SO3 का square by concentration of SO2 का square, concentration of O2 कभी-कभी simple way में सोचने से हो जाते हैं कुछ बच्चे इसको X मान के करने लगते हैं, lengthy हो जाता है वो चुकि यह दोनों equal है, तो cancel हो जाएगा, इसलिए फायदा हो जाएगा केसी given है, तो direct आपको यहां से concentration of O2 कितना जाएगा 1 by 10, और concentration क्या होता है, moles by volume तो moles निकानना O2 का, तो moles O2 क्या हो जाएगा, volume से multiply कर देंगे, तो 1 by 10 into 100 तो answer कितना जाएगा, इसका by the way 10, तो इस steps आपको करना है Question number 3 में, CO2 gas plus C solids gives you 2 CO gas temperature 1000 Kelvin पे यह reaction हो रही थी pressure of CO2 0.5 ATM है total pressure equilibrium पे ध्यान दे, equilibrium पे total pressure 0.8 ATM है, तो KP बताना है तो आपको बता दिया यहां पे कि यह 0.5 से start हुआ है इसके बारे में कुछ नहीं, तो 00, right उसके बाद क्या होगा, तो equilibrium पे 0.5 में से अगर इसका मैं X मानस करूगा, solid है तो इसका कुछ लिखनी की जरूत नहीं है और यह केतना बन जाएगा, 2X डारेक्ट हम pressure में solve कर सकते हैं तो अब यहां पे X निकानने के लिए आपको क्या दिया है, कि total pressure कितना हो जाएगा, 0.5 मानस X पलस 2X should be equal to कितना 0.8, तो 0.5 पलस X is equal to 0.8 तो X यहां से केतना हो गया, 0.3 तो X 0.3 आते ही equilibrium पे, अब यह केतना हो गया, 0.2 और यह केतना हो गया, 0.6 तो इसलिए KP क्या हो जाएगा 0.6 का square यह power 2 चला जाएगे और नीचे में 0.2 तो यहां से क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो 0.6, 0.6 by 0.2 एक पॉइंट से point cancel 2 से 2, 3 दा 6 3, 6 दा 18 तो कितना जाएगा 1.8, option D तो ऐसे करना, बहुत simple है similarly यहां पे, यह reaction given थी आपको KP given था, total pressure equilibrium पे बताना है option given है तो देखो ध्यान से यह heterogeneous वाले ले रखे हैं हमने दोनों question यह solid है A solid convert होड़ा किसमे 2B gas और C gas ऐसे भी दे सकता है इसी reaction को तो इसका तो कुछ effect ने होने वाला है पहले बता रखा हूं heterogeneous में अब माल लेते हैं equilibrium पे इसका pressure अगर मैं 2P लूँगा stoichiometric according यह equilibrium पे डारेक्ट लिख रहा हूं तो इसका pressure कितना होगा P क्योंकि stoichiometry 2 is to 1 का है तो right और KP क्या हो जाएगा ध्यान से देखो 2P का square into P right पावर stoichiometry में चले जाएगे तो यहां से कितना जाएगा 4PQ KP आपको given था 2.9 into 10 की पार-6 is equal to 4PQ इसको solve करो तो इसको 29 by 10 तो यह कितना हो जाएगा 29 into 10 की पार-6 is equal to 4PQ 4 से यह cancel हो जाएगे एप्रॉक्स 7 times में और 3 से पावर में यह 2 times में यहां से P कितना जाएगा ध्यान दे P की पावर 3 है तो 7 की पावर 1 by 3 हो जाएगा जिसको 8 ले सकते है तो एप्रॉक्स में यह 2 into 10 की पार-2 होगा टोटल प्रेशर हम से पूछा गया है तो टोटल प्रेशर कितना जाएगा 2P plus P that is 3P तो 3 times of 2 into 10 की पार-2 तो यह 6 के आसपास ऐसा एक option है C तो इस बात का ध्यान रखना ऐसे हम कर सकते है Question No.5 में A solid gives you तो टोटल प्रेशर है 10 बार है तो we know equilibrium पे दोनों का प्रेशर सेम होगा क्योंकि इस ठाक्यमेटरी 1-1 है तो अगर इसका प्रेशर X है तो इसका भी X है तो X plus X टोटल प्रेशर किसके और आवर है 10 तो 2X हो गया 10 के और आवर है तो X के तना आ आगया 5 तो यह D option मत कर देना आपसे पूछा है equilibrium constant KP तो KP क्या हो जाएगा X into X right that is X square तो 5 का square करोगे तो कितना आ जाएगा 25 इसलिए option क्या हो जाएगे A question number 6 में H2 I2 gives you 2HI right word form में था H2 का 4.5 more लिया गया I2 का भी 4.5 more HI के बार में कोई information नहीं तो 0 था volume 10 liter है equilibrium पे HI का most 3 है तो K बताना है तो यहाँ पे द्यान से देखो तो delta NG 0 है इसलिए K KC KP KX कुछ भी हो same ही होगा तो यहाँ पे कैसे करेंगा आपको बताया था equilibrium पे अप लिख लो 4.5 minus X क्योंके stoichiometry 1 है तो यह भी 4.5 minus X तो यह कितना बन जाएगा 2X इस बात का द्यान रखना है बस अब आपको X निकाने के लिए information given है mores of HI 3 है HI कोन है यह तो that means 2X की value 3 हो गई तो X कितना गया 1.5 तो X 1.5 है तो यह कितना हो जाएगा द्यान से देखो यह 3 हो जाएंगे यह भी 3 हो जाएंगे और यह भी by the way 3 हो जाएगा तो हमसे K पूछा है K क्या हो जाएगा KC हो या KP हो या K सेम होंगे delta NG 0 है तो तो क्या हो जाएगा 3 का S power by 3 3 तो answer हो जाएगा इसका 1 Question number 7 में A plus 2B gives you 2C plus D initial concentration of B is 1.5 times of A initial condition और equilibrium पे दोनों का concentration सेम है तो K बताना है again K बोला क्यों क्यों क्योंकि delta NG 0 है तो KC KP KX सब सेम होंगे अब यहाँ पे ध्यान से देखना है कि B का जब 1.5 times of A मतलब A का अगर 1 है तो यह 1.5 है अब आपको बता रखाऊं reaction आगे जाएगी क्योंकि इन ही दोनों के बारे में information है तो आप इसमें से 1 में से अगर X करेंगे क्योंकि STAGOMETRY 1 है तो इसका केतना जागा 1.5 minus 2X इसका केतना बनेगा 2X इसका केतना बनेगा X condition क्या दिया X निकानने के लिए कि B और A का equal है तो B और A का equal है तो 1 minus X should be equal to 1.5 minus 2X इधर लिया हो तो X is equal to केतना जाएगा 0.5 हमने बोला था आपको X निकानने के लिए को information X 0.5 होते हैं यहां से द्यान से देखो यह केतना हो गया 0.5 यह 1.5 minus 1 हो जाएगा तो यह भी by the way केतना हो जाएगा 0.5 यह 1 हो जाएगा और यह 0.5 तो K निकानना था हमें K क्या होगा द्यान से देखो 0.5 राइट पावर 1 into यह पावर 2 करना नहीं बोलेंगे बाइद अब यहां पे 1 है तो फर्क नहीं परेगा इस टागमेटरी पावर में यह 2 भी है तो यह वही पाइंट कि 0.5 का पावर 2 हो जाएगा और यह into में 0.5 तो यह आपका cancel हो जाएगा 0.5 का square तो नीचे है तो उपर में केतना हो जाएगा 4 तो option क्या हो जाएगे B तो इस तरीके से आपको करना है Question number 8 में AB 2 gas give you A gas plus 2B gas यह 25 लीटर के container हो रहा है इस temperature पे equilibrium पे pressure given है total pressure है क्योंकि mention नहीं किया कि इसका 280 Kp बताना है और 1 mole of AB 2 से start किया गया यह सब given था तो you know T equal to equilibrium पे आप कैसे लिखेंगे बता रखा था 1 minus X क्योंकि इस documentary 1 है तो इसका कितना बन जाएगा X और इसका कितना 2X तो total moles अगर मैं यहां से निकाल हूँ तो कितना हो जाएगा 1 minus X plus X plus 2X that is कितना हो गया यह X X cancel तो 1 plus 2X यह total moles हो गये हमारे पास right equilibrium पे हम total moles निकाल सकते हैं क्यों क्योंकि यहां पे pressure volume given है तो PV is equal to nRT से pressure कितना था total 280 M volume 25 N निकानना है total और 1 by 12 लेंगे calculation के लिए temperature 300 तो यह देखो 25 to 50 50 से यह 6 time है 6 से यह 12 तो कितना हो गया N 2 moles हो गये right N 2 moles आगे तो यहां put कर दो तो 1 plus 2X अगर 2 के बराबर है तो यहां से देखो तो 2X कितना हो गया 1 तो X हो गया 1 by 2 that is 0.5 तो सब के moles आगे यह 0.5 हो जाएगा right क्योंकि X की value यह यह भी 0.5 हो जाएगा और यह 1 हो जाएगे KP निकानना हमें तो चाए KP हो या KC हो या KX आपको बता रखाऊं पहले moles के term में लिख लो KP moles के term में product में तो 1 का square एक और product है तो यह हो जाएगा 0.5 divided by reactant में AB2 केतना 0.5 यह moles के term में लिख लिया और P by NT total pressure केतना है 2 by total moles भी by the way 2 है right और इसकी power क्या हो जाएगा delta NG तो यहां से ध्यान से देखो तो यह cancel out ही हो जाएगे सब और delta NG इसका निकाल सकते है 2 और 1 3 3 में से एक गया तो 2 तो right by the way 1 का score है तो answer कितना हो जाएगा 1 तो KP की value हो जाएगी आपका 1 question number 9 में CO और H2O react कर रहा है तो CO2 और H2O दे रहा है इसके 1 1 mole लिये गए है equilibrium पे 40% water का by mass react हुआ है ध्यान दे 40% by mass तो KC बताना X into 10 की part हो है तो X की value तो दियान से देखो ऐसे problem को कैसे करेंगे 40% by mass react हुआ है तो 1 mole लिया है तो 1 mole का mass कितना हो गया water का ध्यान दो 18 gram 18 का 40% कितना हो जाएगा दियान से देखो तो 7.2 gram तो इतना तो react हो गया तो बचा कितना 18 minus 7.2 that is 10.8 gram तो moles निकाल सकते है 10.8 by 18 तो कितना हो जाएगा 0.6 mole यह कहाँ पे है equilibrium पे बचा हुआ है अगेन लिखेंगे कैसे वह ही बताया 1 minus X 1 minus X इसका X और X तो यहाँ पे 1 minus X किसके बराबर है 0.6 के कैसे क्योंकि equilibrium पे 0.6 mole बचा रहे तो यहाँ से X के तना आगे आपका 0.4 moles तो यहाँ पे put कर दीजिए तो यह तो 0.6 हो गया यह भी by the way 0.6 यह 0.4 और यह आपका 0.4 हमें केसी निकानना है तो केसी का फर्मूला यह राइट से आपका इस्टाक्रम 1.1 है तो 0.4 0.4 divided by 0.6 0.6 तो 0.6 तो 0.6 0.6 तो देहां से देखो 2 2 2 2 2 2 3 तो देहां से देखो तो यह कितना हो गया 4 by 9 अब इसको अगर मैं divide करूँ तो देखो कितना हो जागा 0.4 right फिर से 4 तो हमें लिखना कैसे x into 10 की पर minus 2 में right तो यह कितना जागा 44 into 10 की पर minus 2 तो integer type में answer कितना जागा 44 Hello everyone कसका है आज के इस वीडियो lecture में मैं आपको जो tricks and concept दोंगा वो chemical equilibrium में degree of dissociation से related है और इस पे based आने वाले किसी problem को आप बहुत easily कर लोगे and quickly भी तो सबसे पहले हम बात करते हैं degree of dissociation है क्या तो इसको हम alpha से represent करेंगे और यह define कैसे होता है number of moles reacted कितना moles react हो गया divided by initially moles taken उस reactant का कितना initial moles आपने लिया था तो यह define होता है अब हम एक example समझते है suppose कर लो यह हमारी reaction है और A का moles आपको given है A है initial तो equilibrium पे हमें लिखने आता है बता रखाओ हमने माना कि यह reaction अगर forward में जाए रही है तो क्या होगा इसके कुछ amount react होंगे तो मान लिए x mole react हुआ तो one one coefficient है तो इसका x form होगा और इसका भी x form होगा तो यह जो a minus x हमने लिखा इसमें x क्या है number of moles reacted और a क्या है आपका यह वाला a लो या यह वाला a यह क्या है initial mole taken इसलिए हमने क्या लिखा alpha is equal to moles reacted is x जो subtract करतो हो minus करतो हो y moles reacted है divided by initial mole taken a तो alpha क्या होगा x y a तो यहां से x में लिख सकता हू a into alpha हो जाएगा right तो very important actual में क्या हो गया जहां पर आप हम x लिखते थे वहां पर x की जगा आप क्या लिखेंगे a alpha right जहां alpha की value definitely 0 से बढ़ा होगा और 1 से छोटा होगा 0 से 1 के बीच में आगा क्यों क्योंकि यह greater value है और यह smaller value है तो यह point जहां में लखना है now तो question is sir इसकी requirement क्या पर रही हम already minus x करके कर रहे थे तो इसकी requirement क्या है वो ध्यान से देखो पहला तो अभी सी बात है easy in solving question को solve करने में थोड़ा हमे easy हो जाएगा second thing कि इसमें हमें initial value पे depend नहीं करना पड़ता है initial value अभी मैं देखाऊंगा cancel out हो जाते हैं तो initial mole आपने केतना लिया 1, 2, 3, 4, 5 and so on कुछ भी लिया उससे फर्क नहीं पड़ता है इसलिए हमें इसकी requirement है दूसरा यह आप concept कहां पे लगाएंगे तो वहाँ पे जहाँ पे reactant 1 हो but product 1 या 1 से जादा हो सकते हैं और यह कहां पे use करते हैं जब हमें kp लिखना हो equilibrium constant in terms of pressure तो वहाँ पे सबस्यादा use होता है क्योंकि वहाँ पे kp आपका function of alpha हो जाएगा degree of decision and total pressure हो जाएगा तो यह important point हम kp में लगाते हैं example के तोर पे समझ लेते हैं यहाँ पे मैंने 2 reaction लिया है यही 2 reaction 99% पूछे जाते हैं इसलिए ध्यान में रखना यही 2 reaction पूछे जाते हैं other कोई reaction हो तो भी कर सकते हैं कैसे करना वैसे ही same तो यहाँ पे यह reaction A gives you B plus C जैसे PCL 5 gives you PCL 3 plus CL 2 ऐसे भी लिख सकता है मैंने in general ले लिया मान लिया A का A मोल से B का 0 और C का 0 है तो अभी शिरिफ A present है तो reaction forward में जाएंगी तो हमने माना equilibrium पे इसका X मोल react हो रहा है तो A मानास X और XX found हो जाएंगे क्योंकि इस टाकिमेटरी सब का क्या है 1 है अब यहाँ पे X की जगह मैं क्या put कर दूँगा A alpha तो A मानस A alpha A alpha A alpha हो जाएगा total moles इन सब को add करतेंगे तो आजाएगा total moles तो alpha alpha cancel हो जाएगे A alpha A alpha और सिरिफ A plus A alpha बचेगा जिसमें A common लोंगा तो 1 plus alpha आजाएगा right now the question is Kp तो हमने आपको बताया था Kp आप कैसे लिखेंगे moles के term में तो देख लो product कौन है A alpha A alpha तो यह रखा power 1 1 क्योंकि इस टाकिमेटरी 1 1 है और reactant का A minus A alpha जिसको A into 1 minus alpha लिख सकते है यह moles के term में हो गए और P by total moles की power delta NG इस reaction का delta NG केतना दियान से देखो 1 कैसे 2 minus 1 1 हो गया तो इसलिए P पे power 1 और इन सब पे भी power क्या 1 P by यह P total pressure है delta NG चुकी तो 1 ही हो गया इसलिए P की power 1 हो गया और total moles निकाल चुके A into 1 plus alpha तो यहां से ध्यां से देखो A, A से यह cancel हो जाएंगे यही मैं कहना चाहरा था क्योंकि initial value पे यह depending नहीं करेगा वो overall cancel out हो जाएंगे इसलिए इसकी requirement पर यह तो सिर्फ क्या बच गया आपका alpha square P upon 1 minus alpha K P is equal to तो मैं तो suggest करूँगा आप यह यादी रख लो कि A gives you B plus C के case में alpha square P upon 1 minus alpha square इसको further आगे कैसे पूछा सकता है कि अगर alpha 1 से very very less है तो 1 minus alpha square approximately 1 हो जाएगा तो K P किसके बावर हो जागा alpha square P तो यहां से alpha क्या हो जाएगा K P by P की power half या root under हम लगा सकते है तो यह भी important है तो यह एक one type हुआ दूसरा A gives you 2B that means stockmetry इदर बान है इदर 2 इस type के question पुछा सकते है अगेन इसका A more से लिए 0 reaction forward में जाएगी A minus X तो इसका 2X X की जगा A alpha तो 2A alpha that means इसका degree of distortion हमने alpha माल रखा right total moles again सबको add कर देंगे तो A into 1 plus alpha ही आ जाएगा इस case में K P moles के term में लिख दो 2A alpha power 2 करना नहीं भूलेंगे right stockmetry power में और नीचे में A into 1 minus alpha total pressure हो गया और total moles again A into 1 plus alpha delta NG इसका भी ध्यान से देखो तो 1 ही है right इन दोनों में difference क्या है यह जो 2 था आगे तो वो 2 का square 4 आ गया बाकी चीजे सेम है देखो बाकी चीजे सेम है सिर्फ यह 4 extra आ गया है और वो इसलिए क्योंकि 2 है यहाँ पे 1 का square 1 1 का square 1 इसलिए नहीं आया right और again भाई alpha अगर very very less than 1 हो तो यह तो 1 हो जाएंगे तो kp 4 alpha square p हो जाएगा इसलिए alpha क्या हो जाएगा kp by 4 यह 4 चलते रहेंगे power half तो यह एक overview हो गया आपको कि इस type से करना है 99% question इनी दोनों में से फसेंगे other कोई भी हो तो आपको ऐसी करके चलना है फाइदा क्या हुआ kp function of क्या है ध्यान से देखो alpha and total pressure degree of decision total pressure मालूम है तो हमें kp मालूम है अब इसमें 3 variable है कोई 2 दे करके 3 पूछा जा सकता है question number 1 में a gives you b plus c by 2 alpha और k का relation बताना था option given है तो आपको बता रखा हो कि इस reaction का अगर मैं k लिखूँ alpha के term में तो most का कुछ term आएगा और p by nt total most की power delta ng आएगा मैं direct p को क्यों चेक कर रहा हूँ क्योंकि p का power sum में क्या है different है इसलिए exam में आपके mind को present रखना परेगा बेटा पहले तो option से जाना परेगा तो you know delta ng अगर आप ध्यान से देखो तो delta ng इसका आजाएगा half that means एक बात के लिए रहे p पे power आएगा कितना half तो ऐसा एक ही option option है खतम होगा यह question तो ऐसे आपको think करना है दूसरा यह कि solve करके बता हो तो very simple है a gives you b plus half c इसका a होगा तो 00 यह a minus a alpha तो यह हो जाएगा a alpha और यह a alpha by 2 तो यहां से total moles आपको कितना आजाएगा a alpha a alpha cancel हो जाएगे तो a into 1 plus alpha by 2 हो जाएगे और वही kp आप कैसे लिखेंगे आपको मालूम है moles के term में बस यह ध्यान रहे कि यहां पे a alpha by 2 का power हाफ करना नहीं भूलेंगे यहां पे a alpha की power 1 हो जाएगा नीचे में a into 1 minus alpha हो जाएगे और p by n t y pressure और total moles आप निकाल चुक हो a into 1 plus alpha by 2 और इन सब पे power delta n g half तो यहां से करोगे तो यही आजाएगा तो देखो एतने calculation से कैसे आपको बचा है ऐसे think करना है question number 2 में again देखो n2o4 gives you 2no2 that means a gives you 2b type है यह right kp given था percentage alpha पूछा है 0.5 atm pressure है total तो आपको बता रखा हूँ इसका direct kp आप देखो 4 alpha square p upon 1 minus alpha square kp आपको given 2 यह हो गया 4 alpha square p आपका 1 by 2 हो जाएगा right क्योंकि 0.5 atm है 1 minus alpha square तो यहां से देखो तो कितना हो जाएगा यह cancel हो जाएगे सब right तो alpha square is equal to 1 minus alpha square 2 alpha square is equal to 1 तो यहां से alpha क्या आगया 1 by root 2 right 1 by root 2 कितना हो गया यह देखो 1 upon 1.4 right अगर मैं इसको 1.5 भी लेता तो भी ज्यादा फर्क नहीं परता है नहीं हाओ यह कितना हो गया 10 by 14 percentage की बात करेगा तो कितना हो जाएगा 100 right तो 14, 7 दा 98 मतलब 70% के आसपास ऐसा एक ही option always आपको option से जाना बेटा calculation में नहीं फासना है क्योंकि आपको option इस तरीके से given होंगे क्या आप एप्रॉक्स करके कर सकते हो question number 3 में for a weak electrolyte a2, b3 of concentration given the c degree of distortion alpha है तो equilibrium constant और alpha में क्या relation होगा तो very simple ध्यान से देखो a2, b3 कैसे परेखोगा 2a और 3b में right इसका concentration c है तो ये 0, 0 जाएंगे c में से ये c alpha गया तो ये 2c alpha क्योंकि इस टाकोमेटरी 2 है ये 3c alpha तो के क्योंकि आप कैसे लिखेंगे 2c alpha का power 2 क्योंकि इस टाकोमेटरी power में जाएगा फिर 3c alpha का power 3 नीचे में c into 1 minus alpha चुकि जो alpha होगा वो very very less than 1 होगा इसलिए 1 minus alpha को एप्रॉक्स 1 लिख सकते हैं तो यहां से क्या हुआ दियान से देखो 2 का score 4 3 का cube 27 c की power 5 alpha की power 5 by c तो 1c से 1c cancel हो जाएंगे तो यहां से alpha केतना आ जाएगा दियान से देखो alpha जो जाएगा यह divide में चला जाएंगे तो k by यह 108 c की power 4 और इसकी power 1 by 5 तो ऐसा कौन सा option है option B यहतना आपको करनी जोट नहीं थी अगर आप दियान से देखो तो sum में coefficient जो है वो अलग-अलग है exam में आपको ऐसे think करने था और चुकि यह 2 और 3 में है तो यह 3 का power 3 तो 27 2 का power 2 तो 4 27 into 4 के तना होगा 108 ऐसा एक है option में था तो ऐसे भी आप check कर सकते थे question number 4 में x give you y plus z kp उसका given है a gives you 2b उसका भी kp given है दोनो reaction का alpha से में initial concentration से में तो pressure का ratio बताना है तो आपको बता रखाओ ऐसे reaction का kp direct क्या था alpha square p upon 1 minus alpha square और इस reaction का आपका kp क्या था इसको 1 बोला है इसको 2 तो 4 alpha square p upon 1 minus alpha square दोनों का ratio ले लो तो kp 1 by kp 2 is equal to अब अगर आप जहान से देखो तो यह पुड़ा part तो cancel out ही हो जाएंगे क्योंकि alpha same है और यह pressure p1 कर दो इसको p2 कर दो तो वो cancel हो जाएंगे तो यहाँ पे क्या रहेगा p1 by 4 p2 और यह given आपको kp1 जो है वो 3 है by 1 is equal to p1 by 4 p2 इसलिए p1 by p2 यह 4 multiply हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा 12 is to 1 तो यह ratio हो जाएंगे तो इस type के question पूछे जाते है question number 5 में a solid gives you b gas c gas kp1 x है d solid gives you c gas e gas kp2 y है तो total pressure आपको बताना जब दोनो solid x होंगे तो अच्छा question है ध्यान देना यहाँ पे यह solid से gas मिल रहा है तो आप वो वाला मत लगा देना कि sir kp1 is equal to alpha square p upon 1 minus alpha square यह अभी नहीं लगा सकते क्यों क्योंकि यह solid है तो right तो कैसे करेंगे very simple द्यान से देखो a solid से आपको क्या मिल रहा है b gas और c gas किसका equilibrium constant kp1 है तो अगर मैं इसका तो कुछ pressure ने लेंगे solid क्योंकर बता रखा हूँ इसका pressure अगर p1 है तो 1 is to 1 ratio equilibrium पे इसका भी pressure p1 होगा दूसरा reaction लिख लो आप d solids gives you c gas again और e gas again इसका kp आपको given that is kp2 here is x और here is y द्यान से देखो तो यह again solid है equilibrium पे अगर इसका pressure p2 लेता हूँ तो इसका भी p2 होगा क्योंकि इस documentary 1,1 है now the question is कि यहाँ पे c जो है वो दोनों में common है तो यहाँ पे p1 pressure और यहाँ पे p2 तो इसलिए c का overall केतना हो जागा p2 पलस p1 इदर p1 पलस p2 बस यह ध्यान देना है c का क्योंकि दोनों एक ही साथ हो रही है तो दोनों का pressure same होगा तो add हो जाएंगे बस यह ध्यान रखना था तो यहाँ से kp1 में क्या लिख सकता हूँ ध्यान से देखो इसका pressure p1 into p1 पलस p2 यहाँ से kp2 में क्या लिख सकता हूँ क्योंकि equilibrium पे है यह तो again p2 p1 पलस p2 अब मैं इन दोनों को add कर दूँ तो ध्यान से देखो kp1 पलस kp2 तो इसमें यह दोनों क्या होगे common होगे तो यह क्या हो जाएगा p1 पलस p2 का square दो बर into मा जाएंगे और यह आपको given है that is x plus y is equal to p1 पलस p2 का square इसलिए p1 पलस p2 क्या हो जाएगा ध्यान से देखो root under of x plus y now हमसे total pressure पूछा गया total pressure क्या क्या होगा p total क्या जाएगा pressure of b pressure of c plus pressure of e pressure of b आप ध्यान से देखो तो कितना है p1 pressure of c p1 plus p2 है और pressure of e again p2 है तो ध्यान से देखो तो यह 2 times of p1 plus p2 है और p1 p2 की value निकाल चुके है तो क्या हो जाएगा 2 times of root under of x plus y that is option d तो इस तरीके से आपको करना है ना जाते जाते ग्यान के बात मालो इस टाइप से कोई reaction given हो जहां पर स्टाक्योमेटरी कुछ हा रहा हो already reactant में तो ऐसे कैसे बच्चे confuse रहते हैं इसलिए confusion नहीं उसके लिए मैं यह बताने जा रहा हूँ अगर किसी ने 2A alpha और लिया था कितना आपने initial A तो यहां पर actually में DOD अपने कितना लिया है 2 alpha यह ध्यान रखना alpha नहीं लिया अगर किसी ने ऐसे लिखा A alpha तो देखो 2 से इसका 1 मिर रहा है राइट half उड़ा है तो A alpha तो यहां पर A alpha by 2 लिखना परेगा यह गलती करते बच्चे यह ध्यान रखना यह लिखना परेगा है इसका भी A alpha by 2 इसके 2 से 2 तो A alpha से A alpha तो अब यहां पर अगर DOD की मैं बात करूँ तो यहां पर react मेरा केतना हुआ A alpha initial A तो यहां पर DOD alpha है तो इसलिए question को carefully read करना है कि degree of decision क्या given है उसके according आपको करने आना चाहिए इस टाकुमेटरी का खास दियान रखना है तो I hope मेरा यह परियास आपको पसंद आया होगा आप इस पर बेस किसी problem को कर सकते हो Thank you Hello बच्चो कैसे हो I hope आप मेरे सारे वीडियो लेक्चर को साई से follow कर रहे होंगे आपको chemistry समझ में भी आ रहा होगा और easy भी लग रहा होगा तो आज मैं आपके लिए एक और trick लेक्टा आया हूँ That is all about calculation of log value Right You know इसका ज़रूरत कहां कहां पर पढ़ता है आइनी के clear on chapter में परेगा Thermodynamic chapter में परेगा And electrochemistry chapter में तो log की value को हम कैसे calculate करेंगे Without using log table तो उसके लिए रफी सर का simple trick ध्यान से देखो तो पहले some of the basic points जो और रेड़ी आप जानते हो कि देखो log 10 और A Right तो log 10 जो है वो यहां पर हम दिखाते नहीं है जो base है वो मैं दिखाऊंगा नहीं या फिर दिखाया भी नहीं जाता है तो इसलिए कहीं पर यह लिखा यह लिखा यह लिखा एक ही बहुत है पहले basic quantum समझे ले सबका एक ही मतलब है यहां पर by default base कितना 10 है Log A की power B होगा तो B यूनो बाहर आजाता है तो B log A हो जाएगा यह भी आप जानते ही हो next log A into B अगर multiplication में है तो addition में जाता है log A plus log B यह भी जानता हो यह use करेंगे हम लोग log A by B divide में होगा तो minus मा जाता है यह भी आप जानते ही हो now जो point है कि आपको log की यह 6 value याद रखनी है log की यह 6 value याद रखनी है उसके बाद log की कोई भी value हो आप easily roughy circuit trick से निकाल लोगे तो log की कौन से 6 value है simple है log 2 that is point 30 यह याद रखना है log 3 point 48 log 5 point 70 log 7 point 85 log 1 0 हो जाएगा और log 10 क्योंकि base और power same हो गया तो value 1 हो जाती है तो यह 6 log की value याद रखना आपको अब इसका use करके मैं log की कोई value निकाल सकता हूँ without using log table एक और point है analysis यह क्यों कराने जा रहा हूँ क्योंकि हमारे पास option होंगे 4 तो हमें option तक पहुँचना है क्योंकि हमें calculate करके कोई nobel price तो मिनने वाला है नहीं तो हमें बस answer तक पहुँचना है इसलिए यह analysis बहुत ज़रूरी है आप ध्यान से देखो log 10 उसको मैं क्या लिख सकता हूँ 10 की power 1 1 बाहर आ जाएगा तो value कितना हो जाएगा 1 क्योंकि base power से मुग है तो 1 हो जाएगे इस point से log 10 1 होता है log 100 जिसको 10 की power 2 लिख सकते हैं तो कितना जाएगा answer 2 log 1000 तो 10 की power 3 लिख सकते हैं तो answer कितना जाएगा 3 तो यह analysis क्या कहना चारहूँ ध्यान से देखो 10 की value 1 है 100 की value 2 है और 1000 की value 3 है and so on तो मैं क्या कहना चारहूँ कि ध्यान से देखो तो यहाँ पे value कितना increment हो रहा 1 1 बट यहाँ पे कितना increment हुआ जब 10 से 100 गए तो 90 का increment है और 100 से 1000 गए तो 900 का increment है तो ध्यान से देखो इधर में increment जादा है लेकिन इधर values में वही increment है same increment है तो कहने का क्या मतलब हुआ कि अगर आपको log 10 से लेकर के log 100 तक का बीच का कोई भी number दे जाए तो आपको एक idea है कि आपका answer 1 से 2 के बीच में आने वाला है तो इससे हम option तक महूँ सकते है similarly अगर कहीं पे log 100 से लेकर के log 1000 तक के बीच का कोई number है तो हमें idea है कि हमारा जो answer है वो 2 से 3 के बीच आने वाला है तो यह analysis का यही मतलब है कि हम एक analysis करके रखें कि हमारा answer किस range में आने वाला कहां से कहां तक होने वाला है मैं इसका भी use करूँगा और इसका use करूँगा इन दोनों के use से मैं log की कोई भी value निकाल सकता हूँ without using log table तो देखे इस application में तो देखो मैंने यहां पे total 6 problem लिया log की मैंने कोई भी random value लिया एक log 4 मुझे निकालना है तो log 4 को मैं क्या लिख सकता हूँ द्यान से देखो log 2 का power 2 तो यह 2 बाहर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा 2 log 2 और log 2 आपको मालूम है तो 2 into 0.3 तो कितना हो जाएगा 0.6 simple similarly log 9 निकालना है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ log 3 का square फिर से बाहर आ जाएगा log 3 कितना हो जाएगा अभी बताया था 0.48 तो यह कितना जाएगा 0.96 और एक idea था क्योंकि यह value जो है वो 4 जो है वो 1 से 10 के बीच में तो you know 1 की value log 0 होते है और 10 की value 1 होता है तो हमारा जो भी answer होगा वो 0 से 1 के बीच मोना चाहिए तो आप देख सकतो 0 से 1 के बीच में similarly यह भी 1 से 10 के बीच में तो answer 0 से 1 के बीच मोना चाहिए तो यह होगा और जितना ज़्यादा 10 के close होगा, उतना ज़्यादा 1 के close होगा, यह सब हम simple logic लगा सकते हैं, similarly जैसे यह 48 है, तो यह 10 से greater है, आपको मालूम पढ़ गा, यह 10 से greater और 100 के बीच है, तो हमारा जो भी answer होगा वो definitely 1 और 2 के बीच मैं गरा है, तो approach calculation कैसे करोगे, 48 को मैं क्या ले ल that means log 5 plus log 10, log 10 तो केतना होगा 1, log 5 केतना होगा आपका, 0.7, तो answer केतना हो जाएगा, 1.7, तो एक ऐसे भी, और you know कि तुम ज़्यादा ले लियो, तो थोड़ा सा इससे कम कर देना, और अगर exact निकानना, तो भी हम कर सकते हैं, 48 को क्या लिश सकतो, log 16 into 3, 16 क्या हो जाएगा, log 4 का square, right, और यह log into 2 से, यह log 3, तो यह 2 log 4 हो जाएगे, log 4 अभी निकाल चुक है, 0.6, तो 2 into 0.6 plus log 3 is 0.48, तो यह केतना जाएगा, 1.68, तो आप देख सकतो, और यह भी 1.7, थोड़ा सा ज़्यादा क्यों है, क्योंकि हमने 50 ले लिया है, तो हमें calculation, जो है वो approach करना है, क्योंक चुक है, कि यह value 100 और 1000 के बीच में, तो इसलिए हमारा answer 2 और 3 के बीच में आगा, और यह very close to 1000 है, तो definitely यह value very close to 3 हैगी, तो log 900 ले ले लेता मैं इसको, तो value कितने आ जाती बताओ, 9 into 100, तो 100 का 2 आ जाता, right, और log 9 is, अभी यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है, 0.96, तो यह हो 2.96, log 900 और इसको अगर 1000 लेता तो कितना होता, log 1000 is 3, तो right, तो एक idea आपको आगया, कि आपका answer 2.96 से 3 के बीच में जोगा, right, अब यहाँ से यहाँ तक में देखो, 2.96 से 3 के बीच में, 2.96 से 3 के बीच में, कितना और है, 0.04, यह gap है, और यहाँ से यहाँ तक में कितना gap है, 900 से 1000 में आपके पास total 100 का gap है तो हमें केतना चाहिए? 76 मतलब इसको 4 part में divide कर दूँ मतलब 3 times और increase हो जाना है तो इसकी value close to में close to में केतना हो जाएगा? Approx में 2.99 के असपास हो जाएगा similarly मालो यह निकानना हमें तो यह निकानना है तो आप इसको केतना ले सकते हो एक बार? 2500 और एक बार केतना ले लो? 2600 2500 लिया तो केतना हो जाएगा? 25 into 100 और 100 तो 10 की पाँवर 2 तो 2 बार आजाएगा और 25 तो क्या हो जाएगा यह? 2 प्लस लॉग 25 को क्या ले सकते हो? 5 का इसक्वार तो यह 2 लॉग 5 लॉग 5 की वैलू आपको मालू में केतना? 0.7 तो केतना हो गया यह? 2 प्लस 1.4 तो आप देख सकतो कि यह 2500 3.4 आ रहा है तो आपका जो एंसर होगा वो उससे थोरा सा जादा होगा क्योंकि 2600 भी हम निकाल सकते है तो anyhow इसका एंसर we can say कि इसका एंसर 3.41 के आसपास होगा क्योंकि हमें प्रॉक्स तक कहुंच रहा है तो आप उसके आसपास का वैलू आप लेकर के चल सकते हो similarly log 8 तो log 8 को क्या लिश सकते है log 2 का power 3 तो यह क्या हो जाएगा 3 log 2 और log 2 आपको मालू है 0.3 तो 3 into 0.3 तो कितना हो जाएगा यह 0.9 तो आप देख सकतो आप log की कोई भी वैलू निकाल सकतो और in fact आप very close to एंसर तक पहुंच सकतो अगर मेरे इस logic को आप समझ गया हो तो अब हम बात करते हैं calculation of anti-log value anti-log कैसे निकालेंगे और सबस्यादा यह आपको ionic equilibrium में use होता है जब आपको pH given होता है और H plus निकालना होता है you know pH is equal to minus of log H plus होता है तो मैं यहाँ पे 3 value लियाँ pH का और इससे H plus कैसे निकालेंगे रफी सर के simple trick से तो ध्याँ से देखो अगर pH given है H plus निकालना होता हो जो value आपको given होगी आपको क्या करना है उसका next nearest integer लिखना है तो 5.6 के आगे कौन सा integer रहता है 6 और 5.6 को मैं क्या लिख सकता हूँ 6 minus कितना extra add कर दिया हमने 0.4 तो 6 minus 0.4 लिख सकता हूँ that means 5.6 को आपको क्या लिखना है 6 minus 0.4 लिख सकते हैं दोनों equal है कैसे 6 में से 0.4 अगर अटा होगे तो 5.6 होगा that means जो number होगा उसका next nearest integer लिखना है और जतना ज़्यादा अपने add कर दे उसको minus कर देना है यह जो value है इसको 10 की power minus में जाने देना है तो 10 की power minus 6 और यह जो value है इसको log की value से adjust कर देना है तो 0.4 किसकी value होती है you know log 2.3 होता है दियान दो log 2 जो होता है वो आपका 0.3 होता है और log 3 जो होता है वो 0.48 होता है तो यह जो value हो 0.3 से 0.48 के बीच में तो 2 से 3 के बीच में approach हम ले सकते हैं approach into approach में मैं ले रहा हूँ 2.5 क्योंकि आपको option given होंगे उससे आप easily पहुंच जाओगे similarly जैसे मुझे मालो यह निकाना है 8.1 pH अगर 8.1 है तो h plus कितना होगा तो h plus कैसे निकालेंगे दियान से देखो 8.1 को क्या ले सकते है 9-0.9 8.1 हो गया 9 को क्या करना है 10 की पावर में माइनस में जाने दना है तो 10 की पावर माइनस 9 हो गया और into 0.9 किसकी value होगी तो 0.9 जो हो जागी value आपको log 8 की value हो जागी क्यों? क्योंकि log 8 को क्या लिस सकते है log 2 का power 3 तो यह कितना हो जागा 3 log 2 और 3 log 2 कितना हो गया 0.3 सब आपको बता रखाओ तो 0.9 is log 8 की value तो क्या हो जागा into 8 मतलब क्या करना है पहला वाला integer को आपको 10 की पर मानस में जाने देना और यह वाले को log की value से adjust कर देना है similarly एक और example लेकर बताता हूँ pH अगर 6.3 है तो h plus बता हो इस टब का पहले तो बहुत easy वे मैं कर सकतो 6.3 को आप क्या लिखोगे 7 minus 0.7 यह value को आपको क्या करना है 10 की power minus में जाने देना है तो 10 की power minus 7 हो गया और 0.7 किसकी value होती है log 5 की तो 5 into 10 की power minus 7 that means h plus की value कितना हो जागा 5 into 10 की power minus 7 simple तो I hope आपको समझ मैं होगा तो pH अगर given हो उससे h plus निकरना हो तो रफी सर के यह trick से कर सकतो इन जेनरल बता हो यह तो आइनिक के point अभी से होगा अगर इन जेनरल निकरना हो जैसे log x 4.3 है तो x केतना होगा तो very simple 4.3 मतलब इसको कैसे लिख सकतो 4 plus point 3 तो यह 4 को क्या करना 10 की power 4 में जाने देना और यह point 3 को log की value से adjust करना है तो कितना हो जागा log 2 होता है point 3 तो इसलिए x की value आपका कितना जागा 2 into 10 की power 4 क्योंकि आप यहाँ पर put करके देख लो 10 की power 4 से 4 बार आ जाएगा log into log भी लगा देंगे तो log 2.3 तो 4.3 हो जागा similarly एक और कि अगर log x 2.7 है तो x कितना होगा तो देखो very simple फिर से समझो आपको क्या करना है यह जो है 2 plus point 7 लिख देख देख 2.7 को तो 2 को क्या करना है 10 की power में जाने देना तो 10 की power 2 0.7 किसकी value होते है log 5 की तो इंटू 5 तो इसलिए x कितना होगा 5 इंटू 10 की power 2 क्यों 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 कि आप करके देख लो एक बार log 5 इंटू 10 की power 2 तो यह log A इंटू log B हो गया तो क्या हो जाएगा log A plus log B तो log 5 होगा आपका पॉइंट से बन और यह 2 log 10 तो यह 2 तो आपको यह clear होगा एंटी लोग निकानना जाते जाते ग्यान की बात और बहुत सिंपल है यह कि देखो log E A होगा तो उसको LNA इसको natural log बोलते हैं तो अगर उसने बोल दिया ln लगा दिया ln लिख दिया है तो मतलब natural log है और उसका base क्या है E है वो यह point दियान रखना है तो इसको ऐसे भी represent कर सकता हो और ऐसे भी right by default यहाँ पे base क्या है E है और अगर natural log से log with base 10 में you know यहाँ पे क्या base 10 है right तो अगर natural log से base 10 में जाना हो तो 2.303 से आपको क्या कर देना है multiply तो यह conversion दियान में रखना है तो आपको चुकि इसकी सारी value calculate करना trick से बता दिया हो तो इसकी value निकानना हो तो भी निकास सकता हो और इसकी value निकानना हो तो भी निकास सकता हो क्योंकि दोनों का आपको connection मालूम है तो देखो उसको सिखाने के पीछे reason है मेरा कि यह log की value आपको equilibrium chapter में यूज होगा ionic equilibrium में log निकानना ही परेगा आपको electrochemistry में आपको जब nasty question परेंगे तो वहाँ पर यूज होगा thermodynamics में भी यूज होगा delta G is equal to delta G naught plus RT natural log Q तो वहाँ पर भी यूज होगे इसलिए log की value हमें निकानना ही परेगा और ionic में जैसे example देता हूँ कि h plus की value आपको कहिम पर भी अगर निकाल लिया आपने कि h plus x into 10 की power minus y है that means आपको scientific notation में निकाल लेना है जहाँ पर x की value 1 से 9 के बीच में कुछ हो सकती है 1, 2, 3, 4, 5, etc तो आगर h plus इस form में है तो pH निकानना हो तो direct यह जो y है वो यहाँ आजाएगा जहाँ से देखो y और यह x में log लगा देना with minus sign जैसे कहीं पर h plus की value है 2 into 10 की power minus 3 अगर suppose करो यह है तो pH अगर आपको निकानना हो तो direct आप निकाल सकते हैं यह 3 यहाँ जाएगा और minus log 2 log 2 आपको बता रखाओ 3 minus log 2 is 0.3 तो answer क्या हो जाएगा 2.7 तो I hope यह आपको अच्छे से समझ में आगया होगा कि log value कैसे निकालेंगे without using log table एंटी लॉक कैसे निकालेंगे without using log table एंड यह log value हमने पढ़ाई है क्यों आपको क्योंकि यह 3 चेप्टर में इसका यूज है Hello everyone, कसका आए आज की इस वीडियो लेक्चर में जो tricks and concept मैं दूँगा वो actually acid based theory से related है और यह बहुत easy है and important भी तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि दुनिया का कोई भी compound अगर आपको दे लिया जाए और वो acid है या base तो उसको पैचानने के 3 तरीके हैं सबसे पहले aryhenius theory high यह सब scientist के नहे में उसके बाद bronzed उसके बाद Lewis तो aryhenius के according acid वो है जो H plus donate कर दे और आप कैसे पहचानेंगे कि वो H plus donate कर सकता है तो वो hydrogen fluorine से oxygen से या nitrogen से attach होना चाहिए phone वर्ट से हम याद रख सकते हैं या फिर sp carbon से corner वाले sp carbon से attach हो तो वो भी acidic hydrogen में आ जाता है और अगर कोई OH minus दे रहा है तो उसको बोलेंगे base according to aryhenius यह था for example जैसे यहाँ पे यह hydrogen oxygen से attach है तो acid है यहाँ पे भी hydrogen oxygen से attach है तो यह acid हो गए right NaOH तो यहाँ पे metal के hydroxide है तो OH minus देगा तो base और यह सब H plus देंगे इसलिए acid यहाँ पे BOH wholethrise actually में इसको लिखेंगे तो H3PO3 boron के compound है यह boric acid तो ध्यान दे यह acid है इसमें confuse कर देता है कभी कभी बट यहीं पे POH wholethrise होगा तो actually में यह क्या है H3PO3 phosphorus acid तो फिर यह क्या हो जाएंगे यह भी acid हो जाएंगे तो definitely non metal के जो oxide होते हैं वो acidic होते हैं और metal के oxide या hydroxide basic होते हैं तो इसका जो कहना था कि अगर कोई water में add करने के बाद H plus दे रहा है तो acid OH minus दे रहा है तो base और कैसे पैचानेंगे उसका simple तरीका यह है बट यह theory हर जगा पे apply नहीं हो सकती कहीं कहीं पे fail हो जाती है तो फिर उसका ब्रॉंस्टेट नाम के scientist ने बताया तो उनका कहना था कि जो H plus donate करे वो acid same इसका भी कहना था बट base को उसने अलग तरीके से define कर दिया कि जो H plus accept करे वो base right for example NH3 तो इसके पास loan pair है यह H plus ले करके NH4 plus में convert हो जाएगा तो इसलिए यह क्या होगा आपका base और यहाँ पे H2S यह H plus दे सकता है तो यह क्या होगा acid तो इसका भी कोई fine boundary नहीं था तो बस इसका यह करना था कि जो water mat करने काथ H plus दे दे तो acid और H plus accept कर ले तो base right उसके बाद Lewis theory आई तो इसके according कि वो जो loan pair accept करे जहांसे देखो A for accept A for acid जो loan pair accept करे वो acid होगा और जो loan pair donate करेगा वो base होगा for example जैसे यहां पर nitrogen के पास loan pair है तो यह Lewis base कहलाएंगे वैसे यहां पर nitrogen के पास loan pair तो यह भी Lewis base यहां पर chlorine के पास loan pair है तो यह भी Lewis base यहां पर sulfur के पास loan pair है तो Lewis base तबको Lewis के coating acid base कैसे पहचाना that's very easy अगर उसके पास loan pair है तो Lewis base और अगर vacant orbital है जैसे अलमुनियम के पास, तो Lewis Acid, जो Lone Pair Accept कर सके, BCL3, तो जितने भी 13 ग्रूप वाले हैं, वो सब Lewis Acid की कटेग्रीम आते हैं, क्यों? क्योंकि ये Lone Pair Accept कर सकते हैं, कार्वो काटन अब का, ये सब Lewis Acid हो जाएगा, और ये सब यूज भी करते हैं, और गैनिक केमिस्टे में, तो इसलिए पॉइंट ध्यान भी रखना है, तो याद कैसे रखेंगे, तो वेरी सिंपल है, A for Ariheneas, B for Bronsted, और L for Lewis, Alphabetical order हो गया, A, B, L, पहले Ariheneas 3i, फिर Bronsted, फिर Lewis, इसलिए best question, easy पूशे आते हैं, और आपको आसानी से होना अच्छे, इसलिए ये concept को, इस theory को अच्छे से समझ लेना आप, Now next, Acid either weak होंगे, या strong होंगे, आप कैसे पैचानेंगे, कि कोई given acid strong है या weak, तो that's very simple, अगर किसी acid का equilibrium constant के, ना तो question में दिया है, ना ही उसके बारे में निकानने को कहा गया है, तो फिर वो acid strong हो जाएगा, और दूसरा, by default 6 acid strong acid के category में रखे गया है, जिसमें से 3 तो halogen वाल होगे, hcl, hbr, hi, easily याद हो जाता है, फिर और जो acid में hclo4, hno3, h2so4, तो यह total 6 acid by default strong acid के category माते हैं, इसको छोड़ करके, बाकि जितने भी हैं, वो weak acid माते हैं, और दूसरा, उससे अच्छा पैचानने का तरीका क्या है, जिसका equilibrium constant नहीं given है, strong है, जिसका दे दिया तो वो weak होगा, right, similarly base भी दो type के हो सकते हैं, weak base या फिर strong base, again strong कैसे पैचानेंगे, तो उसका equilibrium constant के भी आपको ना तो given होगा question में, ना उसके बारे में पूछा गया है, तो वो strong हो जाएगा, right, और by default 5 base को हम लोग strong base की category में और एक second group वाले last वाले barium के hydroxide, तो ये 5 by default strong base की category में आते हैं, इसको छोड़ करके जो भी हैं वो weak base है, या फिर question में अगर kb नहीं given है, तो strong है, otherwise kb given है, तो weak है, धियान तो अगर kb इसका भी दे दे, तो फिर weak है, kb की value देखना और definitely kb की value, definitely क्या होगा, less than 1 होगा, right, यहाँ भी kb की value less than 1 होगी, तो ये clear हो गया, now सबसे important concept, इसमें बच्चे बहुत confuse रहते हैं, आप confuse ना हो, उसके लिए रफी सर आपके साथ हैं, तो ध्यान से देखो कैसे करना है, strong acid से, जब आप हेच निकाल दोगे, तो उसका जो conjugate बनेगा, उसको conjugate base बोलते हैं, acid का conjugate base होता है, तो strong acid से जब हम हेच निकाल देंगे, तो क्या बोलेंगे, conjugate base और वो एक weak base होगा, यह दियान रखना है, जैसे for example, हेच निकाल दी हमने, तो यह एक strong acid है, हेच निकालने के बाद जो बचा उसको बोलेंगे, conjugate base और यह एक weak base होगा, यह जल्दी आपको loan pair नहीं देगा, और आप कैसे पैचानेंगे कि acid किसमें लगाना, base किसमें, तो very simple है बेटा, sum में यही point लगेगा, हेच पलस का difference होता, only एक hydrogen का difference होगा, उसके formula में, जिसमें hydrogen ज़्यादा होगा, उसमें acid word add होगा, और जिसमें hydrogen कम होगा, उसमें base word लगा लगा लगा, तो very simple है, जैसे यहाँ पे दियां से देखो, यहाँ पे ज़्यादा अटजन हो गया, तो acid, यहाँ पे कम hydrogen, तो base, strong acid का conjugate base, weak base होता, and vice versa, अगर weak acid होता, तो उसका conjugate base, strong base होता, तो दियां दे, अगर weak acid है, तो उसका conjugate base क्या हो जाएगा, strong base हो जाएगा, तो इसमें बेस question कैसे पोजाते हैं वो very important कभी भी a strong acid से weak acid ये बन सकता है ये possible है strong acid से weak acid but weak acid से strong acid ये कभी नहीं बन सकता है तो अब समझ सकतो कि कोई a strong person weak person को replace कर सकता है लेकिन weak person strong person को replace कर दे ऐसा नहीं हो सकता तो ये ध्यान रखना इस आप से पूछा जा सकता है तो very simple है ये point ध्यान में रखना है वैसे ही base के case में strong base का conjugate होगा उसको acid बोलेंगे base के conjugate को acid बोलते हैं जैसे for example NOH तो ये के strong base है क्योंकि यहां से है इससे हो h minus 6 तो na plus तो ये conjugate acid हो गया और ये by the way weak acid होगा तो strong base का जो conjugate होता वो acid होता और वो weak acid होता ये ध्यान रखना है और vice versa weak base होता तो उसका conjugate acid strong acid होता तो ये point को आपको ध्यान में रखना है अब हम application की बात करते हैं question number one में which of the following cannot act as Lewis base तो Lewis के according base वो नहीं है जो लोन प्यार ना दे सके ध्यान से देखो यहां पर nitrogen के पास लोन प्यार होगा bonding का concept लगाना है यहाँ पे sulfur के पास loan pair होगा क्योंकि 4 bond बनाया है यहाँ पे PCL5 में कोई loan pair नहीं है तो यही Lewis base नहीं हो सकता तो option C हो जागा क्योंकि यहाँ पे CLF3 में chlorine के पास 2 loan pair तो Lewis के according very simple हो इस पे ज़्यादा question पूछे जाते हैं तो ध्यान रखना है next question is water amphoteric behavior of water is explained by water amphoteric है nature में that means यह acid का भी काम कर सकता base का भी तो कौन सी theory से explain होता है तो Lewis के according अगर ध्यान से देखो तो water के पास क्या है loan pair तो यह Lewis base का काम कर सकता है लेकिन यह loan pair accept नहीं कर सकता कोई vacant or vital नहीं है तो इसलिए Lewis तो इसको explain नहीं कर सकता आरिहनियस के according यह H plus दे सकता है राइट बट OH मानस accept नहीं कर सकता तो इसलिए यह भी नहीं explain कर सकता बट ब्रॉंस्टेट के according यह explain हो जाएंगे क्योंकि water amphoteric कैसे है तो जैसे water की reaction आप NH3 से कराओगे तो यहाँ पे water NH3 को H दे देगा तो NH4 पलस बन जाता है और OH मानस तो water ने क्या दिया इसको H plus तो यहाँ पे water किसका काम कर रहा है आपका Acid का तो यह कौन हो गया Base similarly अगर यहीं पे water की reaction सपोर्च करो आप H2S से कराएंगे तो क्या होगा तो यहाँ पे water इससे H plus ले लेगा तो खुद क्या बन जाएगा H3O plus और Hs minus क्योंकि sulfur बड़ा साइज है इस पे minus ज्यादा stable होगा इसलिए हमने H O minus नहीं बनाया OH मानस नहीं तो यहाँ पे क्या हुआ तो ध्यान से देखो इसने H plus लिया तो यह base का का काम कर रहा है और यह acid का तो water can act as acid as well as base according to bronze state concept और यहाँ पे उसका verification है तो इस point को ध्यान रखना है question number 3 में again similar type question which is Lewis acid तो Lewis के according acid वे जो loan pair accept कर सके loan pair कोन accept कर सकता है जिसके पास vacant orbital हो और किसके पास होगा तो वो बता दिया 13 group वाले यहाँ पे यह 15 है यह nitrogen 15 है यह तो first group का यह boron होगा आपका 13 तो इसी के पास क्यों हो क्योंकि उसके पास vacant orbital होगा next conjugate base of hydrojoic acid तो conjugate base पूछा right और hydrojoic acid लगा हुआ है तो hydrojoic acid HN3 को बोलते है और इसका conjugate base मतलब H निकाल देंगे तो क्या हो जाएगा N3 minus that is option B तो इस टाप से पूछा आ सकता आपको similarly fifth में correct order of proton affinity कौन जल्दी H पलस लेगा तो ऐसे question को कैसे करेंगे पहले आप इसको H पलस accept करा दो तो यह क्या बन जाएगा HI, HF, H2S, NH3 आप जो आपको concept देया था कि strong acid का conjugate base weak base होता है यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो ACD का order ऐसे आएगा HI सब जाद होगा फिर HF, H2S, NH3 और strong acid का conjugate base weak base है weak है मतलब वो H पलस जल्दी नहीं लेगा तो इसलिए proton affinity का order पूछा जाए तो फिर क्या हो जाएगा यह तो इस टाप से आपको करना रफिसर जैसा सोचना बता रहे अगर वो weak base है तो proton को accept जल्दी नहीं करेगा strong base है तो जल्दी करेगा तो इसलिए strong acid का conjugate base weak base होता है next question number 6 में इस टाप से आपको acid का equilibrium constant या dissociation constant दे दिया और आपसे पूछा गया यह basic strength का order बताओ तो very simple you know जिसका ka ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा acidic होगा तो यहाँ पर अगर मैं acidic order निकालता तो सबसे ज़्यादा ka value को होने है ध्यान दे 10 की power minus में है तो सबसे ज़्यादा आपका यह value है तो hf होता acidic फिर कोना जाता है hno2 फिर hcn और you know strong acid का conjugate base weak base होता है तो basic strength order पूछा है तो यह weak base हो जागा तो basic strength का क्या हो जागा f minus no2 minus और cn minus that means cn minus सबसे ज़्यादा strong base होगा फिर no2 minus last में f minus तो यह answer हो जाएगा तो ऐसे आपको करना है next इस टाइप से दे सकता है कोई diprotec acid है उसका k1, k2 given है तो overall dissociation constant बताने है that means यहाँ पर क्या कहना चाहरा हो कि जो h2a है वो ha minus और h plus में गया तो आपको k1 10 की power minus 5 है फिर यह ha minus आपका h plus और a minus 2 में गया तो 5 into 10 की power minus 10 है तो overall मतलब दोनों को add कर देना है तो यह cancel हो जाएगा तो h2a gives you 2 h plus right और a minus 2 तो add करते हैं तो equilibrium constant से आप जानते हो दोनों multiply हो जाएगा तो answer क्या हो जाएगा 5 into 10 की power minus 15 तो answer क्या रहेगा 5 into 10 की power minus 15 question number 8 में conjugate base of oh minus ऐसे question में बच्चे बहुत गलती करते हैं ध्यान दो conjugate base पूछा है किसका oh minus का that means acid का conjugate base होता है तो इसका मतलब यह खुद क्या है acid है और इसका conjugate base मतलब यह acid है तो उसमें एक hydrogen कम होना चाहिए तो कम वाला कौन कौन है यह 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 चुक्कि और रेटी spec minus है एक और hydrogen जाएगा h plus के form में तो minus 2 आएगा तो answer क्या रहेगा अपका D similarly conjugate base of 10 seconds तो conjugate base पूछा है that means यह खुद क्या है acid acid का conjugate base होता है और यह अगर acid है तो इससे एक hydrogen कम करना परेगा अभी आपको concept देया था always acid में एक ज़्यादा hydrogen होता है और conjugate base में उससे एक कम तो इससे एक कम कौन सा हो जाएगा द्यान से देखो HP of 4 minus 2 minus 2 क्या हो है क्योंकि एक minus था एक और hydrogen से जाने से एक और minus आजाएगा similarly question number 10 में which can act as brown state acid and base तो very simple brown state के according acid और base कौन वर्क कर सकता है तो जो H plus दे भी सके और H plus ले भी सके तो HSO4 minus में minus है तो ये H plus ले सकता है और H plus ले करके H2SO4 में चला जाएगा चूंकि इसके पास अभी भी एक H है तो दे सकता है SO4 minus 2 में चला जाएगा तो option A हो जाएगा ये क्यों नहीं होगा क्योंकि Na2CO3 में ओरेड़ी है carbonate iron हो गया तो अब ये H plus ले सकता है दे नहीं सकता NH3 में lone pair है तो ये H plus ले सकता है दे नहीं सकता OH minus में again ये H plus ले सकते है दे नहीं सकते है तो इसलिए ध्यान रखना है किस टाफ से question पूछे जा सकते है नाओ जाते जाते ग्यान की बाद that is very important कि कभी भी strong acid से weak acid बन जाएगा that means strong person weak person को replace कर सकता है but weak acid से strong acid कभी भी नहीं बनता वैसे ही strong base से weak base possible है ये reaction हो जाएगी but weak base से strong base नहीं बन सकता इस पर बेस प्रॉलम कैसे आ सकते है जैसे ये reaction दे दिया क्या ये reaction possible है कि नहीं तो आप acid वाले part को ठालो strong acid से weak acid बन रहा that means reaction हो जाएगी only acid वाले पर ध्यान देना जैसे इस case में आपको ये clearly मालूम है कि ये एक weak acid है acetic acid और यहाँ पर ये मालूम है कि ये strong acid है तो weak acid से strong बन रहा है तो ये reaction नहीं होगी तो ऐसे चार option create करके दे सकता है कि कौन से reaction spontaneous से non spontaneous से तो आप कर सकतो similarly जैसे क्या ये reaction possible है ऐसा पूछ ले तो यहाँ पर ध्यान से देखो तो HCl एक strong acid था H2O3 एक weak acid तो strong से weak बन रहा है that means ये reaction हो जाएगी बट अगर इस case में अगर आप ध्यान से देखें तो ये एक weak acid है और ये एक strong acid है weak से strong बन रहा है तो नहीं हो पाएगा तो बस इस point को ध्यान रखना ऐसे question कई बार पूछे गए Hello everyone कैसे हो आज की इस वीडियो lecture में मैं आपको जो tricks and concept दूँगा उस tricks ये concept से आएनिक equilibrium से आने वाले basic problem को आप within 1 minute में कर लोगे तो total में 10 point अभी बताने जा रहा हूँ उस 10 point को अच्छे समझना very easy है ये आगे भी problem में काम आएंगे तो point number 1 कि जो chemical equilibrium में K equilibrium define करते थे K equilibrium उसको K से represent कर सकता है या फिर अगर acid होगा तो K A लिख सकता है base होगा तो K B लिख सकता है salt के case में उसको K S P लिख सकते हैं तो ये सब एक ही बात है all are equilibrium constant and ये स्रीफ और स्रीफ temperature पे depend करता है that means जब temperature change करोगे तब ही change होगा बाकी चीज़ change करने से change नहीं होगा इस point को अच्छे समझ लेना point number 2 कि हमारा solvent इस chapter में fix होगया water water एक solvent है अब water में आप acid add कर दो base add कर दो salt add कर दो या कुछ भी मत add करो चाहे add करो या नहीं करो concentration of H plus and concentration of OH minus दोनों का product 10 की पार minus 14 के बराबर होगा that is also called ionization constant of water तो ये fix है at fixed temperature that is room temperature question में नहीं mention है तो यहीं लेंगे या फिर 99% question में temperature यहीं होगा जब तक के temperature को vary ना कराए तब तक आपका ये चीज वैलिड रहेगा चाहे आप acid add कर दो, base add कर दो, salt add कर दो कुछ भी add कर दो समझ के बात इसलिए pH plus POH का sum भी fix होगा आपका that is 14 और उसको PKW गोलेंगे ये चीज़े तब तक चेंड नहीं होगी स्रीफ 298 Kelvin के लिए आपको ये याद रखना है ये नहीं given होगा but other temperature पे आपको KW की value given होगा और एक और idea रहना चाहे क्योंकि water H plus OH minus में बिरेक होगा उसको ऐसे भी दिखा सकता है या फिर इस form में भी H plus और H three plus एक ही बात है तो यहाँ पे आप देख सकतो water को हम उसके ions में बिरेक कर रहे है तो heat देना परेगा ये एक इंडो थर्मिक प्रोसेस है और अगर इंडो थर्मिक है तो temperature बढ़ाएंगे तो KW बढ़ेगा किसलिए अगर temperature आपका ये 298 या 300 से जादा है तो उस case में KW की value 10 की power minus 14 से जादा होने माइनस 12 होगा इसमें भी बच्चे confuse रहते हैं क्योंकि minus power जतना कम होगा उतना value जादा और अगर temperature मेरा 300 से कम है तो फिर KW की value 10 की power minus 16 मतलब 14 से कम होगा तो जतना जादा power minus में होतना कम तो इस point का ध्यान रखना है temperature बढ़ाएंगे that means 298 से change किया तो KW तब change होगा otherwise ये चीज़े fix इधर वाली चीज़े fix clear point number 5 ये है कि always इस chapter में आपको H plus या OH minus के पीछे भागना है अगर आपको H plus मिल गया तो by default OH minus मिल चुका है या OH minus मिल गया तो H plus क्यों क्योंकि दोनों का product fix हो गया 10 की power minus 14 तो इसलिए always इस chapter में H plus का concentration किसी तरह निकाल लेना या OH minus का point number 6 अगर pH given होगा तो उससे H plus कैसे निकालेंगे very simple trick जहां से देखो जैसे pH 5.4 है तो इसका next nearest integer कोन हो जागा 5.4 का 6 और कितना extra add कर दिया अपने point 6 उसको minus कर देना that means 5.4 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ और यह जो integer होगा उसको 10 की power minus में जाने देना और यह जो value बचेगी उसको log की value से exist कर देना तो इसलिए H plus का दाएगा 4 into 10 की power minus 6 क्यों क्योंकि log 4.6 होता है समझगे बात और इसका ultra अगर आपको X that means H plus OH minus etc कुछ भी given हो तो फिर PX या PH, POH, PKW, PK कुछ भी निकानना हो तो अगर इस form में scientific form में लेके आ जाना है जो 10 की power minus में होगा उसको यहाँ ले लेना और इसके साथ log लगा देना with minus sign तो आपका यह answer आजागा तो यह दोनों ही point important है अगर pH given है तो H plus और अगर H plus given है तो pH कैसे निकालेंगे clear? point number 7 that is again very important we know neutral solution होगा तो उसका pH 7 होगा room temperature पे 7 से pH कम है मतलब solution acidic है और 7 से ज़्यादा मतलब basic है जतना ज़्यादा pH होगा उतना ज़्यादा basic जतना कम pH होगा उतना ज़्यादा acidic तो question को पढ़ने के बाद अगर आपने यह पता कर लिया कि आपका solution acidic है तो हमें answer का पता लगया हमारा answer 7 से कम होगा और अगर basic है तो हमारा answer 7 से ज़्यादा होगा pH का और अगर neutral है तो 7 हो जागा इसलिए इस point का importance है point number 8 P पर any power X होगा तो उसको minus of log X ऐसे define करते हैं इसलिए pH minus of log H plus POH minus of log OH minus तो यह आप जानते हो point number 9 that is very important अगर acidic character increase हो रहा है H plus increase होगा K increase होगा but pH कम होगा क्योंकि जतना ज़्यादा acidic उतना कम pH pka भी कम होगा लेकिन pH 7 से कम होगा यह ध्यान रखना है वैसी basic में अगर basic character increase हो रहा है OH minus increase होगे K b increase होगा right but POH कम हो जागा क्योंकि pH बढ़ेगा pH बढ़ेगा तो pH plus POH का साम 14 तो pH ज़्यादा हो रहा है तो pH को कम होना परेगा तो basic में pH बढ़ेगा but POH कम होगा PK भी कम होगा तो यह सब में confusion बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जहां पे भी pivot लग गया है तो वो कम हो जाता है acid में P लग गया तो कम हो गया अगर इन किछ कराएंगे basic में P लग गया तो कम हो जाएगा बट ध्यान दे basic है तो OH वाला pH वाला P लगा है लेकिन increase होगा और चुकि OH माइनस बढ़ रहा है तो H पलस को कम होना परेगा क्योंकि दोनों का product fix होने वाल है तो simple है दो number का अगर product fix है तो एक बढ़ेगा तो एक को घटना परेगा तो फिर ये total 10 point है जो basic problem को करने के लिए sufficient है इससे बार कुछ नहीं है Now question number 1 में 1 liter HCl solution था pH उसका 1 है उसको हमें convert करना है pH 2 में तो कितना volume water का add करना परेगा इस टाप के question कैसे करेंगे द्यान से देखो pH अगर आपका 1 है तो H plus का concentration कितना हो गया volume हो गया volume 1 liter है तो H plus का moles कितना होगे आपको द्यान से देखो तो 10 कि पर-1 अब हमें pH 2 चाहिए pH अगर 2 चाहिए मतलब H plus का concentration कितना चाहिए 10 कि पर-2 moles तो वही रहने वाले सिर्फ volume में change होगा तो यह क्या हो जागा moles by volume तो यहां से volume हम निकाल सकते है कितना add करना परेगा moles अभी भी 10 कि पर-1 और यह नीचे divide कर दोगो 10 कि पर-2 तो volume 10 liter होना चाहिए बट यहां पर बच्चे गलती करते है 10 liter total volume होना चाहिए जिसमें 1 liter तो था ही तो extra हमें कितना water add करना परेगा तो 9 liter यह चीद ध्यान रखना जल्दवाजी में गलती नहीं करना है तो 9 liter add कर देंगे तो 9 plus 1 10 liter हो जाएगा तो फिर pH 2 हो जाएगा similarly question number 2 में millimoles of calcium hydroxide required to produce 100 ml of pH 12 तो again pH अगर 12 है तो POH केतना हो जाएगा 2 यह क्यों निकाला क्योंकि यहां पर base है base के case में OH मिलेगा हमें और ध्यान से देखना कि calcium hydroxide break कैसे होगा तो calcium plus 2 में और 2 OH माइनस में यहां पर एक point और ध्यान देना है कि यहां पर हमें base का equilibrium constant नहीं किवन है that means यह strong base हो गया by default अगर strong हो गया तो आपको arrow एक ही दिखाना है यह सारे point है जो ध्यान से समझें आपको right तो 2 OH माइनस इस पूरे का concentration आपको कितना है pH 2 है तो OH माइनस कितना हो जागा 10 की पर माइनस 2 तो यह आपको 10 की पर माइनस 2 है तो हमसे पूछा गया है इसका millimoles ध्यान दें तो यहां पर ध्यान से देखो stoichiometry 2 है तो इसका 2 मोल के लिए इसका एक ही मोल लेना है तो इसका 10 की पर माइनस 2 है तो इसका उसका हाफ लेना पढ़ेगा तो इसका कितना जगा 10 की पर माइनस 2 बाइ 2 इतना मोल्स हमें चाहिए millimoles में तो हम निकाल सकते हैं तो this is equal to इसका milli moles कैसे निकालेंगे इसके milli moles जो हमें चाहिए right divided by volume आपको given है कितना hundred milli से milli cancel हो जाएंगे तो milli moles यहां से निकाल सकते हैं तो कितना आगया ध्यान से देखो 1 by 2 times of 10 की power minus 2 into 100 तो यह हो गया 0.5 लेकिन हमें answer कैसे करना है वो ध्यान से देखो x into 10 की power minus 1 तो इसको कैसे लिख सकते हैं 5 into 10 की power minus 1 तो हमारा answer x क्या हो जागा यहाँ पे 5 तो यह सब basic problem है लेकिन बच्चे गलती कर देते हैं आप से ना हो इसलिए ध्यान से समझ लेना question number 3 में h plus को change क्या गया है thousand के factor से तो pH में क्या change होगा तो you know कि जो h plus है अगर आपको given है concentration h plus तो pH क्या होता है minus of log h plus तो इसको क्या लिख सकते हो thousand को 10 की power 3 तो यह 3 बहार आएगा तो यह change होगा by a factor of 3 ऐसा एक ही option है तो by 3 से यह decrease हो जाएंगे अगर factor से increase कर आओगे तो ऐसे question को भी ध्यान में रखना है chemical equilibrium के concept से तो k3, k1 और k2 के बड़ावर हो जाएगा तो यह सब basic problem है बट आप से गलती नहीं हो इसलिए मैं समझा रहा हूँ next question number 5 में pH of 0.001 molar NOH का बताना है तो यहाँ पे ध्यान देना NOH से हमें OH मानस में लेगा direct OH मानस केतना हो गया 10 की पार मानस 3 कैसे क्योंकि यह strong base है कैसे पता लगा क्योंकि इसका equilibrium constant नहीं given है simple तो यह हो गया तो H plus केतना हो जागा 10 की पार मानस 11 कैसे क्योंकि दोनों का product केतना हो जाए 10 की पार मानस 14 इसलिए pH पूछा, यह दियान देना, तो pH कितना हो जागा, 11, अगर POH पूछता, तो वो कितना हो जाता, 3, तो इसलिए question को carefully read करना है, कुछ बच्चे गलती कर देते हैं, direct यह 10 की पावर मानस 3 देखता है, 3 कर देता है, वो POH हुआ, pH 11 हुआ, यहाँ pH पूछा गया, question number 6 में, aqueous solution of barium hard oxide contains H plus concentration आपको given है, तो barium hard oxide का कितना concentration होगा, X into 10 की पावर मानस 12 में यह given है, तो X की value बताना है, तो very simple, अगर H plus मालूम है, दियान से देखो, H plus कितना है, 5 into 10 की पावर मानस 3, तो OH मानस कितना हो जाएगा, दोनों का product 10 की पावर मानस 14 हो जाएगा, तो 2 into 10 की पावर मानस कितना हो जाएगा आपका, 12, तभी इन दोनों को multiply करोगे, तो देखो, 10 की पावर मानस 14 हो जाएगा, कैसे, 10 से 1 पावर कम हो जाएगा, तो 12 और 3 15, एक कम हो जाएगा, तो 10 की पावर मानस 14, तो यह OH मानस का आगया, अब barium hard oxide जो है, वह again आपको, उसका KV नही जाएगा, इसका half, तो कितना हो जाएगा, 10 की पावर मानस 12, इसका 1 mol लेंगे, तब इसका 2 mols मिलेगा, that is 2 into 10 की पावर मानस 12, जो हमें चाहिए था, तो इसका कितना लेना, 10 की पावर मानस 12, तो 10 की पावर मानस 12 है यह, तो X की value कितना हो जाएगा, 1, similarly question number 7 में, statement type था, कि pH of water increases if temperature increase, अगर temperature increase कराएंगे, तो KW increase होगा, यह H plus increase होगा, तो pH कम होगा, तो इसलिए यह false statement है, right, similarly dissociation of water is, तो water को dissociate करना है, break करना है, तो हमें energy देना परेगा, तो ETJ, endothermic process, exo नहीं होगा, तो यह सब पाउंट को ध्यान में रखना है, question number 8 में, pH of 10 की पावर मानस 4 molar, OH मान given है, add 330 Kelvin, right, तो इसलिए यहाँ पर temperature change किया, तो आपको देखो, KW की value दे दिया है, तो अगर KW यह है, तो PKW कितना हो जाएगा, 13.6, और we know PKW क्या होता है, pH पलस POH, यहाँ से POH आपको मिल जाएगा कितना, 4, क्योंकि 10 की पावर मानस 4 है तो, तो यह 4 put कर दो, यह pH, तो आ आपसे question पूछे जा सकते है, question number 9 में, pH of 5 into 10 की पावर मानस 2 molar NOH, again pH पूछा है, गलती नहीं करना है, तो आपको यहाँ से OH मानस का concentration मिल गया, 5 into 10 की पावर मानस 2, क्यों, क्योंकि strong base है, कैसे, KB नहीं given है, तो H plus केतना हो जाएगा, 2 into 10 की पावर केतना हो जाएगा, मानस में 13, कैसे, 5 to the 10, एक पावर कम हो जाएगा, तो H plus आ गया, तो pH केतना हो जाएगा, आपको बताया था है, इसको बाहर ले लो, मानस में, log 2, तो log 2 केतना होता है, 0.3, तो 13 में से 0.3 मानस करेंगे, तो केतना जाएगा, 12.7, तो answer क्या हो जाएगा, आपका D, similarly question number 10 में, pH 5.4 है, आपको अभी trick बताया था, 5.4 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 6 मानस 0.6, तो यह 10 की पावर में चला जाएगा, 10 की पावर मानस 6, तो यह option सब गया, यह हो सकते हैं, और 0.6 is log 4, close to 4 होना चाहिए, तो 3.98 close to 4 है, यह 3.68 नहीं है, तो option D, तो इस तरीके से आपको करना है, ग्यान की बात में, और that is very important, कि pH 1 से अगर pH 2 करना हो, तो concentration आपको ध्यान से देखो, 10 times से change करना पर रहा है, तो वही point माने दिखा है, कि अगर 1 times से increase कराना चाहरो, तो changes आपको 10 times से करना परेगा, जैसे 2 से 3 ले जाना है, तो change यहां से यहां तक में 1 का है, बट यहां से यह तक में आपको कितना change कराना पर रहा है, 10 times का, 1 by 10 को fit 10 से multiply करोगे, तबी, तो इसलिए ध्यान देना है कि pH में change slowly होगा, लेकिन concentration of H plus में change बहुत fastly होगा, 10 times का होता है, प्रॉक्स, हलो एवरिवन, कसका है, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग 3 टैप के solution का pH निकालेंगे, वो भी रफी सर के simple tricks and concepts है, तो पहला type है कि जब सिर्फ water है आपके पास, जो हम पानी पीते हैं वही water की बात करो, simple अगर water है, तो वीनों के उसमें H plus और OH minus, दोनों का concentration, same होता और equal होता है, that is 10 की power minus 7 molar, यह आपको याद रखना है, room temperature पर यह fix है, right, तो इसलिए pH और POH दोनों equal होंगे, और 7 हो जागा है, इसलिए water neutral होता है, right, इसलिए अगर practical feeling की बात करें, तो water को थोड़ा अगर हम boil करते हैं, तो उसका test अलग होता है, और water को अगर normal condition में पीतो हो, तो उसका test अलग होता है, क्यों, क्योंकि temperature अगर आप change करोंगे बेटा, तो फिर यह concentration H plus OH minus change होंगे, क्यों, क्योंकि equilibrium constant जो है, वो change हो जाता है, equilibrium constant स्रीफ और स्रीफ temperature के साथ vary करता है, इसलिए इस point का ध्यान रखना है, तो चुकि हमारा जो भी question आएगा, जब तक वो कुछ temperature mention ना करे, change ना करे, आपको change नहीं करना है, room temperature होता है, that is 298 Kelvin या 25 degree Celsius, तो उस condition में ये चीज़े fix हैं, ये आपको by default याद रखना है, इसलिए pH, pH, neutral water का, जब water में आपने कुछ भी अड़ने क्या है, तो fix है 7, और Kw 10 की पार minus 14 है, आपको ये भी मालूम है, कि room temperature पे pH plus pH का sum always 14 होगा, ये दोनों का sum भी fix है, एक fix number है 14, अगर pH ज़्यादा होगा, तो pH कम होगा, और अगर pH ज़्यादा होगा, तो pH, बट दोनों का sum 14 होगा है, तो पहले type का solution का clear है, right, second type that is very very important, कि अगर water में मैंने acid श्रीफ एट किया, ध्यान दे, water में श्रीफ हमने acid एट किया, अब acid में condition हो सकती है, कि आपने जो acid एट किया है, वो strong acid है क्या, या फिर वो weak acid है, या फिर वो mixture of acid है, mixture of acid में भी strong acid एक से ज़्यादा एट कर दिया, या फिर strong और weak acid दोनों एट कर दिये, right, तो ये सारे possibility हो सकती है, that means water में हमने सिर्फ acid एट किया है, तो very simple आप pH कैसे और ये कैसे पैचानेंगे, तो हमने बता दिया question में equilibrium constant की value आपको दे देगा, जो कि always 1 से less होगा, तो अगर वो equilibrium constant की value ka दे देता है, मतलब वो acid आपका weak हो गया है, नहीं देता है, तो वो strong है, very simple, तो weak acid में H plus का concentration कैसे निकालेंगे, concentration of H plus root under of that is घर के अंदर, right, root under of ka equilibrium constant into acid का जो concentration होगा, उससे आप निकाल लेंगे, right, क्यों ऐसे होगा, क्योंकि weak acid को H A, और जब भी weak acid होगा, तो double sign से देखाएंगे, equilibrium sign से H plus और A minus में बिरेक होगा, अगर इसका concentration T equal to 0 पे C है, तो इसका 0, 0 होगा, T equal to equilibrium पे अगर C में से C alpha गया, तो इसका C alpha, इसका C alpha बनेगा, 1 is to 1 ratio, right, इसलिए आप H plus दो तरीके से निकाल सकतो, अगर आपको dissociation constant alpha given है, तो उसको multiply कर देना है, acid के concentration से, या फिर equilibrium constant given है, तो root under of equilibrium constant into concentration of acid, यहाँ पे equilibrium constant भी हम निकाल सकते हैं, क्या हो जागा, इन दोनों का product, right, 1 is to 1 है, तो C square alpha square upon C into 1 minus alpha, 1, 1, C cancel हो गया, अगर alpha 1 से very less है, तो definitely फिर 1 minus alpha 1 के बरावर हो जागा, तो यह C alpha square यह हम लेते हैं, तो कहने का यहाँ पे simple मतलब है, week acid होगा, तो H plus fix है, root under of K into C, अगर strong acid हुआ, तो इसमें एतना जान जाटी नहीं है, क्योंकि strong acid आप कैसे पैचान होगे, K नहीं given होगा, single arrow से दिखाएंगे, तो जो acid का concentration होगा, Y H plus का हो जागा, अगर 1 is to 1 में break हो रहा है तो, ध्यान दे अगर यहाँ पे H2 है, 2 H plus अगर दे सकता है, diprotic acid है, तो इसके 1 more से इसका 2 में मिलेगा, इसलिए इसके C concentration से इसका 2C मिलेगा, तो इस बात का ध्यान रखना, तो यहाँ से direct आपको मिल जाएंगे, यहाँ से एक त H plus को add कर लेना है, इसलिए net H plus क्या हो जाएगा, H plus from all sources, all sources में कौन-कौन हो गए, एक खुद water, जो की fix था रहा है, 10 की power minus 7, फिर उसका जो acid आपने add क्या, वो सारे को जोर देना है, अब यहाँ पे जो ध्यान देना है, कि अगर आप 2 या 3 H plus को जोर हो, तो उसमें ध्यान द H plus का concentration, 10 की power minus 2 आया, और water का 10 की power minus 7 है, यह दोनों है, तो definitely यह बहुत छोटा हो गया, इसके compression में, क्योंकि 10 की power minus 2 आप समझे रहो, 1 by 100 है, यह 1 by 10 की power 7 है, तो इसको हम neglect कर सकते हैं, तो इसलिए H plus कितना हो जागा, 10 की power minus 2, तो इस point का यहीं मतलब और सबसे important है यह, कि अगर आप बहुत सारे sources हैं H plus के, तो उन सब को add कर रहो हो, कि इसमें जो सबसे बड़ा होंगे, उससे compare करना जो rest बचे हुए है, और अगर difference 100 से ज़्यादा का रहा है, तो neglect कर सकते हैं, जैसे मालिजे कहीं पे H plus 10 की power minus 3 है, plus 10 की power minus 6 है, plus 10 की power minus 7, ऐसा है आपको, 3 sources है, तो ध्यान decision का जाएगा, 10 की power minus 3, तो यह very very important है, कि एक से ज़्यादा sources जागर H plus के हैं, तो आपको क्या करना है, सब का add तो करना है, लेकिन add करते बगद ध्यान रखना है, कि difference 100 से ज़्यादा का है, तो neglect कर सकते हैं, इस point को एक example समझते हैं, suppose कर लिजे कि आप 100 rupees invest करतो, और आपका friend 1 rupees तो उसका कोई मतलब नहीं, right, very simple, तो वैसा ही, अगर difference बहुत ज़्यादा है, तो आप neglect कर सकतो, तो यहाँ से आपको H plus आगया मतलब pH आ चुका है, क्योंकि always हमें H plus निकलना है, pH क्या हो जागा, minus of log H plus, right, वैसे ही third tap क्या हो सकता है, base, तो बिलकुल इसके जैसा ही रहेगा बस difference क्या रहेगा, यहाँ पे direct H plus मिलता है, यहाँ पे आपको OH मानस मिलेगा, बाकि सारी condition सेम रहेगी, water में स्रीफ हमने क्या add क्या, base, तो base add क्या है, तो फिर से क्या क्या हो सकता है, weak base add क्या होंगे, strong base add क्या होंगे, mixture of base add क्या होगा, तो जो भी आपने add क्या, तो इस case मे direct OH मिलेगा, यहाँ पे H plus क्या था, root under K into C, base के case में उसका equilibrium constant को KB, तो KB into C, बाकि सब कुछ सेम रहेगा, इसलिए यहाँ से direct आपको क्या मिलेगा, POH, तो pH निकालना होगा, तो आपको क्या करना पर रहेगा, 14 minus POH, यहाँ पे direct क्या मिल जाएगा, आपको pH, बाकि सारी condition exactly से रहेगी, question number 1 में 600 ml, 0.01 molar HCl में mix क्या गया, 400 ml, 0.01 molar H2SO4, तो इस solution का pH क्या होगा, तो ध्याँ से देखो, यहाँ पे equilibrium constant दोनों acid का नहीं दिया, that means दोनों क्या है, strong acid है, तो हम H plus का sources निकाल लेंगे, तो इस से H plus आपको कितना मिलने वाला है, molarity into volume से multiply कर दो, तो ध्याँ से देखो, तो यह 6 mmol आपको आजाएंगे, किसका H plus का, right, और यहाँ से जो H plus आएंगे, ध्यान देना है, H2SO4 है, इसके 1 mol से 2 mol H plus मिलेगा, इसलिए यह 8 mmol आपको मिलने वाल है, right, तो total H plus के moles केतना होगे, 14 mmol, concentration की बात करेंगे, तो केतना हो जाएगा, 14 divided by, total volume is 1000, तो यह हो 14 into 10 की पर माइनस 3, right, concentration आचुका है, तो pH आपको बता रखा हो कैसे करता है, यह 3 वाले को आगे लियाना है, 10 की पर वाला, और यह log 14 माइनस में हो जाएगा, 14 को भी आप कितना लिख सकतो, 15, एप्रॉक्स में, log 15 अगर इसको लिख दिया, मैंने ध्यान से देखो, तो log 5 into 3, log 5, 0.7 होता है, log 3, 0.48, right, तो यह 1.18 हो जागा, तो 3 में से 1.18, मतलब 1.2 मानस करेंगे, तो कितना हो जागा यह, 1.8, तो your answer will be 1.8, तो ध्यान से देखो, बहुत इसली कर सकते हैं, right, तो इस पाइंट का ध्यान रखना, question number 2, एक weak acid है, कैसे पता लगा, क्योंकि k-even हैं और 1 से less है, तो weak acid, उसका pH बताना 0.02 molar है तो, तो आपको बता रखाऊं, direct H+, क्या हो जागा, root under of Ka, 2 into 10 की पार मानस 5, into concentration C, that is 0.2, तो यहां से देखो, यह point से 2 by 10, तो 10 की पार मानस 6, उसका root 10 की पार मानस 3, और 2, 2 का root, सिर्फ 2 हो जागा, तो यह हो जागा, 2 into 10 की पार मानस 3, तो again, यह scientific notation में आ गया, आपको बता रखाऊं, direct pH कितना हो जाएगा, 3 minus log 2, 3 minus log 2 is 0.3, तो that is 2.7, तो यह answer हो जाएगा, similarly, question number 3 में H2SO3 है, उसका Ka1 और Ka2 given है, pH of this molar H2SO3, तो यहां पे ध्यान देना है, Ka1 बहुत ही बड़ा है, Ka2 से, कैसे पता लगा, ध्यान से देखो, 10 की पार minus 2 है, और यह 10 की पार minus 8 है, तो इसको हम neglect कर सकते हैं, इसका कोई use नहीं है, कभी-कभी ऐसे भी question दे जाते हैं, और by the way, चुकी equilibrium constant given और 1 से less है, तो इसका अतलब यह weak acid है, तो again direct H plus क्या हो जाएगा, root under of Ka, तो यहां पे शिरिफ 1.7 into 10 की पार minus 2 बड़ा लेंगे, into concentration C, तो 0.558 है, इसको 0.6 के असपस ले सकतो, 17 सिखदा 102, जिसको 100 ले सकते हैं, तो यह 10 हो जाएगा, तो यह 100 और इसका point और इसका point आप ध्यान से देख सकतो, तो नीचे में 100 into 10 की पार minus 2, root under में, तो cancel हो जाएगे, तो यह 10 की पार minus 1, तो pH close में कितना जाएगा, 1, तो आप आपको calculation में भी बिल्कुल time नहीं लगना चाहिए, एक question इस type से पुझा सकता है, कि pH 3 है, concentration given है, तो k बताओ, तो k चुकि पूछा है, that means v k seed है, पर आभी बता है, concentration h plus क्या होता है, root under of k into c, बस यही formula यूच करूँगा मैं और बार, h plus निकल चुका कैसे, यहां से pH 3 है, तो h plus कितना जागा है, 10 की पार मानस 3, जतना यहां पर integer होगा, 10 की पार में जाने देना है, root under of k आपको निकानना है, और c कितना है, 10 की पार मानस 1, दोनों साइड square root कर देंगे, तो 10 की पार मानस 6 is equal to k into 10 की पार मानस 1, तो यहां से k कितना हो गया, 10 की पार मानस 5, तो इस type सब बहुत इजली कर सकते हो, तो यह चारो परवलम, acid से related था, यही चार टाइप के परवलम, base से related भी आ सकता है, बट ध्यान रखना है कि वहां से direct OH मानस मिलेगा, pH निकालना होगा, तो 14 में से मानस करना परेगा, तो यह चारो टाइप के परवलम आपको basic solution से भी पूछे जा स इसलिए जब एक से ज़्यादा sources हो, तो आपको सारे sources से पहले moles of H+, निकाले ना, और वो कैसे निकाल सकते हैं, molarity और volume को multiply करगे, क्यों, क्योंकि molarity volume को multiply कर देंगे, तो moles आ जाएगा, फिर उसके बाद उसको concentration में convert करना जरूरी है, तो फिर यह सारे most divided by total volume, तो आपको मिल ज कर दिया, तो acid base reaction हो जाएगी, तो फिर यहां पर minus आगा, जिसके बारे में हम next video lecture में बात करेंगे, तो इसलिए same nature का होना ज़रूरी है, acid में acid add करो, या base में base, और एक question इस type के भी पूशे जाते हैं, जो very important, बच्चे समें ज्यादा confuse रहते हैं, कैसे simple way में करना है, ध्यान स औरेड़ी आपके पास कोई HCL solution था, जिसका 1 liter था और उसका concentration 0.1 molar था, HCL था, इसमें आपने add किया 0.01 molar, एक weak acid HA, तो इस acid का degree of distortion alpha क्या होगा, तो बच्चे बहुत confuse रहते हैं, देखो कैसे करना है, चुकि यह weak acid है, तो इसको मैं equilibrium constant से दिखाऊंगा, और इसका Ka given है मेरे को, that is 2 into 10 की power minus 6, तो यह break कैसे होगा, very simple है, weak acid का आपको concentration given था, 0.01, right, starting में यह 00 होगे, अब क्या होगा, जब reaction आगे की तरफ proceed होगी, तो इसमें से कुछ इसका react होगा, इसका X बनेगा, इसका X, point यहाँ पर यह ध्यान देना है, कि H plus actual में है कितना, तो अगर ध्यान से देखो तो H plus मेरे पास केतना है, यह X और plus, यह already point 1, क्योंकि यह strong है, इसका K नहीं given है, तो point 1, चुकि यह जो X है, यह हम मान सकते हैं, यह already, आपको idea होना चाहिए, कि यह very very less होगा, क्यों, क्योंकि strong acid में आप weak acid को add कर रहो, तो strong वाले और उसको weak कर देते हैं, right, that is called common ion effect, तो यहा को मैं कैसी लिख सकता हूँ, K is equal to, concentration of H plus, that is point 1 plus X, that is actually point 1, तो वो हमने put किया, concentration of A minus, तो वो X put किया, और concentration of this, तो यह भी X इतना small होगा, कि 0.01 में से X minus करेंगे, तो कोई फर्क नहीं पर एगा, तो उसको 0.01 ही रखा हमने, और calculate किया, तो X is 2 into 10 की पर minus 7, तो इससे क्या है कि हमने जो assumption लिया, वो correct है क्यों, क्योंकि X is 2 into 10 की पर minus 7, जिसको अगर मैं point 1 में add करूं, तो कोई फर्क नहीं परेगा, और अगर 0.01 में से subtract करूं, तो भी फर्क नहीं परेगा, इसलिए हमारा assumption सही है, now हमसे पूछा गया, degree of distortion alpha, right, तो alpha क्या हो जाएगा, यहाँ से दि 2 into 10 की पर minus 5, right, तो यह point ध्यान रखना है, क्यों, क्योंकि आपको बताया था, अगर यह C होगा, तो 0, 0, और यह C minus जही C alpha के थे, तो यह C alpha, तो यह C alpha, तो यहाँ पे total A minus का concentration, अगर आप ध्यान से देखो, तो X है, that is C alpha है, X हम निकाल चुके हैं, और वही C alpha के बरावर है, C हमें मालूम है, तो वहाँ से alpha, DOD आ जाएगा, अगर वाटर में acid और base दोनों को एक साथ अगर add कर देंगे, तो ऐसे solution का pH कैसे निकालेंगे, वो भी रफी सर के simple tricks and concepts है, तो पहले ध्यान से समझो, कि अगर हमने water में acid और base दोनों को एक साथ अगर add कर देंगे, तो ऐसे solution क add कर दिया, तो क्या होगा, सबसे पहले acid base reaction हो जाएगी, right, acid base reaction बहुत ही fast होती है, सबसे पहले ये reaction हो जाएगी, तो जब भी acid or base react करते हैं, तो we already know salt plus water बनता है, इस water का कोई use नहीं है, क्योंकि already water में आपना add क्या है, तो इससे कुछ फर्क नहीं पढ़ने वाला, right, तो आपको solution को analyze करना है, कि उस solution में finally क्या बचा, तो तीन cases हो सकते हैं, right, एक cases वो कि सिर्फ solution में salt बचा हुआ है, और वो कब हो सकता है, जब आप acid और base उसी ratio में लिए, जिस ratio में इसके stoichiometric coefficient है, तो ये completely react हो जाएंगे, और solution में सिर्फ salt बचेगा, तो ऐसे case में उसको salt hydrolysis का problem बोलेंगे, और इसका pH कैसी निकालेंगे, तो रफी सर का simple trick आज की इस video lecture में मिल जाएगा, आपको, दूसरा case क्या हो सकता है, कि आपने जो acid लिया, वो excess में ले लिया, तो फिर क्या होगा, acid अगर excess में ले लिया है, तो पहले acid based reaction होने से salt तो बनी जाएगा, और जो acid excess में जो unreacted है, वो भी बच जाएगा, तो इसलिए दूसरा case क्या हो सकता है, कि salt तो है ही solution में, प्लस जो extra acid लिया, unreacted acid वो भी left है, अब जो वो acid है, उस पे condition है, अगर वो acid weak acid हो गया, तो फिर acidic buffer हो जागा, that means acidic buffer होने के लिए salt का होना जरूरी है, प्लस weak acid, और ये salt कैसा होना च ये, और weak acid तो acidic buffer बोलेंगे, अगर suppose that कि वो acid strong acid है, तो फिर ये simple acidic solution का question हो जाएगा, और ऐसे case में, हेच पलस का concentration कैसे निकालेंगे, जो unreacted, जो left acid का concentration है, उससे आप हेच पलस निकालेंगे, फिर वहाँ से pH निकालेंगे, इसको हम next video lecture में discuss करेंगे, similarly, एक condition क्या हो सकता है, कि sir, base को extra ले लिए तो, तो अगर अपने base को extra ले लिया, तो solution में salt बजेगा, पलस जो वो unreacted base है, वो बचेगा, again, वो base, अगर weak base हो गया, तो basic buffer, again, basic buffer बनने के लिए, weak base strong acid से बना हुआ salt, पलस weak base होना चाहिए, right, और दूसरा condition कि अगर वो base strong base हो गया, तो simple ये basic solution का question हो ज निकालेंगे, जो unreacted base है, उसके concentration से, उससे आपको pH मिलेगा, फिर pH निकालने के लिए 14 में से minus करेंगे, तो ये basic concept है, जो रफी सरना आपको समझा दिया, उसको apply कैसे करना है, तो वो भी very simple है, ध्यान से देखो, यहाँ पे मैंने acetic acid लिया, barium hard oxide, तो ये acid होगे, ये base, और लेता हूं, इसके one mole लेता हूं, that means, देखो, जो stachometry है, उसी ratio में हमने moles लिया, right, जरूर नहीं है कि two होगा, तो two ही लो, अगर ये four mole लिया, तो इसको two moles लेना है, that means, ये two is to one ratio में होना चाहिए, right, क्योंकि इसका stachometry two is to one ratio में, तो जो moles लिया है, उसका भी ratio अगर two is to one में है, तो ऐसे case में solution में सिर्फ क्या बचेगा, salt, तो ये salt hydrolysis का problem हो जाएगा, जो अभी हम discuss करेंगे, clear है, दूसरा case क्या हो सकता है, क्या आपने acid का one mole लिया, और इसका two mole लिया, तो अब यहां पे ध्यान से देखो क्या हो गया, कि base आपका ज्यादा हो गया, क्यों, क्योंकि यहां ratio कैसा आ रहा है, one is to two का, जबकि हमें क्या चाहिए था, two is to one का, right, तो acid come amount में, base excess amount में, तो फिर यह ऐसे case में salt तो बनेंगे ही, right, plus यह base बच जाएगा आपका कुछ ना कुछ, तो salt plus base हमारे solution में रहेंगे, right, तो इसलिए यह basic solution हो जाएगा, क्योंकि यह strong base होते हैं, यह आपको बता रखाओ, barium का hydroxide जो है वो, strong base की category माते हैं, या फिर इसका KV नहीं given होगा, तो भी आप पैचान जाओगे, तो यह basic solution से हम निकालेंगे, that means, जो lift base का concentration होगा, उससे OH मानस आएगा, फिर उससे PO होचाएगा, फिर 14 minutes से मानस करेंगे, तो pH होचाएगा, तीसर acid आपका excess amount में आप देख सकतो, और base less amount में, तो यह reaction होगी, तो salt तो बनेंगे, right, plus आपका, यह acid बच जागा, कुछ ना कुछ amount में, तो यह salt और acid बच गया, चुकि यह acid, एक weak acid है, acidic acid है, इसका K given होगा आपको, तो इसलिए यह क्या होजागा, फिर acidic buffer का question होजागा, तो very simple ह इस type के question को deal करना, only thing is कि आपको क्या गर सकता, direct mole ना देगर के mass देदेगा, तो पहले moles निकाल लो, right, या फिर हो सकता है कि इसका आपको number of particle देदे, anyhow आप पहले moles निकाल लेंगे, mole के according आपको पता लग जागा, कि आपके solution में है क्या, mole निकालने में अगर किसी को problem होती है, mole concept के problem को solve करने में, अगर किसी को problem है, तो हमारा simple mole concept का video lecture भी देख सकते हो, now, रफी सर का वो trick, जिससे आप salt hydrolysis से आने वाले किसी भी problem को बहुत easily कर लोगे, तो ध्यान से देखो, क्या होगा, acid और base जब रियक करेंगे, तो salt परस water बनेगा, right, आपको analyze करना बता दिया, दो तरीके से, जो acid और base आपको question में given है, वो उसी ratio में लिएगे हैं, जिस ratio में उसके stoichiometric coefficient है, तो अगर इसके moles, acid और base के stoichiometric coefficient के ratio में, तो यह salt hydrolysis का problem है, या फिर अगर question में स्रीफ और स्रीफ salt के बारे में information है, तो भी वो salt hydrolysis का problem है, और ऐसे solution का pH कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए यहाँ है, trick, trick का point क्या है, very simple, मैंने एक tabler form में बनाया है, table देखके नहीं डाना बहुत easy है, जहाँ से देखो, serial number type, type कहने का मतलब, जो आपने acid और base लिया, वो किस type का लिया, यहाँ पे SA का मतलब है, strong acid, और strong acid कौन होते हैं, बता रखाऊं, यह 6 NIN वाले, CL-, BR-, I-, CL-4-, NO-3-, SO-4-2, यह by default strong acid है, और दूसरा कैसे पैचानेंगे, इसका equilibrium constant नहीं given होगा, क्योंकि यह very very greater than 1 होगे, similarly, SB का मतलब strong base है, strong base में 5 के टानाते हैं, sodium plus, potassium, rubidium, cesium, first group वाले, second group वाले, last वाले, barium, दूसरा कैसे पैचान सकते हैं, इसका KB आपको question में नहीं given ह होगा, right, WA का मतलब है, weak acid, WB का मतलब weak base, तो salt कैसे कैसे बन सकते हैं, ध्यान से देखो, strong acid, strong base, that means, acid base strong लिया, base भी strong लिया, तो जो salt बनेंगे, उसको बोलेंगे, strong acid, strong base से बनावा salt, similarly, weak acid, strong base हो सकता है, या फिर weak base, strong acid हो सकता है, या फिर weak acid, weak base, यहीं चार हो सकते हैं, right, combination म तो यह हो गया, पहचानेंगे कैसे, तो कि वो strong acid, strong base से बनाए, तो very simple, example भी लिया रखा, जैसे sodium plus, यह strong base से आया हुआ है, CL minus, यह strong acid से आया हुआ है, तो अगर strong base के cation हो, और strong acid के anion हो, तो उससे बनावे salt को बोलेंगे, strong acid and strong base से बनावा है, जैसे example, NAC, जैसे इसको अगर पहचानना हो, sodium acetate, तो sodium strong base से आया हुआ है, और acetate आयन दियान से देखो, इसमें नहीं है, और इसका K आपको given भी होगा question में, तो वहाँ से पता लग जागा, यह weak acid है, तो यह weak acid strong base से बनावा salt है, similarly, ammonium chloride, CL minus आपका strong में आ गया, लेकिन ammonium strong base में नहीं है, तो यह weak base strong acid से बन acid weak base से बनावा salt है, तो यह just मैंने एक example दिया है, आप कैसे पैचानेंगे, अगर anion, in 6 anion में से कोई है, तो strong acid हो गया, cation in 5 में से कोई है, तो strong base हो गया, और उसके बाद रेस जो भी बचे हैं, वो weak है, तो पैचान लेंगे, solution का nature, very important, आपको question का एक idea हो जाएगा, कि उस question क answer कहां तक जाने वाला है, अगर आपका salt strong acid strong base से बना हुआ है, तो solution neutral होगा, इसलिए pH उसका fix हो जाएगा, 7, right, आपको calculate करनी जो था नहीं है, अगर salt जो वो weak acid strong base से बना हुआ है, तो जो strong होगा, वही जीतेगा, right, simple सी बात है, तो strong कोन है, base, इसलिए solution कैसा रहेगा, basic, और basis solution का pH क्या होता है, 7 से जादा, तो answer आपका जो भी आने वाला हो, 7 से जादा वाले को tick करना है, similarly, weak base strong acid, तो यहाँ पे strong कोन है, acid, जो strong होता है, वही जीतता है, solution कैसा हो जागा nature में, acidic, that means हमारा answer 7 से less होने वाला है, similarly, दोनों ही अगर weak हो, तो फिर ऐसे case में कैसे करेंगे, करेंगा कि इन दोनों weak में भी कौन जादा strong है, तो जो जादा strong होगा, solution ग्रेंचर वैसा होगा, अगर दोनों ही equal हो गया, दोनों का K A, K B equal हो गया, तो solution फिर आपका neutral हो जाएगा, अगर K A जाधा है, that means acidic ज़्यादा हो गया, तो solution acidic हो जाएगा, K B जाधा है, that means basic हो ज़्य वेसिक होगा तो इसमें कुछ भी हो सकते हैं इसलिएятся की वैलू कुछ भी आ सब्सक्राइब कर लेका तो हाइड्रोलीसीस नहीं होगा यहाँ पर वाटर उसे रियक्ट नहीं करेगा तो इसलिए यहां पर दोनों ही है इसलिए किसी का भी हाइड डॉलिसिस नहीं होगा जो वीक होते हैं उसका हाइड डॉलिसिस होता है बस इतना ध्यान रखो यहां पर वीक को ने acid, तो acid का anion होता है तो anion का यहांपर hydrolysis होगा जैसे इस case में CH3CO- का hydrolysis होगा, similarly यहांपर weak base है, तो ammonium iron, that means katein का hydrolysis होगा, और अगर दोनों weak है, तो दोनों का होगा तो hydrolysis किसका होता है, जो weak होते हैं, solution का nature कौन decide करता है, जो strong होते हैं very simple, now आपको question में क्या given होगा, तो चुकि यहांपर दोनों ही strong है, तो k, kb आपको नहीं given होगा यहांपर weak cone है acid, तो इसलिए उसका k आपको given होगा, तो उससे पता लग जाएगा कि weak acid है, यहांपर weak cone है base, तो उसका kb given होगा और यहांपर चुकि दोनों ही weak है तो k और k भी दोनों given होगा clear point, अब सबसे important कि हम pH कैसे निकालेंगे, pH निकालने के मतलब होगा है, हेज़ पलस का concentration निकालना परेगा, very simple सबसे important, हेज़ पलस आप कैसे निकालेंगे, अगर वो strong acid, strong base से बना हुआ है तो फिर दिक्कत ही खतम हो गए 10 की power minus 7 हो जाएगा, that means pH यहांपर आपका 7 हो जाएगा जो यहां कर दिया, तो यहां कुछ calculate नहीं करना है, अगर वो weak acid strong base से बना हुआ है, तो हेज़ पलस का concentration directly आप लिख सकतो, root under, द्यान से देखो, तीनों में root under होगा, और kW सम्में उपर रहेंगे, water का hydrolysis constant, क्या होता है h plus और oh minus का concentration का product, जो के fix है 10 की power minus 14, इसलिए हमने इस column में kW की value लिख दिया है, यह by default आपको मालूम है 10 की power minus 14 put करना है तो यह fix है now, concept यहाँ पर क्या है a for acid, a for above तो acid अगर होगा तो उसका equilibrium constant को उपर में रखना है b for base, b for below अगर base होगा तो उसका kb को नीचे रखना है, और यहाँ पर जो c है, उसका उतलब है concentration तो जैसे अगर मुझे weak acid strong base से बना हुआ solution का h plus निकाना है तो जहाँ से देखो kw उपर k a, a for acid, a for above तो यह उपर है, तो आपका concentration salt का नीचे हो जाएगा similarly अगर मुझे इस case में निकाना हो that means weak base strong acid में तो आपको given क्या होगा kb, h plus का concentration क्या हो जाएगा root under of kw always उपर, चुकि b for base b for below, तो kb नीचे है तो c कहाँ चला जागा, उपर very simple, और यह square root है यहाँ से h plus आया, pH आप निकास सकते हैं, similarly अगर k, kb दोनों given है, तो क्या करना है very simple, h plus का concentration, kw always उपर a for acid, a for above, तो k उपर और b for base, b for below तो kb नीचे, तो इस case में concentration आएगा ही नहीं, इसलिए एक important case हो जाता है, कि weak acid, weak base से बने हुए salt का pH उसके salt के concentration पे depend नहीं करता है, वो depend करता है k, kb पे, अब इसमें अगर k बढ़ा होगा तो solution, acid हो जाएगा kb बढ़ा होगा, तो solution, basic हो जाएगा, तो I hope यह वाला कैसे निखना है, h plus का concentration is equal to root under of, that's okay, kw always उपर, उसका question को read करो, k given होगा तो उपर कर देना, kb given होगा तो नीचे, concentration अगर a उपर है तो नीचे, अगर b नीचे है तो उपर, और अगर दोनों ही वीख है, kb दोनों ही दे दिया तो फिर concentration लेना नहीं है direct k उपर, kb नीचे तो इससे easy trick बेटा आपको कहीं नहीं मिल सकता, अब हम इसको apply करका आपको बताते हैं now application की बात करते हैं, question number one में pka5 है, pH of 0.05 molar sodium acetate का बताना है, तो ध्यांस देखो sodium acetate है, तो यह sodium strong base से आया है और यह weak acid से कैसे पता लगा pka given है, pkb नहीं given है, right, तो यह solution strong base और weak acid से बना हुआ है, तो solution basic होगा, तो pH 7 से ज़्यादा होना चीए, तो यह option गया आपका, इन तीनों में से कोई होगा और कैसे निकाल लेंगे, तो सिर्फ salt का information है, तो आपको direct बोला है, हेच पलस का direct concentration अप लिख सकतो हो, root under of kw, 10 की पावर माइनस 14, ka given है, बट ध्याद है, pka 5 है, तो ka कितना हो जाएगा, 10 की पावर माइनस 5, तो ka 10 की पावर माइनस 5, a for acid, a for above, और concentration salt का आपको given है, 5 into 10 की पावर माइनस 3, तो यहाँ से दियान से देखो, 14 और 5 19 हो गया, 19 में से 3 जाएगा, तो 16 तो यह 1 by 5 into 10 की पावर माइनस 16, तो यह निकालोगे, तो root under of 1 by 5, 10 की पावर माइनस 8, तो यहाँ से पता लगा, यह 8 होगा और यह plus में something होगा, तो 8 plus वाला answer, एक ही है, 8.5 plus में क्यों, क्योंकि 5 नीचे में, तो माइनस और वो माइनस plus हो जाएगे, क्योंकि माइनस अफ लॉग root under of 1.5 होगा, तो इस steps आपको करना है, पूरा calculation नहीं करना है, next question number 2 में, किस step से भी दे सकता है, कि 20 ml 0.1 molar ammonium hard oxide को अगर mix किये, 40 ml 0.05 molar HCL से, तो pH बताओ, तो अब पहले ध्यान से देखो, कि यहाँ पे KV given है, यह base हो गया, weak base, और acid है, इसका कुछ ने given है, तो strong acid, इनका अगर millimoles निकालोगे, तो 20 into 0.1 कितना हो जाएगा, 2 millimoles, और इनका निकालोगे, तो 40 into 0.05, तो इसका भी क्या हो जाएगा, 2 millimoles, तो यहाँ पे जितना acid लिया, उतना ही base, क्यों, क्योंकि reaction जब होगी, तो NH4OH और HCL gives you NH4CL plus water, दोनों का stoichiometry ratio, 1 to 1 का है, तो आपने 2 millimoles, 2 millimoles लिया है, तो solution में सिर्फ क्या बचेगा, अमारे पास salt, और यह salt कैसा बना हुआ है, strong acid, weak base से, वो कैसे पता लगा, KV given है, तो solution acidic होगा, PS7 से less होगा, तो सम्में है, अब हमें option चेक करना है, तो आपको H plus, इस case में direct बता है, कैसे निकाना है, root under of KW, 10 की power minus 14, A for acid, A for eva, B for base, B for below, तो यह नीचे जाएगा, 10 की power minus 5, और इसका concentration, salt का concentration कैसे निकले गए, तो इसके 2 mmol से, divided by total volume, add करना नहीं बोलेंगे, 40 plus 20, that is 60, तो यह हो जाएगा, 1 by 30, तो आप इसको कर दो, 1 by 3 into 10, तो आप यहाँ ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या हो जाएगा, 1, 5 में से एक चला जाएगा, तो 10 की power minus 4, उपर जाएगा, तो 10 की power minus 10, जो की 10 की power minus 5 में बाहर निकलेगा, और into root under of 1 by 3 रहेगा, राइट, आपको मालूम है कि यह 5 हो जाएगा, और चुकि यह नीचे में हैं, तो मपलस हो जाएगा, 5 point something, ऐसा एक ही option है, C, आपको पूरा calculate नहीं करना है, तो इस type से question आ सकते है, जहाँ पर आपको, यहाँ पर एक और कर सकता है, कि वो mass दे दे, mass से पहले moles निकलो, फिर आपने analyze करो, right, question number 3 में, ammonium phosphate है, PKA, PKV given है, pH बताना है, तो चुकि हमें, KA, KV दोनों given है, that means, यह दोनो, weak acid, weak base से बनावा salt है, तो ऐसे case में, pH मैंने आपको direct बताया है, H plus is equal to, root under of, KW, 10 की पार minus 14, KA, तो KA कितना हो जागा, 10 की पार minus 6, और KB, तो KB कितना हो जागा, 10 की पार minus 4, तो यहाँ पे आप पूट कर दो, 10 की पार minus 4, कितना हो गया, तो यह 10 की पार minus 8, हा जागा, root का, तो pH कितना हो जागा, 8, और वैसे भी हमें एक idea था, कि 7 और 6 नहीं हो सकता, क्यों, PK, PK भी equal नहीं है, और चुकि, PK भी कम है, इसका उतलब के भी ज़्यादा होगा, solution basic होगा, तो answer हमारा 7 से ज़्यादा आना चाहिए, तो इन दोनों में से कोई होगा, तो एक तरीके साब option तक पहुच जाओगे, option को इस तरीके से eliminate भी करना है, question number 4 में, 0.01 molar, HCL, NOH, CS3, C1N, और NACL का pH order, तो यहाँ पर द्यान से देखो, यह जो है, सबका concentration से में, यह जो है, वो एक strong base हो गया, यह strong base weak acid से बना हुआ salt हो गया, यह सिरिफ salt है, strong base और strong acid से बना हुआ, और यह सिरिफ आपका strong acid है, तो जितना ज्यादा acidic pH उतना कम, तो pH का order अगर पूछा जाए, तो सबसे ज़्यादा NOH का pH होगा, उसके बाद आपका यह strong base weak acid से बना हुआ salt, CS3, CO, NA का होगा, फिर NACL, neutral, PS7, और फिर HCL, तो इस सबसे पूछ सकता है, अगर POH का पूछता है, तो इसका उल्टा हो जाता, तो जस्ट में एक idea देना चारों बेटा, यह 5 पूछता है, कि किस तरीके से question को पूछा जाएगा, और कैसे आप easily करेंगे, Raffi sir के simple trick से, question number 5 है, which cannot hydrolyze, तो hydrolyze कोने हो सकता है, जो strong base का catan होगा, या strong acid का anion होगा, तो इसमें ध्यान से देखो, और की तो hydrolysis होगी, इसमें ammonium hydrolyze हो जाएगे, CL नहीं होगे, क्योंकि strong acids है, बट overall salt hydrolysis होगा, और यहाँ पे दोनों का होगा, क्योंकि दोनों ही weak से हैं, right? Hello everyone, कसका है, आज की इस video lecture में, मैं आपको जो tricks and concept दोंगा, वो buffer solution से related होगा, और buffer solution जो होते हैं, वो दो type के होते हैं, एक acidic buffer और एक basic buffer, तो आप कैसे पैचानेंगे, कि question acidic buffers है, तो very simple, दो tricks है, रफी सर के पास, पहला तो यह कि question को पढ़ने के बाद, अगर question में weak acid का, कुछ concentration given है, और weak acid strong base से बने हुए, salt का अगर कुछ concentration है, तो फिर वो acidic buffer का question, right, weak acid कैसे पैचानेंगे, उसका equilibrium constant given होगा, और strong base कैसे पैचानेंगे, कि उसका equilibrium constant नहीं given होगा, दूसरा पैचानने का तरीका क्या है, कि आपको question में, weak acid का कुछ concentration given होगा, नहीं तो उसके कुछ amount given होगे, या moles given होगा, और strong base के कुछ concentration, या amount या moles given होगे, but the condition is, कि ये दोनों जिस stoichiometric ratio में react करेंगे, उसके according, इसका moles ज़ादा होना चाहिए, इसका concentration ज़ादा होना चाहिए, right, that means, after the reaction, आपका क्या हो बचेगा, some amount of weak acid, और weak acid strong base से बनावा salt, तो वही point है यहाँ पे, कि after the reaction analyze करो, अगर weak acid and weak acid strong base से, बनावा salt दोनों present है, तो acidic buffer, या फिर before the reaction analyze करो, कि जो weak acid और strong base given है, तो weak acid का moles या concentration ज़ादा है, strong base से, तो ये दोनों ही कैसे आप पैचान लोगे, very easily कि ये acidic buffer का question है, acidic buffer के question का pH कैसे निकालेंगे, तो very simple, P, K, A, plus log of concentration of anion by concentration of acid, acid कौन सा, जो left after direction जो बचा है, जैसे यहाँ पे, जो starting में given है, वो नहीं, reaction होने के बाद कितना बचा, वो put करेंगे, यहाँ पे already after direction है, तो जो given है, वो put करेंगे, clear रहे, P, K, A, कैसे निकालेंगे, अगर K, A, given हो, तो K, A, always of scientific notation में लिख लेंगे, जो कि sum X into 10 की पार, minus Y होगा, तो P, K, क्या हो जागा, यह Y को आगे लियाना है, integer type में, और minus में log X हो जाएगा, right, इसका भी tricks में, log calculation में दे रखाऊ, यहाँ पे, concentration of NIN का अतलब, जो भी आपका salt है, उसको आप break करेंगे, और break करने के बाद, NIN का concentration अप लेंगे, right, अगर वो salt, 1 is to 1 ratio में break होता है, तो जो salt का concentration होता, वह ही NIN का होता है, इसलिए उस condition में वो correct है, बट जैसे इस case में, मैंने especially यह लिया है, यहाँ पे अगर इसका concentration C-S है, तो NIN का 2C-S होगा, क्यों, क्योंकि इसके एक मोल से, इसका केतना मिर रहा है, दो मोल्स, इसलिए यहाँ पे always concentration of NIN put करना है, अगर वो salt 1 is to 1 ratio में break हो रहा है, तो फिर फर्क नहीं परेगा, जो salt का concentration है, यहाँ इसका concentration हो जाएगा, बट other ratio में break हो रहा है, तो आपको ध्यान देना है, और इस solution का answer, आपको already clear है, कि 7 से less आएगा, PS 7 से less होगा, क्योंकि acidic buffer है, इसका exactly दूसरा part है, that is basic buffer, तो सब कुछ को आपको क्या कर देना, reverse manner में सोच रहा है, basic buffer में base आप weak होना चाहिए, ध्यान दे, अगर acidic buffer बोलेंगे, तो acid weak होना चाहिए, basic buffer में base weak होना चाहिए, और weak base strong acid से बना हुआ salt होना चाहिए, अगर इन दोनों का concentration, माल लेते हैं, इसका concentration X और इसका Y है, तो अगर दोनों का concentration question में given है, that means वो basic buffer का question है, या फिर दूसरा तरीका है पहचाननेगा, कि आपको weak base given होगा, यह कैसे पहचानने होगे, इसका आपको KV given होगा, और strong acid आपको given होगा, यह कैसे पहचाननेगे, इसका equilibrium constant given नहीं होगा, तो again, इनके concentration, या इनके moles, should be greater than acid के concentration, या मोल से होगे, तब ही यह basic buffer होगा, basic buffer में pH कैसे निकालेंगे, तो direct pH नहीं आएगा, पोह आएगा, बाकी सारी conditions सेम रहेगे, यहाँ पे pH था, तो यहाँ पे pH कर देनाए, यहाँ पे PKA था, acid weak था उसका equilibrium कोशे, यहाँ पे PKB होजागा, base weak है तो base का equilibrium constant, प्लस log of, यहाँ पे NIN था, तो यहाँ पे cation होजागा, यहाँ पे acid था, तो यहाँ पे base होगा, सबको reverse manner में कर देना है, K होगा, तो KB से replace कर देना है, NIN है तो cation से, acid है तो base से, pH है तो POS है, तो यहाँ से POS निकला, pH निकलना होगा, तो कैसे निकलनेंगे, 14 minus POS है, right, again, same point KB, अगर आपको इस तरीके से, scientific notation में given हो, तो क्या होजागा, PKB Z minus log T, right, again, यहाँ पे cation का concentration पूट करना है, salt का नहीं, salt का नहीं इसलिए, क्योंकि अगर salt कैसे break हो रहा है, उसके cording, 1 is to 1 में होगा, तो फिर, वही पूट कर सकते हैं, बड़ जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे इसके 1 mol से आपको, इसका 2 mol मिनने वाला है, तो अगर इसका concentration C1 है, तो actually इसका concentration केतना पूट करना पड़ेगा, आपको 2C1, इसलिए यह ध्यान रखना है, अगर इसका answer का range आपको clear है, क्योंकि pH 7 से greater होगा, तो जो option given होगे, तो इसमें pH 7 से greater वाले ही, हम tick कर पाएंगे, और यहाँ POH 7 से less होगा, तो question को carefully read करना है, कि basic buffer में पूज क्या रहा है, pH या POH, तो यह हमारा trick का point, अब हम application की बात करते हैं, now question number 1 में, 20 ml.1 molar NOH is added to, 50 ml.1 molar CS3 COH, pH आपको बताना है, PKA given है, तो देखो इस question को पर करके, मैं कैसे idea लगा रहा हूँ, कि यह acidic buffer का, कैसे द्यान से देखो, आपको सबसे पहले क्या गया है, base दिया NOH, और इसका K भी नहीं दिया, that means a strong base है, और यह एक acid दिया है, इसका PKA given है, मतलब weak acid है, और द्यान देख दोनों का एक तरह से, आपको moles given है, तो Vino की NaOH और CH3 COH जब react करेंगे, तो you will get CH3 CONA salt plus water, तो इसका केतना द्यान से देखो, 20 into 0.1, तो यह कितना हो जाएगा, 2 millimoles, यह 2 millimoles है, acid के कितने द्यान से देखो, 15 into 0.1 करेंगे, तो इसके 5 millimoles है, दोनो 1 to 1 ratio में react हो रहा है, तो after the reaction, यह तो 0 हो जाएगा, consume हो जाएगे, यह 3 बचेगा, इसका 2 millimoles बनेगा, तो आपके solution में क्या बचा, देखो, strong base, weak acid से बना हुआ salt, और weak acid बची गया, क्योंकि base तो खतम हो गया, तो ऐसे case में आपको बता रखा हो, हमारे पास formula क्या है, pH is equal to, pKa, जो औरेडी given आपको, 4.76, plus log of, concentration of anion, यहाँ पे जो salt है, उसका concentration कैसे निकालेंगे, इसके millimoles by total volume, ध्यान दे, total volume हमारा कितना हो जागा, 20 plus 50, 70 ml, बट इसका कुछ, ज़्यादा फर्ग नहीं परेगा, क्योंकि आप कैसे लिखेंगे, तो 2 by 70, चुकि यह भी millimoles में था, वो भी ml था, cancel हो जागा, तो standard condition मा जाएंगे, concentration, divided by, concentration of acid, acid कौन सा, left वाला, तो यह हो जागा, 3 millimoles by 70, इसलिए आप volume को अट करके, divide नहीं भी करो, तो भी दिकत ने, cancel हो जाएंगे, तो इस point का ध्यान रखना, volume cancel हो जाते हैं, इसलिए direct आप, moles में solve कर सकते हो, तो यहाँ पर, तो यह कितना हो गया, द्यान से देखो, 4.76, यह log 2 होता है, 0.3, और log 3 माइनस मा जाएंगा, 0.48, तो यहाँ पर आप द्यान से देखो, तो कितना जाएंगा यह, 4.58, यह answer हो जाएंगा, question number 2 में, के आपको given है, 25 ml.2 molar, देखो, sodium acetate, strong base, weak acid से बनावा salt, is mixed with 25 ml, 0.02 molar, acetic acid, weak acid है, pH 5 given है, तो के बताना है, क्योंकि आपको के पूछा है, let me see, यह weak acid हो गया, base कार में कुछ नहीं तो, वो strong base हो गया, तो अगेन यह acidic पर फरक है, यहाँ पर क्या होगा, direct आपको after the reaction का condition given है, क्योंकि salt का concentration given है, और weak acid का, तो again same formula, pH 5 है, तो pH is equal to क्या था, pKa plus log of concentration of anion by acid, pH आपका given है, that is 5, pKa आप निकालेंगे, तो अभी रहने देते हैं से, log of concentration of anion, anion का concentration कहां से मिलेगा यहां से, तो ध्यान दे, इन दोनों को पूरा multiply करतेंगे, molarity into volume को, तो 0.2 into 25 केतना हो जाएगा, 5, right, divided by, अभी भाई बता है कि volume, divide करने से कोई फर्क नहीं है, क्योंकि वो cancel हो जाएगे, और acid का, तो acid का केतना हो जाएगा, 25 into 0.02, that is 0.5, तो right, यह आजाएगा आपका, यहां से solve करने का, 5 is equal to pka, right, और plus 1, तो यहां से pka केतना आगया, दियान से देखो, क्या जाएगा, 4, तो इसलिए ka केतना हो जाएगा, आपका, 10 की पावर, minus 4, तो इसलिए यह x, पूछाते हैं हम से, तो हमें 10 की पावर, minus 5 में ले जाना है, तो इसको 10 से multiply, 10 से divide कर सकते हैं, तो कितना हो जाएगा, 10 into 10 की पावर, minus 5, इसलिए x आजाएगा आपका 10, question number 3 में, pH 4 given है, concentration of anion by, concentration acid का ratio बताना है, कि यह आपको given था, 1.3 into 10 की पावर, minus 5, और option आपको given है, तो again, आप देख सकतो, pH और यह चीज़े हैं, और definitely यह acidic buffer है, तो acidic buffer में, मैं डिरेक्ट लिख रहा हूँ, pH 4 हो गया, that is PKA, तो PKA क्या हो जाएगा, 5 minus log 1.3, आपको डिरेक्ट बता रखा हूँ, K given है तो, plus log of concentration of, that anion by acid, यह ratio हमें निकारना है, तो यहाँ से एक चीज़े हमें समझ मारे है, कि चुकि हमारे पास 3 unknown है, तो उसमें से कोई 2 दे करके, तीसरा push सकता है, यह उसमें से एक type हो गया, now, आप इधर लेक्या होगे, तो यह minus 1 हो जाएगा, यह minus of log 1.3, plus log, इसको मैं माल लेता हूँ, x, इस ratio को निकारना हमें, तो यहाँ पर द्याँ से देखो, इसको मैं लिखूंगा, log 10 की power minus 1, तो यह minus 1 हो जाएगा, लिख सकता हूँ मैं इसको, और यह log a minus log b है, तो इसको लिख सकता हूँ, log a by b, तो x by 1.3, log से log, cancel हो जाएगे, तो यहाँ से x केतना आगे है, 1.3 into 10 की power minus 1, that is 0.13, तो option b, तो यहाँ से क्या समझ मार रहा है, चुकि हमारे पास जो formula है, pH is equal to pka plus log of concentration of anion by acid, तो इसमें ध्यान से देखो, यह एक unknown है, यह एक unknown है, और यह एक unknown है, तो कोई 3 दे करके, आप से 2 push सकता है, तो उसी में से यह one of the type था, तो इसलिए concept को समझने की कोशिश करना बिटा, पहले वाले में क्या हो रहा है, कि आपको acid और base के बारे में information दे देगा, अब जरूर नहीं कि molarity volume दे, इसके moles दे सकता है, इसका amount दे सकता है, anyhow किसी तरीके से करके, इसका moles निकल लेना है, और इसका moles फिर reaction करानी है, फिर उसके बाद देखना है कि क्या left हुआ, इस वाले question में क्या हो रहा है, कि आपको acid, weak acid और weak acid, strong base से बने रसोर्व का direct आपको concentration into volume से multiply कर देंगे, तो moles आजागा, direct mole दे सकता है, mass दे सकता है, तो concept same रहेंगे, question को different way में दे सकता हूँ, clear है, question number 4, that is important, यहाँ पे ध्यान से देखो क्या करा है, 50 ml 1 molar HCl is mixed with 30 ml 1 molar NaOH, और आपको pH बताने, तो यहाँ पे बच्चे गल्टी थोड़ा सा करते हैं, यहाँ पे के, के भी ने गिवन है, डाट में दोने स्ट्रॉंग है, तो HCl रियक करेगा जब NaOH से, तो आपको मालूम है, salt NaCl plus water बन जाएंगे, HCl का कितना है, molarity into volume, तो 50 ml हो जाएगा, ml में ही रखो अभी, और NaOH का कितना है, 30 into 1 तो 30 ml है, तो यह तो starting after the reaction, इसका 20 बज़ जागा, क्योंकि यह limiting result होगा, यह 0 होगे, और इसके कितने बन जाएंगे, 30, अब बच्चे क्या लगा देते हैं, concept कि हमारे solution में salt है, और acid बचा होगा, बेटा यह जो acid बचा होगा, वो कौन सा है, strong acid है, तो इसलिए यह acidic बफन नहीं होगा, यह simple acidic solution का question होगा, और यह salt का, तो pH वैसे भी यह strong acid strong base हैं, तो pH 7 था, इससे कोई फर्क नहीं परेगा, तो pH को decide यह करेंगे, अब यहाँ से direct H plus मिलेगा, क्योंकि यह one is to one ratio में है, तो direct H plus आपके पास केतना है, ध्यान से देखो 20 ml divided by, यह तो minimum होगा, टोटल वालूम कितना हो जागा, 80, तो यह कितना हो गया, 1 by 4, तो H plus हमको कितना आगया, concentration में, 1 by 4, जिसको मैं लिख सकता हूँ, 25 into 10 की पर minus 2, तब यह आपको बता है था, pH कैसे लिखेंगे, 2 minus log 25, log 25 को 5 का power 2 लिख सकते हैं, 2 log 5, log 5 होता है 0.7, तो यह हो जाएगा आपका, 2 minus 1.4, that is answer will be 0.6, तो इस तरीके साब कर सकते हूँ, question number 5 में, आपसे पूछा जारा कि, कौन acidic buffer solution बनाएगा, तो ध्यान से देखो, 1 में 100 ml.1 molar, acidic acid है और 100 ml.1 molar, NOH है, चुकि यह 1 to 1 ratio में react होते हैं, तो जितना आपने acid का मोल लिया, उतना ही base का मोल है, तो यह सिर्फ salt बनाएगे, after the reaction, तो यह salt hydrolysis का problem है, तो इसलिए यह acidic buffer नहीं होगा, option B में, आपको strong acid है, यहाँ पे HCL, और NACL strong acid strong base से बनावा salt है, तो यह भी नहीं बना सकता, यहाँ पे यह weak acid था, और यहाँ पे यह strong base है, बट यहाँ पे ध्यान से देखो, base का concentration ज़्यादा acid से, इसलिए यह नहीं बना सकता, जबकि weak acid का ज़्यादा नहीं चीए, तो option 4 को चेक करो, यहाँ पे यह strong acid है, और यहाँ पे यह strong base weak acid से बनावा salt है, तो पहले reaction हो जाएगा, कैसे द्यान से देखो, CH3Cona plus HCl gives you CH3Coh plus NaCl, आपको बताया था, कभी भी strong acid से weak acid बनेगा, बट weak से strong नहीं बनता, तो यहाँ पे इसका जो है द्यान से देखो, 200 into 0.1 है मतलब 20 है, और इसका जो है वो 100 into 0.1 मतलब 10 है, तो after the reaction यह 10 बचेगा, और यह भी आपका by the way 10 बन जाएगा, तो after the reaction द्यान से देखो, आपके पास weak acid बचा, और weak acid strong base से बनावा salt, तो इसका मतलब यह acidic buffer हो गया, तो यह अच्छा question था, जहां पर बच्चे समझ नहीं पाते हैं, तो 5 number question को अच्छे समझ लेना, after the reaction आपको ठिंक करना है, question number 6 में, PK, weak acid का given था 4.5, POH बताना है, question में यह point mention था, कि buffer solution बन रहा है, और weak acid का in which 50% acid आयनाज हो रहा है, बस यह इसे समझ जाना था, 50% आयनाज होने का मतलब क्या हो गया, कि वो acid का अगर 10 moles लिया है, तो 5 moles रियक्ट हो गया, 5 moles बचा है, तो actually क्या हो जाएगा, जैसे HA लिया आपने, और कोई strong base NOH लिया, तो आपका क्या बन जाएगा, NA, A, और H2O, इसका 50% आयनाज होने होतलब, तो जेतना acid का concentration होगा, left वाला, उतना ही salt का concentration हो जाएगा, अगर 1 is to 1 ratio है, तो इसलिए इस case में, जो हम pH निकालेंगे, तो pH का हमारा formula था, PKA plus log of concentration of NIN by acid, चुकि यहाँ पे NIN का concentration and acid का concentration same हो जाएगा, तो log 1 0 हो जाएगा, तो pH, PKA के बड़ावर हो जाएगा, हमसे POH कूछा गया है, तो PKA आपको given है 4.5, तो pH कितना हो जाएगा 4.5, तो pH कितना हो जाएगा 4.5 को minus कर देना कितना में से, 14 में से, तो कितना हो जाएगा definitely यह 9.5, तो very simple, very easy यह धियान रखना, similarly question number 7 में, अगें ध्यान से देखो, 50 ml.2 molar ammonia है, तो NH3 के कितने हो गए, total moles, 50 into 0.2 कर दो तो, 100 that is 10, हैसेल के, आप अगर निकालोगे, तो 25 into 0.2 कर दोगे, तो यह 5 मेली moles हो जाएगे, तो यहाँ ध्यान से देखना है, हमारे पास weak base और strong acid है, और दोनों का moles सेम नहीं है, base का जादा है, तो यह basic buffer बनेगा, और basic buffer बनेगा, तो यहाँ पे ध्यान देना है, कि after the reaction, जब NH3 और HCL react कर जाएंगे, तो जब आपको NH4 CL मिलेगा, तो यहाँ पे इसके 10 थे, इसके 5 थे, after the reaction, यह 5 बच जाएगा, और इसका 5 बनेगा, तो अगेन दोनों का क्या हो गया, 1 is to 1 ratio है, concentration सेम हो गया, इसलिए POH आएगा direct आपको, पोH केतना आजाएगा, PKB जो आपको given है, 4.75, और plus log of concentration of cation, और concentration of base, दोनों सेम ही है, तो इसको मैं direct 0 कर रहा हूं, log 1 0, तो इसलिए question को पर के समझ में आजाएगा आपको, तो POH 4.7 है, तो हम से क्या पूछा गया, pH, तो pH आगेन 40 मिर्स से मानस कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 9.25, question number 8 में, which can make basic buffer, basic buffer बनाने के लिए condition क्या है, कि weak base होना चाहिए, और weak base strong acid से बनावा salt, तो ध्यान से देखो, NH4H weak base हो गया, और यह acid है, तो इन दोनों के combination से बन सकता है, अगर इसका concentration हम ज़्यादा लेंगे, तो right, बट यह strong base strong acid है, तो नहीं हो सकता है, यह weak acid strong base है, तो इससे acidic buffer बन सकता है, बट basic buffer पूचा गया, तो नहीं होगा, option D भी नहीं होगे, तो इस type से पूचे जा सकते हैं, तो मैंने यह total 8 problem लिये, different type के, just आपको यह बताने के लिए, कि बेटा आपको ऐसे करना है, सारे type को हमने cover कर लिया है, you know कि सारे question मैं, यहाँ पर करा नहीं सकता हूँ, video lecture का length लंबा हो जाएगा, लेकिन all type cover कर लिया, इससे बाहर कोई question नहीं जाएगा, जाते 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 ग्यान की बात, और that is very important, कि जैसे यहाँ पर मैंने एक V case लिया, कैसे क्योंकि इसका K question में given होगा, यह के strong base लिया, कैसे इसका KB नहीं given होगा, तो आपको question कहां से start कर सकता, कि इसका mass दे देगा और इसका mass दे देगा, तो mass से आप क्या करेंगे, moles निकाल लेंगे, इसके भी mass से आप moles निकाल लेंगे, उसको आपको पता लग जागा, कि यह stoichiometric ratio में moles है की नहीं, अगर stoichiometric ratio में नहीं, अगर इसके moles जादा हैं इसके moles से, तो salt का कुछ नो कुछ moles बनेगा, तो आपके solution में क्या रहेगा, weak acid strong base से बनावा salt, प्लस जो left acid रहेंगे, weak acid, तो इसलिए solution हमारा कैसा हो जाएगा, acidic buffer, फिर इसका pH कैसे निकालेंगे, तो direct आपको formula दे रखाऊ, pH is equal to pKa plus log of concentration of anion by acid, यहां से मैं यह बताना चाहरा हूँ, कि यहां पर मेरे पास यह unknown है, यह unknown है, और यह दोनों unknown है, तो कोई 3 दे करके 4 पूछा जा सकता, इसलिए इसको ध्यान रखना, यह दोनों को multiply कर देंगे, तो भी moles आ जाएंगे, तो बस यह समझाने के लिए कि question को lengthy क्या जा सकता, बट concept same रहेंगे, तो किसी भी तरीके से आपको पहले moles निकाल लेना, फिर उसको बाद, चुकि यहां पर ratio है, तो चुकि volume, concentration निकालोगे, तो उपर नीचे cut, cancel हो जाएंगे, इसलिए direct moles में भी यहां पर पूट कर सकते हो, Hello everyone, कसका आए, आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे, a sparingly soluble salt के बारे में, that means एक ऐसा salt, जिसको water में आकर आप add करोगे, तो उसका कुछ ही part dissolve होता हो, तो इसलिए हम सबसे पहले, solubility S को define करेंगे, that is nothing but molarity, right, दोनों एक ही बात है, और solubility कैसे define कर रहे हैं, कि कितना moles dissolve हो है, number of moles dissolve by कितने volume है, right, इसलिए उसको बोलेंगे solubility, तो इसलिए question को carefully read करना है, कि question आप से पूछा क्या जा रहा है, solubility अगर पूछा जा रहा है, that means वो molarity है, that means वो concentration है, but अगर वो बोल रहा है solubility product, तो that means वो equilibrium constant है, that is KSP, तो इसलिए point number one यह है, कि K equilibrium ही equilibrium constant है, जिसको यहाँ पे KSP से represent करेंगा, कोई difference नहीं है, KSP से हम लोग represent करेंगे, और यह function of temperature है only, that means जब हम temperature change करेंगे, तभी KSP की value change होगी, बाकि कुछ और change कर लो, तो यह change नहीं होगा, तो इस point का दिया रखना, for example, इसको एक example समझते हैं, जैसे AGCl, अगर यह एक S-Peringly soluble salt है, तो इसका equilibrium constant given होगा, और वो always less than 1 होगा, जैसे यहाँ पर 4 into 10 की पार minus 8 है, तो अब अगर मैं, AG plus का concentration बढ़ा दूँ, CL minus का concentration बढ़ा दूँ, water add कर दूँ, जो भी करना है कर लो, बट temperature अगर मैंने change नहीं किया, तो अभी भी इन दोनों के concentration का product, यह एक fix number 4 into 10 की पार minus 8 ही आएगा, that means, इसका concentration जरूर चेंज होगा, इसका change होगा, लेकिन यह इस तरीके से change होगे, कि इन दोनों का product, यह एक fix number आए, तो इसलिए इस point का, बहुत ध्यान रखना है कि KSP, that is nothing but equilibrium constant, वो तभी change होगा, जब आप temperature change करेंगे, और generally इस पे बेस जतने भी question आते हैं, उसमें हम temperature change ही नहीं करते हैं, इसलिए एक बार question में, KSP की जो value दे दी गई, वो fix होगे, change क्या होगे, इसके individual concentration, show that, कि इनका product फिर से, उसी के बड़ाबर आ जाए, killer यह point, तो अब हम बात करते हैं, tricks की, वो salt कैसा है, sparingly soluble, वो कैसे पता लगेगा, उसका KSP आपको given होगा, या पूछा जाएगा, right, तो अगर एक ही salt dissolve करते हैं, तो उसके लिए rafisar का trick है, कि salt को इस form में वो दिखा सकता है, AX, BY, in general हमने लिया है, क्योंकि cation के कुछ number होंगे, anion के कुछ number होंगे, तो इस salt का KSP equilibrium constant लिखना हो, तो direct आप इस trick से लिखेंगे, यहाँ पे जो number होगा X, उस पे power X, जो number होगा, उस पे Y power कर देना है, यहाँ पे Y है, तो Y पे power Y, और अगर इस salt की solubility अगर S है, तो S पे power X plus Y, इन दोनों को add कर देना है, for example, जैसे AG CL, तो यहाँ पे 1 है, AG 1 के time, CL 1 के 9, तो 1 is to 1 ratio में पिरे खोड़ा है, तो KSP क्या हो जागा, 1 की power 1, 1 की power 1, और S की power 1 plus 1, 2, that is S square, तो यहाँ पे equilibrium constant of this salt is S square, what is S, S is solubility of this, that means, इसका केतना more dissolver per unit volume है, clear point, similarly, 2, Mg, SO4, तो यहाँ पे बच्चे गलती क्या करते हैं, Mg, S का अलग, O, 4, ऐसा ले लेते हैं, ऐसा नहीं बेटा, आपको देखना है कि वो केतने ions में ब्रेक होड़ा है, तो 1 Mg plus 2 ions होगा, और 1 Sulfate time होगे, तो यहाँ पे भी 1 is to 1 ratio में, इसलिए के S P अभी भी क्या हो जाएगा, S S square, इसलिए यहाँ पे यह लिखने हैं होतला कि, इसके कितने का time मिर रहा है, और A9 कितने मिर रहा है, एक next example जैसे A2 B3, ऐसा कोई आ गया, तो आप कैसे करेंगे, यहाँ पे 2 है, तो 2 का power 2, 3 है, तो 3 का power 3, और S का power, दोनों को जोर दो तो 5, तो यह 108, S की power 5 हो जागा, where what is S, S is the solubility of this salt, right, similarly एक और example, ALCL 3, तो aluminium 1 है, और कलोरीन 3 ions में लेगा, तो अगर इस salt का solubility S है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे, aluminium का भी solubility, S ही होगा, क्यों, क्योंकि 1 is to 1 ratio में रहा है, बट CL का 3S हो जाएगा, तो इस बात का भी ध्यान रखेंगे, कई बार यहाँ पे भी फंसा ले जाता है, हम जो भी S लिये हैं, वो solubility salt का है, ions की solubility, उस salt के solubility के बरावर हो सकता है, अगर 1 is to 1 ratio है, otherwise, S taquimetric के according चलना परेगा, जैसे यहाँ पे salt की solubility अगर S है, तो क्लोराइड आयन का 3S मोल मिलेगा आपको, इसलिए S और यहाँ पे 3S, तो यहाँ पे द्यान से देखो, 1 की power 1 हो जाएगा, 3 का power 3 तो 27 और S की power 1 और plus 3 तो 4 तो यह लिख सकते हैं, यह कैसे वाद उसको एक example समझा है, कि KSP कैसे different करते हैं, concentration of L plus 3 that is S, और power 1 is toachymetry power में चला जाता है, concentration of CL minus that is 3S, और is toachymetry 3, तो इसलिए मैंने लिखाता, 1 की power 1, यहाँ से 3 का power 3, और S का power 3 plus 1, का point very simple है, जो भी salt आपको given है, उसके cation और anion में break कर लें, जितना cation का number होगा, उतने number पे वही number power कर देना है, जितना anion का number होगा, उतने number पे वही power number में कर देना है, और S की power में, cation और anion के number को जोड देना है, clear है, for example, एक और example लेते हम, like Al2SO4 whole thrice, अगर ऐसे लिखाओ, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो, तो आपको 2 aluminum का ions मिलेंगे, और 3 sulfate का ions मिलेंगे, तो अगर मुझे इस salt का case पी लिखना होगा, तो direct में क्या लिखता, 2 का power 2, 3 का power 3, S का power 5, where S is solubility of this whole salt, right, but solubility of Al plus 3 पूचा जाता, तो Al plus 3 का concentration केतना हो जाता है, 2S, क्योंकि इसके 1 mol से इसका, 2 mol मिलेगा, और sulfate ion का पूचा जाता है, अगर मुझे, तो 3S हो जाता, तो इस point का ध्यान रखना है, तो यह वाला part बहुत easy, right, second point, that is again very important, कि दूसरा case कैसा हो सकता है, कि एक weak salt dissolve के आगया water में, कैसे पता लगेगा, KSP given होगा, और एक strong salt dissolve के आगया water में, कैसे पता लगेगा, इसका KSP नहीं given होगा, तो जब अगर water में, एक weak salt, और उसके साथ एक strong salt dissolve कर देंगे, तो ऐसे case में आपको कैसे नहीं करना, तो very simple, अगर ये weak salt है, तो double arrow से आपको दिखाना है, और AG plus CL minus हो जाएगा, अगर इसकी solidity S है, तो 1 is to 1 S है, तो ये S और ये S हो जाएगे, जो strong salt है, suppose कर लो, NA CL अपने dissolve के है, तो इसको single arrow से दिखाएगे, और ये NA plus होगा, और CL minus, अगर इसका concentration C है, तो ये पूरा 100% dissolve हो जाएगा, question में अगर कुछ mention नहीं है, तो अगर उसने mention किया, कि एतना ही percent dissolve हो है, तो उसके according आप ले लेंगे, तो इससे इसका concentration अगर C है, तो ये C मिल जाएगा और ये C, question में ध्यान क्या रखना है, कि जो common iron होंगे, जैसे देखो, इसमें भी CL minus मिल रहा है, और इससे भी CL minus, जो common iron होंगे, तो उसका concentration वही put कर दाना, जो strong part से मिलेगा, अगर मैं इस वाले weak salt का, अगर equilibrium constant लिखूं KSP, तो क्या हो जागा, concentration of AG plus, concentration of CL minus, बट यहाँ पर CL minus का concentration, आपको कौन सा put करना है, जो strong part से मिल रहा है, इसलिए मैंने direct C put कर दिया, AG plus का अभी नहीं मालूम है, और इसका KSP आपको given होगा, अभी बता आपको, चुकि हमने temperature change नहीं किया है, तो यह अभी भी वही रहाएगा, जो starting में था, यह तभी change होता है, जब temperature change होता है, इसलिए Z माल लेते हैं, कि उसका equilibrium constant है, तो is equal to concentration of AG plus, और into concentration of CL minus, that is nothing but, जो strong parts आपको पूट कर देना, तो यहाँ से जो unknown होंगे, वो आ जाएंगे, तो इसलिए trick का यहाँ पर important point यह है, कि common iron को पहचानना, ऐसे case में, जब एक weak salt और एक strong salt dissolve हो, तो common iron को पहचानन लो, वो easy है, उसका concentration वही put कर देना, जो strong से आपको मिलेगा, तो यहाँ से, आपका unknown part आजागा, ध्यान रहे, कि ऐसा करने से equilibrium constant पर कोई फर्क नहीं परा, equilibrium constant की value, अभी भी वही रहेगी, तो अब मैं application की बात करूँगा, trick number two, कि कभी भी आपको, aspiringly soluble salt का, अगर KSP given हो, और उसके ions का concentration given हो, तो आप कैसे analyze करेंगे, कि वो already equilibrium का concentration है, या फिर अभी वो reaction forward में जाएगी, या backward में आगी, that is very important, simple आपको concept लगा रहा है, कि दोनो ions के concentration का product निकलना है, according to their stoichiometric coefficient, यहाँ पे by the way, one is to one ratio में बिरेख रहा है right, तो यहाँ पे अगर मैं KIP निकालू, ionic product, ions का product, तो यह कितना हो जागा, 4 into 10 की पार minus 8, that is actually equal to KSP, that means यहाँ पे यह equilibrium concentration है, that means यह equilibrium पे है, अगर इस case में निकालूं KIP, तो कितना हो जागा ध्याँ से देखो, 4 into 10 की पार minus 6, जो कि अगर ध्याँ से देखो, तो greater हो गया KSP से, this is greater than KSP, KSP से जादा होने मतलब, अब reaction को back माना पड़ेगा, ध्यान रहे, always KSP is the ideal person, always उसको follow करना है, reaction अगर पीछे रह गई है, तो आगे जाना पड़ेगा, वहाँ तक पहुँचने के लिए, आगे चले गई है, तो पीछे आना पड़ेगा, वहाँ तक पहुँचने के लिए, इसको एक simple example से समझे, suppose करो आपका destination यह है, तो अगर आप इधर से आ रहो, तो अभी आपको आगे जाना पड़ेगा, यहाँ तक पहुचने के लिए, अगर आप आगे निकल गए, तो आपको पीछे आना है, तो वैसा ही case है, KSP is the main point, एक destination point है, तो यहाँ तक पहुचने है, इसलिए अगर ionic product की value, इससे छोटी हो रही है, तो आगे जाना पड़ेगा, यहाँ तक कहुचने के लिए, बड़ी हो गई, जो इस case मोड़ा है, तो पीछे आना पड़ेगा, तो reaction back आएंगी, back order में आएंगी, that means precipitate बनना, सुरू हो जाएगा, और यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे अगर मैं के आएपी निकालूँगा, तो कितना जाएगा, 4 और यह 4, तो 16 और 10 की पावर, minus 10, that is less than KSP, यहाँ पे KSP आपका जाद हो गया, तो अभी reaction और भी forward में जाएगी, that means more salt dissolve होंगे, तो अभी reaction आपकी forward में जाएगी, तो it's very simple, जब भी question list आपका है, तो आप ionic product की value निकाल लो, और उसको KSP से compare कर लो, तो इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है final point, कि अगर KSP और KIP equal हो जाता है, तो reaction equilibrium पे है, KIP अगर greater है, तो back में आएगी precipitate बनेगा, KIP छोटा है, तो forward जाएगी, more salt dissolve होंगे, तो इसलिए इस पे best question कैसे पूछेंगे, तो very simple, जहाँ पे भी बोल दे, कि just precipitate हो रहा है, ऐसा condition, तो आपको KIP और KSP को बड़ावर कर देना है, वहाँ से आपको unknown की value मिल जाएगी, और एक point का और ध्याँ रखेंगे, that is very important, कि यह जो KIP है, that is nothing but actually में क्या है, Q reaction quotient, और यह KSP क्या है, that is K-clumen, तो वही point है यह, question number one में, यहाँ पे KSP of barium sulfate आपको given है, 10 की power minus 10, solubility of barium sulfate पूछा जा रहा है, in 0.1 molar K2SO4, तो यहाँ पे ध्याँ से देखो, इसका KSP दिया है, that means, यह weak salt है, और potassium sulfate का KSP नहीं गिवन है, that means, यह strong salt हो गया, तो we know weak salt को कैसे आप बिरेक करेंगे, barium sulfate है, right, तो barium sulfate, 1 is to 1 ratio में बिरेक होगा, तो barium plus 2, sulfate minus, right, अब इसमें कुछ भी add कर लो, इसका KSP एक बार दे दिया है, 10 की पार minus 10 तो वही रहने वाला है, concentration of barium plus 2, जिसको नहीं मालूँ है हमें, माल लेते हैं कि अगर इस salt की solubility S है, तो यह S मिलेगा, तो यह S हो जाएगा, और आपको बताया था, common iron हो गया यह, क्योंकि K2SO4 कैसे ब्रेक होगा, 2K plus में SO4 minus 2 में, इसका 0.1 molar अपने लिया है, तो यह आपको 0.2 मिनने वाला है, 1 mol से 2 mol और यह 0.1 मिनने वाला है, आपको बताया था, जो common iron होंगे, उसका concentration वही put कर देना, जो strong से, तो इसलिए यहाँ पे S नहीं put करना, आपको यहाँ पे 0.1 कर देना है, तो यहाँ से S केतना आ गया, 10 की पार minus 9, यह हो गया, moles per liter में, question को carefully read करना, हमसे किसमें पूछा है, gram per liter में, तो एक mole का mass, molecular weight हो जागा, तो molecular weight इसका केतना होता है, 233, 233 into 10 की पार minus 9 gram per liter, तो यहाँ पे हमारा X केतना हो जागा, 233, तो very simple, इस steps आपको करना है, question number 2 में, again, solubility, S मतलब solubility of AGCL is given, again, question पे ध्यान रखना है, gram per liter है, right, or minus of log KSP, that means, solubility देखर के KSP पूछा है, but solubility gram per liter में, solubility always moles per liter में होता है, तो मैं निकाल सकता हूँ, moles में, AGCL के molecular weight, that is 143 से divide कर गए, तो यह केतना आ जाएगा, यहाँ पे S, direct 10 की पार minus 5, इसलिए KSP क्या हो जाएगा, तो direct आपको trick बता रखाऊ, 1 की पार 1, 1 की पार 1, तो 1 ही हो गया, और S की पार 2, तो S square, तो यह 10 की पार minus 5 का S square हो जाएगा, that is 10 की पार minus 10, minus of log KSP, log लगाएंगे, तो answer केतना हो जाएगा, 10, तो very simple, कैसे minus of log KSP की value, 10 की पार minus 10, तो यह minus बार जाएगा, minus minus, plus हो जाएगे, log 10, 1 होता है, तो it's very simple, तो यहाँ पे question में क्या हुआ, आपको S दे करके KSP पूछ लिया, क्याभी ऐसा हो सकता है कि KSP दे करके S पूछ लिया, आपको हर तरह के question के लिए ready रहना है, just मैं यहाँ पे different type के problem ले रहा हूँ, क्योंकि बार बार इसी concept को repeat किया जाएगे, next question number 3 में, KSP आपको given था, solubility, देखो उल्टा कर दिया, KSP given है और solubility पूछा है, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, थोड़ा सा द्यान से देखो, इसको मैं लिख लूँगा, जो KSP मुझे given है, वो 108 into 10 की power minus 75 लिख लूँगा, और इसका KSP आपको trick से बता रखा हूँ, कैसे लिखेंगे, 2 की power 2, 3 का power 3, S का power कितना हो जाएगा, 5, तो यह कितना हो जाएगा, 108 S की power 5, this should be equal to how much, 108 into 10 की power minus 75, इसलिए 108 से 108 cancel, तो S की power 5 है, तो 5 से 15, तो यहाँ पे S solubility कितना हो गया, 10 की power minus 15, ध्यान दे, कि आपसे solubility of Bi2S3 पुछा गया, इसलिए option है, अगर solubility value of Bi का पुछा जाता, तो वह हो जाता 2S, इसलिए 2 into 10 की power minus 15 बताते हैं, अगर सिरिए S sulfide का पुछा जाता, तो वह हो जाता 3S, क्योंगे आपको मालूम है, Bi2S3 कैसे परेखोगा, 2 Bi में और 3S minus 2 में, तो इसलिए इसका अगर solubility S होगा, तो इसका 2S और इसका 3S, question को carefully read करना, पुछा किसका, यहाँ पे salt का डारेक्ट पुछा, इसलिए यहाँ पे direct transfer 10 की power minus 15, अगर Bi3 का पुछता तो 2S, that means 2 into 10 की power minus 15 होता, और अगर Sulfide N का पुछता तो 3S that is 3 into 10 की power minus 15 होता है, इसलिए question को carefully read करना है, question number 4 में, KSP आपको, again zinc hydroxide का given है, solubility in 0.1 molar NOH, तो यह वही वाला point हो गया, कि आपका एक weak salt dissolve है, और एक और strong salt dissolve के है, तभी आपको बताया, पहले weak का कैसे लिख लेंगे आप, कैसे break होगा यह, ZN plus 2, 2 OH माइनस में, और आपका यह NOH तो आपको मालूम है, direct, single arrow से, NA plus और OH माइनस, तो यहाँ पे NOH का कितना है, 0.1, तो इससे यह भी 0.1 मिल जागा, यह 0.1, तो OH माइनस का कंसेंट्रेशन आपको मिल जूगा, that is 0.1, तो केस भी चेंज नहीं होगा, अभी आपको बताया, temperature हमने चेंज नहीं किया, तो यह रही यह रहेगा, 2 इंटू 10 की पार, minus 20 is equal to, यहाँ से लिखेंगे, तो इसका solubity, अगर मैं S मानू, तो ZN पलस 2 का solubity कितना हो जाएगा, S इंटू, यहाँ पे OH माइनस का कंसेंट्रेशन पूट करेंगे, वो कितना हो गया, 0.1, और यह स्टाकोमेट्री का ध्यान रखना है, वीक वाले salt का हमें, सब कुछ देखना है, तो इस्टाकमेट्री 2 है, तो 0.1 का S स्कॉाइर हो जाएगा, तो यहाँ से S केतना जाएगा, 2 इंटू 10 की पार मानस 18, तो वह ही आपको पूछा है, कि X इंटू 10 की पार मानस 18 है, तो X बताओ, तो यहाँ से X केतना आगया, 2, क्योंकि हमें solubility पूछा है किसका, जिंक हट्रोकसाइट का, तो इस टाप से आपको करना है, कॉशन नमबर 5 में, A2X का KSP आपको गिवेन था, 4 इंटू 10 की पार मानस 12, और MX का भी KSP 4 इंटू 10 की पार मानस 12 है, दोनों का सेम है, तो ratio of solubility बताना है, A2X बाइ MX, तो very simple है, वही रफी सर का trick लगा, A2X का अगर आपको KSP लिखना होगा, तो कैसे लिखेंगे, 2 की पार 2, 1 की पार 1, S की पार 3, that is equal to 4 इंटू 10 की पार मानस 12, तो यह 4 से 4 कैंसल हो जाएंगे, तो यहां से S कितना जाएगा, 10 की पार मानस 4, दूसरा इसका निकाल लो, MX का, तो MX का आप कैसे निकालेंगे, KSP, very simple, 1 की पार 1, 1 की पार 1, S की पार 2, S square, that is equal to, कितना 4 इंटू 10 की पार मानस 12, तो यह कितना जाएगा, 2 इंटू 10 की पार मानस 6, इनका ratio पूछा गया, तो ratio क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, Solubility, आपने A to S का निकाला, 10 की पार मानस 4, 2 इंटू 10 की पार मानस 6, तो उपर में 100 हो जाएगा, नीचे में 2, तो answer कितना हो जाएगा, 50, तो इस टाप से पूछा जा सकता है, बात वही रहेगी, यहाँ पर ध्यान से देखो, question में क्या है, KSP देख़के, S पूछा एक तरीके से, right, ऐसे problem हम बहुत सारे कर चुके है, question number 6, इस टाप से भी दे सकता है, कि यह है, तो इसका S और KSP में क्या relation होगा, तो very simple, आपको direct KSP लिखना बता है, कैसे लिखोगे, इसका KSP बोलो, यह 3 हो गया, तो 3 का power 3, यह 4 है, तो 4 की power 4, और S की power 7, तो S क्या हो जाएगा, यह नीचे में divide हो जाएगे, और hole पे power 1 by 7 हैगा, तो यहाँ पे direct power 7 है, wrong हो गया, hole पे power 1 by 7 तो है, लेकिन 144 नहीं आगा, क्योंकि यहाँ इसे देखो, 4 की power 4 है, यही आपका 144 से ज़्यादा हो जाएगा, तो यह नहीं होगा, तो इसलिए यह option हो जाएगे, ऐसा नहीं कि आपको पुड़ा calculate करना है, यह क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे KSP पे power 1 by 7 नहीं है, इसलिए यह भी आपका wrong हो जाएगा, question number 7 में, इस टाप के भी question बहुत सारे पूछे जाते हैं, आपको salt का KSP given है, solubility का order, तो कुछ बच्चे यहीं से direct कर देते हैं, उनको लगता है कि यह सब से कम है, तो कम solubile होगा, बेटा यह KSP है, पहले से आपको क्या निकालना पड़ेगा, solubility, तो कैसे निकालेंगे, very simple, AGCL का direct लिख रहा हूँ है, S square, that is 10 की power minus 16, तो यहाँ से S केतना जाएगा, 10 की power minus 8, right, similarly MGCL 2 का लिखना होगा, तो कैसे लिखेंगे, आपको बता रखाओ, MG1, यह 2 की power 2, तो 4 into S की power 3 is equal to, 4 into 10 की power minus 15, तो यहाँ से S केतना जाएगा, 10 की power minus 5, BI2, S3 का लिखना हो, तो BI2, S3 में कैसे लिखेंगे, 2 की power 2, 3 की power 3, S की power 5, this is equal to how much, 108, 10 की power minus 30, तो यह 108, 108 cancel हो जाएगे, तो S केतना जाएगा, यहाँ से 10 की power minus 6, तो यहाँ solubility से अब आपको चेक करना है, अब you know, power minus में जेतना कम होगा, value उतना जाएगा होता है, तो सबसे ज़्यादा value कोन है, 10 की power minus 5, that is, MG, CL2, सबसे ज़्यादा solubile है, फिर 10 की power minus 6, that is, BI2, S3, then फिर आपका, यहाँ से नहीं करेंगे, गलत हो जाएगा, तो इस टाप की भी बहुत सारे question आपको, PYQ में मिल जाएगे, question number 8 में, AG, CL का KSP given है, 10 की power minus 16, MG, CL2 का KSP given है, 4 into 10 की power minus 15, आपको पूछा जारा है, कि इन दोनों की solubility का order क्या होगा, 0.01 molar NaCl में, that means, weak salt में strong salt को dissolve किया गया, कैसे, क्योंकि इसका KSP नहीं given है, तो कैसे करना, very simple, आपको बता रखाऊं, जिसका KSP दे दे, उसको double arrow से break कर दो, AG plus CL minus, और जिसका KSP नहीं दे, उसको single arrow से break कर दो, Na plus CL minus, चुकि यह strong हो गए, तो इसका 10 की पार मानस 2 लिया है, तो यहां से CL minus भी आपको 10 की पार मानस 2, और Na plus भी 10 की पार मानस 2 मिल जाएगा, और यहां से अगर इसकी solubility, अगर मैं S मानता हूँ, तो यह S होगा, और CL minus, direct आपको बोला हूँ, क्या पूट कर देना है, 10 की पार मानस 2, S क्यों नहीं क्योंकि 10 की पार मानस 2, very, very greater than S होगा, इसलिए उसको neglect किया, तो यह और, चुकि हमने temperature को change नहीं किया है, तो अभी भी KSP भई रहेगा, तो KSP कितना है, 10 की पार मानस 16, that is equal to, concentration of AG plus, that is S, और concentration of CL minus, that is 10 की पार मानस 2, तो यहां से solubility कितना हो गया, 10 की पार मानस 14, जो AG plus का solubility value होगा, वही इसका भी होगा, क्यों क्यों कि 1 is to 1 ratio है, तो यहां से आपको, S, solubility की value होगा, 10 की पार मानस 14, वैसे ही same काम इसमें करो, तो M, G, C, L, 2, कैसे भी रेक होगा, M, G, plus 2, ध्यान रहें यहां पे, 2 C, L, minus, राइट, एगेन इसकी solubility, अगर आप S मानत हो, तो यह तो S, इसको 2 S मत करना, क्यों क्यों कि Na, C, L है हमारे पास, कैसे भी रेक होगा, Na, plus, C, L, minus में, 10 की पार मानस 2 है, तो इससे केतना में जाएगा, 10 की पार मानस 2, अगेन हमने temperature chain नहीं किया है, तो KSP अभी भी भाहिर रहेगा, that is how much, 4 into 10 की पार मानस 15, this should be equal to, concentration of M, G, plus 2, that is S, C, L, minus, डारेक्ट यहां से put करना है, 10 की पार मानस 2, और इसका stoichiometric coefficient, power में जाता है, उस चीज़ को मत बोल जाना, power 2, always weak वाले काम लिखते हैं, तो यहां से S कितना जाएगा, ध्यान से जेखो, 4 into 10 की पार मानस 15, डिवाइड़ यह कितना जाएगा, 10 की पार मानस 4, तो यहां से आजाएगा, 4 into 10 की पार मानस 11, तो यहां से solubility यह आ रहा है, और यहां से solubility यह आ रहा है, कौन जादा है, तो definitely यह जादा है, इसलिए MgCl2 जादा solubile है, income prision of KgCl, तो I hope, मेरा यह परियास आपको पसंद आया होगा, बेटा बहुत easy है, और बहुत अच्छे concept हमने सिखाया है, आपको बिल्कुल भी जादा effort ने ड़नना है, जो concept बता है, उसको follow किजिए, सारे question आपके बनेंगे, Thank you.